हेलो हेलो जनता, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल। मेरा नाम है Anupam Upadhyay. बच्चा मैं आप सभी के सामने यहां पर प्रस्तुत हूं एक बहुत ही बेहतरीन सा सेशन लेकर के, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर को लेकर के। इस चैप्टर का नाम क्या है, क्या आप सभी लोग इस चैप्टर का नाम जानते हैं? अगर जानते हैं तो बताइए भाई, क्या आपको पता है इस चैप्टर में पर चैप्टर पर एग्जाम कितने क्वेश्चंस आते हैं? Come on guys, come on everyone, please tell me, do you guys know? यार स्ट्रीम चालू हो रही है। हेलो हेलो जनता, चलो आवाज तो आ रही है, मुझे पता चल गया इतना। ओके, तो भैया हर एक प्राणी को यह बात का एहसास आभास जरूर होगा कि चीकू भैया हमें पता है, हमें पता है इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस क्या है, हमें यह भी पता है कि यह चैप्टर कितना ज्यादा जरूरी है, हमें यह भी पता है कि इस चैप्टर के अंदर हमें क्या पढ़ना है, हमें यह भी पता है कि इस चैप्टर से दो क्वेश्चन फिक्स आते ही आते हैं, आते ही आते हैं। तो बेटा आज का सेशन इसी चीज के ऊपर आधारित होने वाला है। मैं आपको ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट इस तरह से बताऊंगा कि पूरा चैप्टर याद हो जाए। क्या हर प्राणी तैयार है? क्या हर प्राणी हर प्राणी जोश में है? चीकू भैया सुपर सॉर्टेड, चीकू भैया सी जे पी जिंदाबाद। हम लोग आज के आज के मौसम में माहौल बदल देने वाले हैं, हम लोग जान लगा देने वाले हैं, हम इस पूरे चैप्टर के बेटा फॉर्मूलेस को एकदम आग लगा देने वाले हैं। हम सब कुछ याद कर लेंगे, हमें कुछ भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो आप अपने नोट्स लेकर के बैठिएगा, जो जो चीजें मैं आपको बताता जाऊं आप लोगों को बकायदा नोट्स करते हुए जाना है, बिल्कुल भी फड़फड़ाना नहीं है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बिल्कुल भी डरना नहीं है। चैप्टर बेहद आसान है। इस पूरे के पूरे चैप्टर को जब मैं कंप्लीट कर चुका हूंगा, आज का पार्ट और कल का पार्ट, आप अपनी उंगलियों पे रिवाइज कर पाएंगे। पूरा की पूरा चैप्टर आप ऐसे रिवाइज कर पाएंगे, हर एक चीज आपके दिमाग पर बैठी होगी। आखिरी में जब होगा तो वो बचेगा एग्जीक्यूशन। फॉर्मूला वगैरह याद करना, कोई भी चीज को याद करना, किसी भी तरह की फालतू चीजें आपके दिमाग में नहीं होगी। आपको सिर्फ जोश दिखाना है, सिर्फ आज होश में रहना है, आपको सिर्फ पूरे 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 होशो हवास, पूरे ध्यान से आपको इस पूरे चैप्टर की हर बात सुननी है। चलिए बेटा बिना किसी देरी के शुरू करते हैं, प्रारंभ करते हैं। आप लोगों से मुझे उम्मीद है कि बेटा मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया, उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आपको neet क्रैक करने के लिए क्या चीजें चाहिए। आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया, शायद आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा तो मैं आज आपके टेलीग्राम पर लिंक डाल दूंगा। उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगले तीन मंथ में आपको neet क्रैक करने के लिए क्या चाहिए। तो आपको neet क्रैक करने के लिए चाहिए बेटा नोट्स, ठीक है। इसके अलावा आपको notes, lecture notes, classes notes, lectures, इसके बाद शॉर्ट नोट्स, ये सारी चीज चाहिए। फॉर्मूला शीट अगर आपके पास है तो वो आप लोग बना लीजिए। चार चीजें चाहिए। क्वेश्चन की प्रैक्टिस चाहिए तो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं आप लोगों के लिए क्या ले रहा हूं, स्पेशल क्लासेस ले रहा हूं। ये चारों चीजें आपकी इसी लेक्चर से इसी तरह से बन जाएगी। और फॉर्मूला शीट और नोट्स, जो शॉर्ट नोट्स हैं, वो जो मैं माइंड मैप्स आपको बताता हूं, मतलब जो मैं आपको बोल बोल के बताता हूं कि याद कर लो याद कर लो, वो चीजों से याद हो जाएगा, ठीक है।
अब यहां पर स्पेशल क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं क्लासेस ले रहा हूं। इसके अलावा अगर आपको चाहिए होंगे तो वो चाहिए होंगे आपको टेस्ट। अब बेटा टेस्ट के लिए जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता रखा है, अगर आपने टेस्ट नहीं कहीं से दे रहे हो तो आप प्लीज टेस्ट देना शुरू कर दो, क्योंकि मैं परम सत्य बता रहा हूं, आप लोगों को डर लगता है कि मेरे नंबर कम आएंगे, लेकिन ये टेस्ट अगर आपने देना शुरू नहीं किए तो आप बेटा सच बोल रहा हूं सब बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। ये सब कुछ लेक्चर अटेंड करना, सब कुछ करना, सब बर्बाद है। आप लेक्चर पूरी शिद्दत से अटेंड करिए पर टेस्ट भी दीजिए। ओके, क्वेश्चन आपके, अगर आपका क्वेश्चन पे अच्छा सॉल्यूशन है, अगर आप कुछ आपका मतलब ऐसा प्रैक्टिस अच्छी है तो आप क्वेश्चंस को ही टेस्ट की तरह दे सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको फुल फ्लेज टेस्ट देना चाहिए। अगर आपके पास बेटा टेस्ट नहीं है, आप कहीं ना कहीं ज्वाइन कर चुके होंगे, डेफिनेटली ज्वाइन कर चुके हो, और वहां ज्वाइन करे में आप छोड़ रहे हैं तो बहुत बुरी बात है। तो टेस्ट जरूर दीजिए। और अगर आपके पास अभी तक कोई ज्वाइन नहीं है, आपको ऑल स्टार टेस्ट सीरीज का टेस्ट देना है बेटा, तो आप ये वाला टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये एक अच्छा ऑप्शन है, आपके पास ट्रिपल नाइन में ऑप्शन है। आप उन बच्चों के साथ टेस्ट देने वाले हैं जो बच्चे ऑलरेडी आप लोगों के साथ यूट्यूब पे लेक्चर देख रहे थे या आपके साथ शुरू में आपके साथ कॉम्पीट कर रहे हैं। और बेटा ये हमारे वाले चैनल का, हमारी टीम वाले जो कोर्स हम लोगों ने लॉन्च किया है उसके साथ का टेस्ट सीरीज है। तो it is a very going to be huge test series, big test series, आपके लिए काफी अच्छा टेस्ट सीरीज है अगर आप देना चाहते हैं तो। नहीं देना चाहते, ये वाला टेस्ट सीरीज नहीं लेना, तो टेस्ट जरूर दो जहां से दे रहे हो, जो आपने ज्वाइन कर रखा है, कहीं और ज्वाइन कर रखा है, आपके पास खुद के पास पुराने पेपर्स पड़े हुए हैं कोई मॉक टेस्ट के, आप टेस्ट दो। ओके, तो ये न्यू पैटर्न पे है। पहली बात तो पुराने जो आपके पास पड़े होंगे शायद वो न्यू पैटर्न पे नहीं होगा। अब अपन शुरू करते हैं चैप्टर। चैप्टर के अंदर आप देख लीजिए बेटा ध्यान से, हमारे पास चैप्टर के अंदर क्या है, moving charges and magnetism chapter का नाम है। चैप्टर के अंदर तीन हिस्से होने वाले हैं, part one, part two, part three. हर हिस्से को आप लिखते हुए चलेंगे, ये सब सारी चीजें आपके नोट्स में होनी चाहिए, ताकि शॉर्ट नोट्स में भी इसी तरह की चीज होनी चाहिए कि आपने पूरे चैप्टर को तीन हिस्सों में डिवाइड कर रखा है। पहला वाला हिस्सा है हाउ, दूसरा है व्हाट, तीसरा है वेयर। पहला हिस्सा है कैसे, how how किस तरह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, कौन होता है जो मैग्नेटिक फील्ड को पैदा करता है, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे पैदा होती है ये हम लोग यहां पर पहले चैप्टर में सीखेंगे। दूसरे चैप्टर में हम सीखेंगे कि भैया मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है। दूसरे पार्ट में हम सीखेंगे कि ये पार्ट वन में कैसे पैदा हो रही है, हाउ. दूसरे पार्ट में हम सीखेंगे बेटा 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 दूसरे पार्ट में हम क्या सीखेंगे, दूसरे पार्ट में हम सीखेंगे दूसरे पार्ट में हम सीखेंगे कि भैया what magnetic field क्या कर रही है, भैया क्या करती है मैग्नेटिक फील्ड, चलते हुए चार्ज के ऊपर फोर्स लगाती है, एक मैग्नेटिक फील्ड रखी है तो दूसरा वायर रखा हुआ है तो उसके ऊपर क्या करेगी, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है वो हम दूसरे पार्ट में सीखेंगे। ओके, तो ये पार्ट और ये वेयर मैग्नेटिक फील्ड का हम क्या यूज करते हैं, करंट जो भी हमारा है मैग्नेटिक फील्ड जो पैदा हो रही है, इस मैग्नेटिक फील्ड का हम यूज कहां पे कर रहे हैं। Okay guys, every single one of you are you guys understanding this? तो इस मैग्नेटिक फील्ड का यूज हम कहां पे कर रहे हैं, इस मैग्नेटिक फील्ड का यूज हम कहां पे कर रहे हैं ये हम लोगों को समझ लेना है। Are you guys every single one of you getting it? तो how, what, where, ये तीन चीज हम करने वाले हैं। तो ये दो पार्ट कल होंगे, ये आज के लेक्चर में हम इस पूरे को कवर करेंगे। और जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है, जो भी मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, जो भी फॉर्मूला है, सब कुछ कवर हो जाएगा। चलो देखो, सबसे पहला नंबर वाला part number one, how. How के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं? मैग्नेटिक फील्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं। Magnetic field is created, how magnetic field is created, कैसे पैदा होती है मैग्नेटिक फील्ड, सारे पार्ट्स हैं, कैसे पैदा होती है, बायोट सेवर्ट लॉ, इसके बाद दूसरे सारे पार्ट हैं, magnetic field due to different element, circular, straight line, cylindrical, इसके बाद फोर्थ नंबर पे सोलेनॉइड और फिर फिफ्थ नंबर पे टोराइड। ये सारी चीजें, इतनी सब चीजें हैं, पूरा की पूरा चैप्टर का इंडेक्स और आखिरी तक की ये सारी चीजें आपको याद रहेंगी। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले कौन क्रिएट करता है मैग्नेटिक फील्ड, बताओ बेटा। सबसे पहले लोगों को क्या पता था? सबसे पहले लोगों को लगता था कि एक मैग्नेट करके क्या होता है कि मेटल्स होते हैं, बहुत अच्छे अच्छे मेटल्स होते हैं। अब वो मेटल्स क्या होते हैं, जमीन के अंदर अगर दबे हुए होते हैं और कुछ मटेरियल होते हैं जो जमीन के अंदर दबे होते हैं, तो उनके अंदर क्या होता है, ऐसी प्रॉपर्टी डेवलप हो जाती है विथ टाइम, ऐसी प्रॉपर्टी डेवलप हो जाती है कि वो जो जमीन के अंदर दबे हुए मेटल्स हैं, जो जमीन के अंदर दबा हुआ मटेरियल है, कोई स्टोन है, वो क्या करता है, एक मैग्नेटिक फील्ड की तरह एक मैग्नेट बन करके बाहर निकलता है। इस मैग्नेट को हम बोलते हैं, मतलब इस सब्सटेंस को ही हम बोलने लग जाते हैं मैग्नेट, ठीक है। अब इसमें ना अगर ऐसा स्ट्रेट तरह का है तो इसे हम क्या बोलते हैं, बार मैग्नेट, ओके। तो एक तो सिंपल से होते हैं, मैग्नेट्स ही होते हैं, तो हम इन्हें बोल देते हैं मैग्नेट्स जो होते हैं, मैग्नेट्स जो होते हैं वही क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड पैदा करते हैं। हम कौन कौन से मैग्नेट हो सकते हैं, तो बेटा एक मैग्नेट का, का इस तरह से सब्सटेंस आ जाता है, अब इसमें बार मैग्नेट हो जाता है, ठीक है, यहाँ पर बार मैग्नेट हो जाता है, कुछ जगह पर सर्कुलर मैग्नेट होता है, आपने देखा होगा स्पीकर के अंदर इस तरह का एक मैग्नेट लगा होता है, this is circular magnet. इस तरह का होता है बार मैग्नेट, इस तरह का आता है, उसे भी हम बोलेंगे सर्कुलर मैग्नेट। तो अलग अलग तरह के मैग्नेट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं आपको, bar magnet, circular magnet, bar magnet, अलग अलग तरह के आपको मैग्नेट्स देखने को मिलेंगे। तो ये मटेरियल जो है ना कि मैग्नेट्स मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है, ये हम सबको पता है। कितनी प्रतिशत जनता जानती है कि मैग्नेट्स मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है? बचपन से खेला होगा तुमने, तुमने जगह जगह देखा होगा भाई। जैसे ये मेरा मेरा कोई फोन है, फोन के पीछे आजकल मैग्नेटिक चार्जिंग आती है, इसके अंदर कोई मैग्नेट लगी होती है, एक और दूसरी चीज मैग्नेट होती है, इसके ऊपर अटैच हो जाती है। यहां पर यहां पर ये जो पेन होता है, ठीक है, तो पेन के लिए इस जगह पर एक मैग्नेट लगी होती है, बोर्ड पर पेन के लिए एक मैग्नेट लगी होती है, जिससे ये पेन क्या होता है, बोर्ड पर इस तरह से चिपक जाता है। आपने मैग्नेटिक बोर्ड भी देखा होगा, डस्टर टाइप आता है, वो डस्टर होता है, आपने चॉक बोर्ड वाले उस पर देखा होगा, डस्टर आता है, मैग्नेट लगी होती है उस डस्टर के अंदर, और बोर्ड के अंदर भी पीछे मेटल होता है, तो डस्टर ऐसे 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 मिटा के यहाँ छोड़ देते हैं तो वो यहीं रह जाता है। तो वो कौन से मैग्नेट होते हैं, वो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिसिटी वाले ऐसे कोई मैग्नेट है नहीं, वो सिंपल बेटा हमारे पास इस तरह जो मैग्नेटिक मटेरियल वाले मैग्नेट हैं, परमानेंट मैग्नेट वाले जो मैग्नेट्स आते हैं वो मैग्नेट है। तुमने ऐसे खेलने वाले मैग्नेट भी देखे होंगे, ऐसे उछाल उछाल के मैग्नेट से खेला जाता है, वो वाले मैग्नेट जो होते हैं वो भी कौन से मैग्नेट होते हैं, ये वाले मैग्नेट होते हैं।
ठीक, सारे मैग्नेट इसी तरह के होते हैं। ठीक, अब हम इस चैप्टर में बात करने वाले हैं कि मैग्नेटिक फील्ड कौन पैदा करता है, इस तरह के मैग्नेट पैदा करते हैं? नहीं, ये बात की जाएगी, इन मैग्नेट्स के बारे में बात की जाएगी नेक्स्ट चैप्टर में। Are you guys understanding it? तो magnetic field, how magnetic field is created by this magnet, this magnets के बारे में हम बात करेंगे किस चैप्टर में, अगले चैप्टर में। तो यहां क्या कर रहे हैं चीकू भैया, यहां हम बात करने वाले हैं कि करंट जो होता है, अगर एक करंट कैरिंग वायर है, एक चलता हुआ चार्ज है, समझो बेटा, एक चलता हुआ चार्ज है, यहां पर हमारे पास क्या है, एक चार्ज है और ये चार्ज चल रहा है। ओके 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 ओके, अगर एक वायर है तो क्या वायर के अंदर भी चार्ज चल रहा है? आप सोचिए, क्या वायर के अंदर भी चार्ज चल रहा है? जल्दी से बताइए, क्या वायर के अंदर भी चार्ज चल रहा है? जल्दी से बताएगी जनता, क्या वायर के अंदर भी चार्ज चल रहा है? Everyone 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 everyone, yes please tell me yes और नो। हर एक प्राणी यार भाई तुम्हारा रिस्पॉन्स अच्छा होना चाहिए। देखो जोश तो रखोगे, आग लगाने वाला जोश रखना चाहिए तभी आग लग पाएगी। ओके चीकू भैया, आपने करवाई हुई क्वेश्चन की सफिशिएंट है क्या, बाकी कुछ करने की जरूरत है नहीं है क्या बेटा? क्वेश्चन की प्रैक्टिस तो आपको जितना ज्यादा करो उतना बेटर है। मैंने आपको करवा दिया, अगर आपको उसमें कॉन्फिडेंस आ गया तो वो क्वेश्चन सफिशिएंट है, पर जितना ज्यादा करोगे उतना अच्छा है। हर एक प्राणी सॉर्टेड भाई, हर एक प्राणी सॉर्टेड। तो हमने यहां पर क्या देखा, एक चलता हुआ चार्ज क्या करता है, जल्दी बताओ, चलता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। और क्या करंट कैरिंग वायर के अंदर भी एक चार्ज चल रहे हैं, करंट कैरिंग वायर के अंदर भी चार्ज चल रहे हैं। तो आप बोलोगे हाँ चीकू भैया करंट कैरिंग वायर के अंदर भी तो चार्ज चल रहे हैं, बाबा रे ओ बाबा रे ओ बाबा रे। तो करंट कैरिंग वायर के अंदर भी क्या हो रहा है भाई, करंट कैरिंग वायर के अंदर भी क्या हो रहा है भाई, चार्ज चल रहे हैं। तो चलते हुए चार्ज के नाम से देखा गया, अलग अलग साइंटिस्ट थे, ओके, अलग अलग साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स के अंदर देखा कि चलते हुए चार्ज भी क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड पैदा करते हैं। तो चलते हुए चार्ज भी क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड पैदा करते हैं। तो दो चीजें दुनिया में मैग्नेटिक फील्ड पैदा करने लग गई। एक तो मैग्नेट पहले से ही मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती थी, सबको पता था कि मैग्नेट मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है, ऊपर से आ गए चलते हुए चार्ज, सिलेबस में एक चैप्टर और बढ़ गया। तो यहां पर पता चल गया किसी को भी चलता हुआ चार्ज भी मैग्नेट मैग्नेट पैदा करेगा, मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा। और यहां पर यहां पर यहां पर अगर एक वायर के अंदर चार्ज चल रहा है तो वो भी मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा। तो अब हमें पढ़ना है मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड क्यों पढ़ना है? क्योंकि हमारे क्या काम का, क्योंकि बेटा तुम बनोगे डॉक्टर, तुम करोगे एम आर आई, एम आर आई में आती है मैग्नेटिक फील्ड वाली चीजों के यूज, है ना। और क्या पता आप किस फील्ड में चले जाओ, तो अगर आपको एम आर आई के अच्छी अंडरस्टैंडिंग चाहिए, अगर आपको एम आर आई के लिए मशीन डेवलप करने वाले रीजन में भी जाना है, अगर आप डॉक्टर भी बने तो भी आपको सिंपल एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग एम आर आई के बारे में पता होनी चाहिए। तो जब आपको मैग्नेटिक फील्ड की अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग पता होनी चाहिए तो आपको ये दोनों चैप्टर पता होना चाहिए। एक तो है जिसमें हम पढ़ेंगे मैग्नेट्स, जो कि अगला चैप्टर होगा, एक पढ़ेंगे जिसमें हम की करंट कैरिंग वायर्स या फिर चार्जेस कैसे मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो अभी इस इस हिस्से में हम क्या करने वाले हैं, Moving charges and magnetism. तो ये moving charges जो हैं, moving charges जो हैं वो मैग्नेटिज्म कैसे बनाते हैं, वो इस पूरे चैप्टर का आधार होने वाला है। इस पूरे के पूरे चैप्टर में हम एक ही चीज की बात करने वाले हैं, how moving charge will create magnetism, how moving charges will create, how moving charges, moving charges मतलब एक चार्ज मूव कर रहा है वो, या फिर एक करंट कैरिंग वायर है वो, तो how moving charges will create magnetism, will create magnetism. Okay, हर एक प्राणी इस चैप्टर में how moving charges will create magnetism, तो चलता हुआ चार्ज कैसे मैग्नेटिज्म बनाएगा। अब ये सारी कहानी के बीच में अलग अलग लोग आएंगे, क्योंकि जैसे ही पता चला एक चलता हुआ चार्ज मैग्नेटिज्म बनाएगा, लोग कूद कूद के आने लग जाएंगे, मैं फॉर्मूला बताऊंगा। बेटा आते हैं ना, हर बार ऐसे आते हैं, जैसे पिछली बार हुआ था तो सबसे पहले न्यूटन ने वाला ट्रेंड शुरू करा था, न्यूटन ने रील डाल दी थी कि भैया मैंने ना ग्रेविटेशनल लॉ ढूंढ लिया है, दो मासेस के बीच में फोर्स लगता है। यही रील देख करके बेटा कुलम ने वही वही रील पे कुलम ने डांस करके बता दिया था कि हाँ ठीक है देखो मैं भी बता देता हूं, दो चार्जेस के बीच में भी फोर्स लगता है। अब इसी रील को देख करके यहां पर बहुत सारे साइंटिस्ट एक्साइटेड हो गए कि भैया अब हमें भी तो कुछ बनाना है मैग्नेटिज्म में, तो हम भी बताएंगे करंट कैरिंग वायर कैसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। Everyone are you guys getting it? तो यहां पर यहां पर यहां पर हमारे पास आ गए साइंटिस्ट। कौन से साइंटिस्ट आए यहां पर निकल के आए? एक का नाम था जिनका नाम था, बहुत ज्यादा इनका बायो से रिलेटेड नाम था, है ना, फिजिक्स में बायो वाले साइंटिस्ट आ गए थे। <laughs> ठीक है, क्या नाम था इनका? Biot Savart law. Have you heard of that? तो बेटा इसके बाद हमने पढ़ा था बायोट सेवर्ट, इन्होंने आकर के बताया बायोट सेवर्ट लॉ। इन्होंने क्या बताया? Biot Savart law. Biot Savart law में इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बोला भैया कि current carrying wire magnetic field पैदा करता है। एक करंट कैरिंग वायर क्या पैदा करता है? मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। करंट कैरिंग वायर क्या पैदा करता है? मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। एक चलता हुआ चार्ज क्या पैदा करता है? मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। लोगों ने पूछा भाई ये तो हमें पता है, तुम बताओ कितनी है? ये बोला अभी बता देता हूं। तो इन्होंने एक मस्त फॉर्मूला बनाया। इन्होंने क्या करा, इन्होंने एक बहुत ही मस्त फॉर्मूला बनाया। इन, इनका फॉर्मूला था डी बी। इन्होंने बोला कि एक छोटा सा एलिमेंट मानो, ठीक है मैं आपको समझा देता हूं, यहां पर एक छोटा सा एलिमेंट मानो, ठीक है, बहुत छोटा सा एलिमेंट माना, मतलब बहुत बड़ा वायर है, उसका तुमने क्या माना, बहुत ही छोटू सा एलिमेंट मान लिया। चीकू भैया ये क्यों पढ़ा रहे हो एलिमेंट वगैरह? क्योंकि बेटा इसका सीधा फॉर्मूला neet में आ जाता है, सीधा सीधा फॉर्मूला पूछ लेंगे। बायोट सेवर्ट लॉ का फॉर्मूला बताओ चारों में से कौन सा है, तुम्हें आइडेंटिफाई करते आना चाहिए। यहां पर देखो छोटा सा एलिमेंट मान लिया, छोटे से एलिमेंट में एल का, अच्छा करंट किधर बह रहा है, क्या तुम्हें करंट बहता हुआ दिख रहा है? जल्दी बताओ करंट इधर बह रहा है या इधर बह रहा है, ए या बी? जल्दी से कमेंट करके बताओ करंट किधर बह रहा है, A B A B A B, current किधर बह रहा है? Come on guys, come on guys, come on guys, हर एक प्राणी बताएगा करंट किधर बह रहा है। Every single one of you should be responding, current is flowing in this direction. Yes, ये वाला ए ऊपर वाले डायरेक्शन में करंट बह रहा है। ओके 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 ओके, हर एक प्राणी को दिख रहा है करंट ऊपर बह रहा है। तो भैया जब करंट ऊपर बह रहा है तो याद रखना है डी एल का डायरेक्शन किधर लिया, करंट की दिशा में। डी एल का डायरेक्शन किधर लिया, करंट की दिशा में। ध्यान से देख लो बेटा, डी एल का डायरेक्शन किधर लिया, करंट की दिशा में। हमने डीएल का डायरेक्शन किस तरफ लिया? करंट की दिशा में। हर एक प्राणी समझ गया। हमने यहां डीएल का छोटे से लेंथ का डायरेक्शन किस तरफ लिया? करंट की दिशा में। हर एक प्राणी सॉर्टेड। अब हमने बोला इस डीएल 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 वाला, मतलब आप क्या मान रहे हो, सिर्फ इतना सा ही वायर मान रहे हो, आप मान रहे हो सिर्फ इतना सा एक वायर है, इतना सा एक वायर है, इस वायर के अंदर क्या बह रहा है, इस वायर के अंदर, इस वायर का जो लेंथ है वो डीएल है। आपने बोला ये डीएल तो लेंथ चीकू भैया हमने ऊपर की तरफ माना है, हमारी आंखों में कोई आंसू यहां पर नहीं आए हैं। अब यहां पर इस वायर के अंदर क्या हो रहा है, इस वायर के अंदर करंट बह रहा है, ठीक है। इस वायर के अंदर क्या बह रहा है, करंट बह रहा है। किस तरफ बह रहा है भैया करंट, तो आप देख करके बता सकते हैं इस वायर के अंदर करंट किस तरफ बह रहा है, इस वायर के अंदर करंट इसका किस तरफ बह रहा है। जल्दी देखो बेटा, इसका करंट इस तरफ बह रहा है। हर प्राणी सॉर्टेड है। इस वायर के अंदर करंट इस तरफ बह रहा है, every single one of you. अब यहां पर इधर से हमने ये वाला डिस्टेंस are लिया, हमने यहां पर क्या लिया, इस तरफ ये वाला डिस्टेंस क्या लिया, आर। हमें इस पॉइंट पर पता करना है मैग्नेटिक फील्ड। लोगों ने बोला वायर के अंदर करंट बह रहा है। आप समझो बायोट सेवर्ट लॉ को एक बार में समझ लेना, क्योंकि ये वाले तुम्हारे एग्जाम में आ सकता है, कोई भी चीज की बात पूछ सकते हैं, छोटी छोटी डिटेल है, हर एक चीज बताऊंगा। करंट की दिशा में डीएल का डायरेक्शन लिया, किसी की आंखों में कोई आंसू नहीं आया। यहां पर से देखा भैया आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट है, वहां पे बताओ मैग्नेटिक फील्ड। हमसे बोला अच्छा कितने एंगल पे आर वो, तो हमको बता दिया थीटा एंगल पे है। अच्छा अब हमने देखो फॉर्मूला क्या लिखा बायोट सेवर्ट लॉ का, बायोट अंकल ने बताया फॉर्मूला लिखेंगे D B is equals to, एक चीज बहुत मस्त है, बहुत मस्त, देखो mu naught upon four pi, ये mu naught upon four pi को हमेशा लेकर के चलना है। Mu naught upon four pi बहुत काम का है, जीवन भर के लिए अपने अपने दिल में बैठा लो। Mu naught upon four pi, mu naught upon four pi. ये कैसा दिख रहा है, इसकी शक्ल आपको अपने पुराने भाई के जैसे दिख रही होगी जो फोर पाई एप्सिलॉन not आता था, उसे अपन वहां पर के बोलकर संबोधित किया करते थे। वहीं पर वहीं पर वन अपॉन एप्सिलॉन not, इसका एप्सिलॉन ऊपर चला गया, mu naught upon four pi आ गया। इसे के ऑफ मैग्नेटिज्म बोल करके संबोधित किया जा सकता है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। इसे K M mu naught upon four sorry four pi बोल करके संबोधित किया जा सकता है, के एम बोल करके संबोधित किया जा सकता है, वो दोनों एक ही जैसे हैं, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होती थी, nine into ten to the power nine होती थी चीकू भैया। इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये तो बहुत ही घटिया बात हो गई, ये बहुत ही घटिया, बहुत ही घटिया। ये कितना होगा बताओ, कितना होगा, सोचो समझो बताओ। ये होगा बेटा simple ten to the power minus seven, वो ten to the power nine है, almost ten to the power ten है, ये वाला ten to the power minus seven है। समझ गया भाई, ये बहुत ही घटिया, ठीक है, थाला फॉर अ रीजन। यहां पर देख रहे हो हर एक प्राणी <laughs> D B is equal to mu naught upon four pi, D B is equal to mu naught upon four pi, हर प्राणी देखे ध्यान से, D B is equal to mu naught upon four pi हमने यहां तक लिखा। अब अपन क्या लिखेंगे, आईडीएल बेटा, I D L I D L I D L I D L, okay, I D L cross R by R cube. हर प्राणी ध्यान से देख ले, I D L cross R by R cube, I D L cross R by R cube. इसी फॉर्मूले को मैं आपको याद रखने का तरीका बताता हूं। देखो mu naught upon four pi आई बाय are आपने एक तरफ ले लिया इतना, ये mu naught upon four pi I by R, ये आपका ऐसे चलेगा ना, मतलब अगर आपको ये याद हो गया, कितने लोगों को ये चीज याद हो गई कि चार चीजें हैं, mu naught upon four pi है ये वाला और आई बाय are है, ठीक है। तो जब भी हमें कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी होगी सबसे पहले mu naught upon four pi I by R आएगा और इसे हम कोई ना कोई चीज से मल्टीप्लाई करेंगे। Every single one of you mu naught upon four pi I by R इतना याद हो गया तुम्हें? हर पापी प्राणी ये बता दे क्या उसे mu naught upon four pi I by R इतना याद हो गया है? हर पापी प्राणी बता दे mu naught upon four pi I by R इतना याद हो गया है। अभी से सोच लें कि जहां भी मैग्नेटिज्म आएगी एक बार तो mu naught upon four pi I by R मेरे दिमाग में आ जाना चाहिए, mu naught upon four pi I by R मेरे दिमाग में आ जाना चाहिए। हर प्राणी को यह चीज याद हो गई, क्लियर है, ओके है, क्लियर है, ओके है, क्लियर है। चलो यहां पर देखो बेटा, अब यहां पर हम किसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हम यहां पर लिखेंगे डीएल क्रॉस are. ध्यान से देखना, D L cross R, D L cross R है, ओके। तो यहां एल है, यहां भी एल है, मतलब दो लेंथ है, ये भी लेंथ है और ये भी लेंथ है, ये लेंथ है, ये भी लेंथ है, इनके अपॉन में मैंने लिख दिया आर का स्क्वायर। तो ऊपर लेंथ लेंथ और नीचे लेंथ का स्क्वायर, लेंथ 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 का स्क्वायर, मतलब मैग्नेटिक फील्ड तो mu naught upon four pi I by R है, और इससे हम किसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, D L cross R upon R square, ठीक। अब ये चीज शायद तुम्हें ऐसा लगे यार चीकू भैया ये तो क्या फर्जी सी चीज तुमने बताई है, मजा आ नहीं रहा देखने में, कुछ अच्छा है नहीं। पर जब मैं इसको बहुत सारी चीजों के साथ कंबाइन करूंगा ना, याद रखो जब बहुत सारी चीजों के साथ कंबाइन करूंगा तुम बोलोगे हाँ चीकू भैया बताया तुमने कुछ, ठीक है बढ़िया। तो यहां तक ये वाली चीज एक समझ में आ गई, जल्दी से इसका नोट कर ले भाई चीकू भैया। हमारे पास समझ में आ गया है फॉर्मूला की mu naught upon four pi I by R तो है ही, यहां पर लिखा है D L cross R upon R square. Okay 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 okay. मैंने मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन के बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं बताया, मैंने मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन के बारे में तुम्हें कुछ नहीं बताया, ठीक है। चले आगे बढ़े, हर एक प्राणी सॉर्टेड है। चले अब यहां देखते हैं अगली चीज। चीकू भैया, चीकू भैया आप तो हमें फुल ऑन मूर्ख बना रहे हो, चीकू भैया आप तो हमें फुल ऑन मूर्ख बना रहे हो, है ना, आप तो हमें मूर्ख बना रहे हो। आपने तो हमें बोला था कि करंट कैरिंग चार्ज बनाता है मैग्नेटिक फील्ड, आपने तो बोला था current carrying charge magnetic field बनाता है, यहां तो आपने हमसे करंट का मैग्नेटिक फील्ड निकाल दिया। आपने बोला कि यहां पर एक करंट बह रहा है आई, ये इसका लेंथ डीएल है, इसकी वजह से थीटा एंगल पर अगर कोई आर डिस्टेंस पर पॉइंट है तो इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, ये आपने करंट कैरिंग की वजह से बताया ना। आपने तो हमें जो फॉर्मूला लिखाया, आपने तो हमें छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड का, छोटे से की वजह से छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड का जो फॉर्मूला लिखा है वो तो ये लिखा है mu naught upon four pi I by R, इतना हमने याद कर लिया था। आपने इसके बाद ये बोला कि इसमें दो लेंथ ऊपर है दो लेंथ नीचे थी, तो हमने वो भी याद कर लिया डीएल क्रॉस are, ऐसे करके हमने याद कर लिया, कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई समस्या हमें नहीं है। इसके अपॉन हमने आर स्क्वायर भी याद कर लिया। पर चीकू भैया आपने इसमें चार्ज के बारे में कहां बताया, तो करंट है ना। तो देखो चीकू भैया बता रहे हैं, ध्यान से देखना, क्या करंट के अंदर चार्ज है? हाँ या ना, जल्दी बताओ, क्या करंट के अंदर चार्ज है? तो आप क्या इसे डीक्यू, क्या आप सिंपल सी बात बताओ, क्या इसे आप डीक्यू अपॉन डीटी बोल सकते हो? बिल्कुल।
कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं है अगर यहां पर डीक्यू अपॉन डीटी बोला जाए तो। आपने बोला बिल्कुल, तो मैंने आई को मिटाया और मैंने यहां पर इस आई की जगह क्या रख दिया, जल्दी बताओ। मैंने आई को मिटा करके यहां पर आई के अपॉन में डीक्यू अपॉन डीटी, इस तरह से डीक्यू अपॉन यहां पर डीटी डाल दिया, ठीक है। अब डीटी में अपॉन में कहीं भी डाल सकता हूं, ठीक है, तो मैं डीटी यहां नहीं डाल रहा यार, यहां जगह नहीं है, मैं डीटी यहां नहीं डाल रहा, मैं डीटी डाल देता हूं डीएल के अपॉन में, ठीक है, मैं डीटी डाल देता हूं यहां पे, ठीक है। यहां डी डीक्यू के अपॉन में डीटी आना था, तो डीक्यू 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 के अपॉन में डीटी आना था, लेकिन डीटी मैंने यहां कहीं नहीं लिखा, मैंने डीटी इधर लिख दिया। तो डीएल ने डीटी को पकड़ा और डीएल ने डीटी के साथ मिलकर क्या बना लिया बता बेटा, डीएल अपॉन डीटी, मतलब एक तरह से डीएक्स अपॉन डीटी है। तो ये चीज तो चीकू भैया वेलोसिटी होती है, ओ हो हो, मतलब डीबी फॉर्मूला आ गया mu naught upon four pi, यहां पर डीक्यू की जगह आ जाएगा बेटा, अपन इसको क्यू मान लेते हैं, charge upon R multiply by D L upon D T, तो डीएल अपॉन डीटी आ गया V cross R upon R square. अब बताओ बेटा कि आपको चार्ज की वजह से पता चल गया कि अगर एक चार्ज यहां पर से चल के जा रहा है, ध्यान से देखना, एक चार्ज है, इसकी वेलोसिटी v इस तरफ है, चार्ज है, इसकी वेलोसिटी v इस तरफ है, और ये चार्ज चल करके जा रहा है, तो r distance पर अगर एक पॉइंट है, थीटा एंगल पर r distance पर एक पॉइंट है, तो इस चार्ज की वजह से वहां पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, इसका फॉर्मूला भी मैंने लिख दिया। ठीक है, इसके ऊपर कभी क्वेश्चन आया neet में? आज तक इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आया, लेकिन neet ने फॉर्मूले पूछ रखे हैं, तो ये फॉर्मूले में से एग्जैक्ट क्वेश्चन या एग्जैक्ट यही चीज फॉर्मूला के फॉर्म में आपसे पूछी जा सकती है। हर एक प्राणी सॉर्टेड है क्या? जल्दी से बता दे बेटा, हर एक प्राणी सॉर्टेड है क्या? हर एक प्राणी सॉर्टेड है क्या? हर एक प्राणी सॉर्टेड है। दोनों के दोनों फॉर्मूले चीकू भैया मुझे भव्य तरह से याद हो गए। चीकू भैया और कुछ ऐसा तो नहीं है जिसको याद करने की जरूरत है, और कुछ ऐसा तो नहीं है जिसको याद करने की जरूरत है। ध्यान से देखो, जब थीटा हो जाए जीरो डिग्री, ध्यान से देखना, जब थीटा हो जाए जीरो डिग्री तब क्या होगा? पहला फॉर्मूला हमारा एक वायर की वजह से था, ध्यान से देखना, एक पहला फॉर्मूला हमारे पास इसके अंदर करंट कैरिंग वायर की वजह से थीटा पे था, कितना था? Mu naught upon four pi I by R तो था, आई बाय are तो था, ये तो हमने याद कर लिया था। इसको किससे मल्टीप्लाई करा था? डीएल क्रॉस आर से। बेटा ध्यान से देखो, इसे डीएल क्रॉस आर करा था, मतलब इसे D L into R into sine theta लिख सकता हूं ना, अपॉन are square था। ओके, पर अगर थीटा जीरो हो गया, मतलब हमने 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 इस वायर के मुंह के सामने ही यहां पर पॉइंट रख दिया, तो अगर थीटा जीरो हो गया तो साइन थीटा भी जीरो हो जाएगा। हर प्राणी ये बात समझ रहा है, म्यू नॉट आई, ये तो फॉर्मूला ठीक है। यहां पर डीएल क्रॉस आर था, इस जगह क्या था? डीएल क्रॉस आर था, तो मैंने इसको A B, A cross B को क्या लिखते हैं? बी साइन थीटा, तो मैंने डीएल आर साइन थीटा लिख दिया। पर अगर थीटा जीरो है तो आप बताइए मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी? आप बताइए मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। Are you guys understanding it?
Are you guys understanding it? मतलब एक करंट कैरिंग वायर ऐसे रखा हुआ और उसके सामने यहां पर एक पॉइंट है, तो इसका इस केस में आप क्या बोलोगे, थीटा जीरो है भाई, इसकी वजह से यहां पर मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। अगर ऐसे ही यहां पर एक चार्ज है, एक चार्ज है, चार्ज चल के जा रहा है और हम पूछेंगे चार्ज से कि तेरे रास्ते में एक पॉइंट है, इस पे मैग्नेटिक फील्ड क्या है, तो जो चार्ज ऐसे ऐसे दौड़ रहा है, ये चार्ज दौड़ रहा है, अपने मुंह के सामने मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी बनाएगा। ये चार्ज ऐसे दौड़ के जा रहा है, अपने मुंह के सामने मैग्नेटिक फील्ड यहां पर नहीं बनाता। क्यों नहीं बनाता? क्योंकि आप देखो, अगर इसके चार्ज का फॉर्मूला लिखूंगा तो मैं लिखूंगा आई, बेटा यहां पर मैं लिखूंगा mu naught upon four pi, मैंने फॉर्मूला कई बार लिख दिया, अभी तक आपको याद हो गया होगा, आई बाय are, है ना, है ना, है ना, है ना, ना। इसके बाद क्या आएगा बेटा, अब यहां पर आई बाय are, आई की जगह क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। इसका dt किसने चुरा लिया, डीएल ने चुरा लिया, तो डी क्या बन जाएगा, वी। तो यहां पे अपन लिख देंगे we cross we cross आ रहा था, तो हम यहां पे लिख देंगे V R sine theta upon R square. तो बेटा ये वी है और ये आर है, यहां पर क्या था, ये आई था और यहां पर ये क्या था, आर था। Are you guys understanding it? जब ये सामने है तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी आएगी? हर प्राणी बता दे बेटा, एक चार्ज अगर दौड़ते हुए जा रहा है तो अपने सामने आर डिस्टेंस पे पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी बनाएगा। एक करंट कैरिंग वायर में करंट दौड़ रहा है तो अपने सामने आर डिस्टेंस पे किसी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी बनाएगा। आंसर आएगा शून्य। ये क्वेश्चन भी आपसे neet में अगर पूछा जाए तो कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। खतरनाक ज्ञान की बात मैंने आपको लोगों को बताई, साक्षात इस चीज पे आ सकता है प्रश्न। हर प्राणी लिख चुका है सारी चीजें अपनी कॉपी में, ठीक। तो अगर एक चार्ज है बेटा, ये बेटा समझ रहे हो आप, कोई इमेजिन मत करो क्या है चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में दौड़ रहा है, नहीं। मेरी बात है सुनो, इसके ऊपर नोट लिखना चाहो तो लिख लो। क्या है चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में दौड़ रहा है? नहीं। क्या है चार्ज खुले आसमान में दौड़ रहा है? नहीं। ये बेटा मतलब ये चार्ज कहां दौड़ रहा है? ये चार्ज एकदम खाली जगह पर जहां कोई और कुछ भी नहीं है, आइसोलेटेड है, चार्ज अकेला दौड़ रहा है। क्या चार्ज दौड़ता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा? हाँ बनाएगा। कितनी बनाएगा? इतनी बनाएगा। लेकिन अगर चार्ज के सामने ही बना दी, हमने पूछ लिया चार्ज तेरे सामने ही मैग्नेटिक फील्ड है, तो हाँ जीरो हो सकती है। क्या एक दौड़ते हुए चार्ज की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो सकती है? हाँ हो सकती है। कब हो सकती है? दौड़ते हुए चार्ज की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो सकती है जब उसके सामने ही पूछ लो तुम कि जिस तरफ वो दौड़ के जा रहा है उसी तरफ कितनी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, तो शून्य बनाएगा। समझ गए? तो क्या एक दौड़ता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड बनाता है? हाँ। तो क्या पर क्या एक दौड़ते हुए चार्ज की मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। अगर आपने उसके सामने ही पूछ लिया तो दौड़ते हुए चार्ज की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गई? जीरो हो गई। मेरे हिसाब से हर प्राणी को यह चीज सॉर्टेड होगी। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो बेटा, हमने क्या करा, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं। इसमें ना आधी से ज्यादा जनता परेशान होती है, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकाले हैं, हमें तो समझ नहीं आता। तो बेटा एक ही जगह मैंने सारी चीजें लिख दी, ध्यान से देखना। तीन तरह से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकलती है।
ठीक है। कुछ लोग राइट हैंड थंब रूल और अलग अलग रूल ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके, अब राइट और लेफ्ट बता दो तो कुछ लोग राइट और लेफ्ट में ही कंफ्यूज होते हैं, एग्जाम में उल्टे हाथ से निकालने की कोशिश करते हैं। मैं तुम्हें सिंपल सी बात बता रहा हूं, तुम्हें सीधे हाथ के अलावा और कुछ यूज नहीं करना। सारे जितने रूल हैं सीधे हाथ के अलावा कुछ भी यूज नहीं करना। Right is only right, okay, समझ गए बेटा? ओके, तो right is only right, everything is wrong. तो यहां पर आपके लिए क्या है, राइट is only right. वाह जीकू भैया वाह, राइट is only right, वाह गजब गजब, मजा आ गया, मजा आ गया, मजे मजे। यहां पर राइट is only right. अब यहां पर देखो बेटा हमारे पास क्या है, हमारे पास तीन तरह के मैग्नेटिक फील्ड निकालने का डायरेक्शन है। पहला चीज, अगर आपके पास एक करंट कैरिंग वायर है तो तो बेटा करंट कैरिंग वायर है तो टाइप वन, तो आप यहां पर करंट कैरिंग वायर में भी आप सीधा हाथ यूज करेंगे। आपके पास एक करंट कैरिंग लूप है तो ठीक है, आपके पास इस तरह से एक लूप है तो आप कैसा यूज करेंगे, तो भी सीधा हाथ यूज करेंगे। और आपके पास एक छोटा सा करंट कैरिंग वायर है जो बायोट सेवर्ट लॉ में हमने देखा कि इसके अंदर ऊपर की तरफ करंट बह रहा है और इससे आर डिस्टेंस पर आर डिस्टेंस पर किसी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड पूछ ली। ठीक, ध्यान से देखिएगा, एक करंट कैरिंग वायर है, मैं करंट कैरिंग वायर लेकर के आता हूं, कहीं दिख रहा है क्या मुझे करंट कैरिंग वायर? अच्छा, बड़ी दूर पड़ा हुआ है, ओ हो हो, आ जाओ करंट कैरिंग वायर। ठीक, तो देखो बेटा मेरे पास यहां पर एक करंट कैरिंग वायर है, आप सभी को दिख रहा होगा। सभी महानुभाव सभी महानुभाव इधर इस करंट कैरिंग वायर को देखें, आप सभी की शक्ल पर ये करंट कैरिंग वायर का अनुभव दिखना चाहिए। यहां पर देखें इस करंट कैरिंग वायर को, मेरे पास एक करंट कैरिंग वायर है। ठीक, तो अब ये करंट कैरिंग वायर में इमेजिन करो करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, करंट ऊपर की तरफ जा रहा है। हमें इमेजिन होना चाहिए, आप देखो बेटा हमें इमेजिन होना चाहिए। मैं आपके आपके सामने कुछ शब्द बोलूंगा, आप वो शब्दों को अपने दिमाग में उतार लें जीवन भर के लिए, जीवन भर के लिए आपको सारी की सारी चीजें क्या हो जाएंगी, सॉर्टेड हो जाएंगी। ध्यान से देखिएगा बेटा, आपके सामने आपके सामने यहां पर एक करंट कैरिंग वायर है। ठीक, तो एक करंट कैरिंग वायर अपने अगल बगल प्याज बनाते हुए जाता है। क्या बनाते हुए जाता है? प्याज, ऑनियन रिंग्स बनाते हुए जाता है। यहां पर देखो ये करंट कैरिंग वायर है, ये करंट कैरिंग वायर में जब करंट जा रहा है ऊपर, तो जिस भी पॉइंट पर आप बात करोगे इसने अपने अगल बगल प्याज बना दिया बेटा, समझ रहे हो क्या? ऑनियंस। क्या हर प्राणी समझ पा रहा है? एक करंट कैरिंग वायर ऐसा है जैसे आपने इस वायर के ऊपर मॉर्टीन की कॉइल लगा दी हो बेटा, समझ रहे हो? हर एक प्राणी समझ पा रहा है। इस इसके ऊपर आपने मॉर्टीन की कॉइल लगा दी, तो जब आप जीवन में कभी भी कहीं पर इस तरह से मॉर्टीन की कॉइल लगे हुए देखें, आपने कहीं पर देखा कि इस तरह से ऐसा कुछ है और इसके ऊपर मार्टिन की कॉइल लगी हुई है, आप कतई इमेजिन करोगे भैया हम हमने तो क्या देख लिया, करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है वो देख ली। ओके एवरीवन, एक करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है वो आप लोगों ने देख ली। हर एक प्राणी सॉर्टेड है। तो सबसे पहले अपन किसकी बात कर रहे हैं? पहला पॉइंट जिसमें अपन बात कर रहे हैं स्ट्रेट वायर, स्ट्रेट Straight wire. Okay everyone, तो हमने स्ट्रेट वायर की वजह से इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड बनती है। अगर स्ट्रेट वायर ऐसे है, ध्यान से देखो बेटा, स्ट्रेट वायर इस तरह से है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनेगी? इधर से देखो, ध्यान से देखना, सारी मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ बन रही है। ओके, तो इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, ऐसे ऐसे गोल गोल पूरे थ्री डी में पूरी एकदम मस्त, इस पे कछुआ छाप जो बोलते हैं जिसे, वो लगी हुई है, कछुआ छाप लगी हुई है। आपने बोल दिया ऑनियन को ऐसे मस्त, शादियों में जो ऑनियन मिलते हैं काट के ऐसे लगा दिया है, रेस्टोरेंट में जो गोल ऑनियन मिलते हैं वो काट के इसके ऊपर लगा दिए, एकदम वही मिल रहा है मैग्नेटिक फील्ड में। पर चीकू भैया अगर हम टू डी में देखें तो क्या होगा? तो टू डी में देखें तो इधर की तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो अंदर की तरफ होगी, और इधर की तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो बाहर की तरफ होगी। तो अंदर किसको बोलते हैं? जो अंदर जा रहा है उस पर क्रॉस लगा देते हैं, जो बाहर आ रहा है उस पर डॉट लगा देते हैं। अब चीकू भैया क्रॉस और डॉट का क्या कॉन्सेप्ट है? तो बेटा आपने अगर जीवन में कहीं कील देखी हो, आपने कहीं जीवन में स्क्रू वगैरह देखे हो, तो ध्यान से देखो बेटा, मैंने आप लोगों के लिए ऐसे एक डिवाइस लेकर के आया, इसमें स्क्रू है, ठीक है, यहाँ स्क्रू लगा हुआ है, ठीक है। तो स्क्रू के ऊपर क्या है? क्रॉस बना हुआ है। हर एक प्राणी देख पा रहा है स्क्रू के ऊपर क्या बना हुआ है? क्रॉस बना हुआ है। तो ये जो क्रॉस है, क्रॉस देख के आपको क्या पता चल रहा है? स्क्रू अंदर जा रहा है। समझ गए समझ गए समझ गए। तो क्रॉस देख के आपको क्या पता चल रहा है कि स्क्रू अंदर गया है। तो अगर मैं यहां पर क्रॉस लगा दूं, मतलब यहां स्क्रू अंदर गए हुए हैं, समझ गए। तो अगर आपको यहां क्रॉस दिख रहा है तो आपको क्या दिखेगा? यहां स्क्रू किधर गए हुए हैं? अंदर गए हुए हैं। लेकिन अगर आप डॉट देख रहे हैं, मतलब आपको लगा हो किसी ने उधर से स्क्रू ऐसे अंदर डाला है, तो अभी इस तरफ से तो स्क्रू बाहर आ रहा है, तो डॉट मतलब बाहर आ रहा है, क्रॉस मतलब अंदर गया। हर प्राणी यहां तक सॉर्टेड है। डॉट मतलब कहां बाहर आ रहा है, क्रॉस मतलब अंदर गया, डॉट मतलब बाहर आ रहा है, क्रॉस मतलब अंदर गया, डॉट मतलब बाहर आ रहा है, क्रॉस मतलब अंदर गया हुआ है। चीकू भैया कोई दिक्कत परेशानी समस्या में नहीं है, लेकिन डायरेक्शन पता कैसे की जाए? चीकू भैया तो आपने इमेजिनेशन करा दी, डायरेक्शन कैसे पता करें? तो बेटा जब भी हमारे पास स्ट्रेट वायर है या जब भी हमारे पास इस तरह से वायर है, वायर के केस में जब भी हमारे पास क्या है बेटा, सिंपल सिंपल सा यहां पर, अरे सॉरी, जब भी हमारे पास क्या है वायर है, ये वाला वायर भी हो सकता है, इस तरह का वायर भी हो सकता है, जब भी हमारे पास वायर है हम हमारा थंब लेंगे और वायर के ऊपर रखेंगे। Step one, thumb thumb thumbs up वाला थंब, थंब अलोंग करंट, ठीक है। Step one, thumb along current. तो हम थंब को किधर रखेंगे? करंट के डायरेक्शन में रखेंगे। अब मैंने यहां पर स्ट्रेट वायर को ऐसे रख दिया। अब आप बताइए स्ट्रेट वायर में अगर करंट ऊपर की तरफ जा रहा है तो मैं क्या करूंगा? स्ट्रेट वायर में अगर करंट ऊपर की तरफ जा रहा है तो मैं स्ट्रेट वायर को बेटा ऐसे पकड़ नहीं लूंगा, हो सकता है वायर में करंट तुम्हें लग जाए, ऐसे पकड़ नहीं लेना है, ठीक है। यहां पर देखें, यहां थंब वायर के अलोंग रखा ऊपर, स्ट्रेट, क्लियर है। और अगर मुझसे पूछा गया, ध्यान से देखना है, वायर है, वायर में करंट ऊपर जा रहा है, मुझसे पूछा इस तरफ फील्ड किधर होगी, मुझसे पूछा जाएगा इस तरफ फील्ड किधर होगी, तो मैं बोलूंगा अंदर। समझ गए बेटा? मैंने थंब कहां रखा वायर में, जिधर करंट जा रहा है उस तरफ। मैंने ऐसे बोला किधर होगी फील्ड, अंदर। ओके, अब ये जो वायर है, वायर में करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, मुझसे पूछा इधर फील्ड किधर होगी, सॉर्टेड इधर किधर होगी, बाहर की तरफ, इधर किधर होगी, अंदर की तरफ। ओके, अगर किसी ने पूछ लिया इसी करंट कैरिंग वायर की वजह से, किसी ने मुझसे पूछा कि काम करो इधर बताओ, ये जो लोग बैठे हुए हैं सामने, ये सामने लोगों के ऊपर से फील्ड किधर होगी, तो हम बोलेंगे एक काम करो, इधर हाथ ऐसे रखो और लोगों के ऊपर, लोगों के ऊपर, लोगों के ऊपर तरफ हाथ करो, मतलब तुम्हारे सर पे से इस तरफ होगी। अगर तुम्हारे ऊपर देखनी तो इस तरफ होगी बेटा, समझ रहे हो, सामने की तरफ देखनी तो इस तरफ होगी। क्यों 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 चीकू भैया? क्योंकि बेटा फील्ड यहां से निकल रही है, ऐसे तुम्हारे सर के ऊपर से गोल घूम रही है और इधर अंदर जा रही है, चली गई फील्ड तुम्हारे सर के ऊपर से। हर एक प्राणी को समझ में आ गया भैया? जल्दी से बता दे क्या हर प्राणी सॉर्टेड है? कैसे चीकू भैया ने फील्ड की डायरेक्शन निकाल दी। सेकंड फर्स्ट स्टेप में आपने क्या करा, थंब करा along the current. Second step में आपने क्या कर दिया, curl the palm, curl the palm. ठीक है बेटा, कर्ल the आपने क्या कर लिया, पाम को आपने कर्ल कर दिया। जैसे ही आपने पाम को कर्ल कर दिया, गलत लिख दिया ना मैंने पाम, कर्ल the palm, आपने जैसे ही पाम को कर्ल करा, third point, finger will tell the direction, fingers will tell the direction, या finger will point in the direction, या finger will point in the direction. ठीक, कर्ल the palm, तो फिंगर किधर पॉइंट कर रहे हैं, डायरेक्शन की तरफ। ओके, तो कर्ल the palm, ऐसा नहीं मुट्ठी बांध लेनी बेटा, नाइंटी डिग्री पे कर्ल करना है, कर्ल नाइंटी डिग्री पे करना है, नाइंटी डिग्री पे, ऐसा नहीं यूं कर लिया चीकू भैया <laughs> ऐसे करके, चीकू भैया खोल के बताओ, खुलती नहीं, ऐसे नहीं करना है बेटा, नाइंटी डिग्री पे कर्ल करना है, है ना पापियों, समझ गए सब प्राणी? ठीक है, चलो पहली चीज क्लियर। सेकंड चीज की अपन बात करते हैं, स्ट्रेट लाइन के बाद अपन बात करेंगे, हमने स्ट्रेट लाइन एक वायर के बारे में बात कर लिया, अब अपन बात करेंगे सर्कुलर लूप की। सर्कुलर लूप में अलग तरह से निकलती है, हमें यह बात पता होनी चाहिए। अब ये फॉर्मूला अपन हर कहीं नहीं निकालेंगे हम बेटा, सर्कुलर लूप का फॉर्मूला तरीका निकालने का अलग है, सर्कुलर लूप में अलग तरह से निकालेंगे, स्ट्रेट में अलग, लूप में अलग। ओके, तो हमारे पास क्या आ गया, लूप। दूसरा वाला पहले अपन ने वायर के लिए निकाला था, अब अपन किसके लिए निकाल रहे हैं भैया, लूप के लिए। तो लूप के लिए कैसे निकालेंगे, ठीक, ध्यान से देखिए, हमारे पास आ गया लूप। ओके, हर प्राणी देखे हमारे पास क्या आ गया भैया, यहाँ पे लूप आ गया। अब लूप के लिए मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालेंगे, तो ध्यान से देखें, ये लूप में करंट इधर है, लूप में इधर करंट है। अच्छा, लूप में करंट नहीं है तो भी मैग्नेटिक फील्ड निकाल दोगे क्या? जल्दी बताओ। लूप लूप में करंट है ही नहीं तो भी तुम मैग्नेटिक फील्ड निकाल दोगे ना? जल्दी बताओ, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। लूप में करंट नहीं है तो भी चीकू भैया मैं तो मैग्नेटिक फील्ड निकाल दूंगा। नहीं बेटा, करंट कैरिंग Current carrying, current carrying loop होता है, करंट कैरिंग लूप होता है तभी मैग्नेटिक फील्ड निकालती है। ऐसे नहीं चीकू सर्कुलर लूप है ऐसे करते नहीं बेटा, करंट भी होना चाहिए। Are you guys understanding it? तो यहां पर देखिए, जब भी आप इस लूप को देखें, जब भी आप इस लूप को देखें, आपने कभी बाजार से धनिया खरीद के लाए हैं? आपने कभी बाजार से धनिया खरीद के लाए हैं? घास का वो जो ढेर होता है, बहुत सारा कचरा ऐसा पकड़ते हैं, बहुत सारी घास को इस तरह से ऐसे पकड़ा जाता है, है ना, और ऐसे बीच में से बांध दिया जाता है, ऐसे बीच में से बांध देते हैं। धनिया होता है, मेथी होती है, घास का ढेर होता है, उसको बीच में से ऐसे बांध देते हैं। ये खरा है, देखा होगा, है ना, है ना, है ना, है ना, सभी प्राणियों ने, हर एक प्राणी ने इस तरह से ये चीज होते हुए देखी होगी। बस बेटा फील्ड जो होती है ना, फील्ड भी ऐसे ही होती है। ऐसा समझ लो बहुत सारी फील्ड है, लूप ने इस फील्ड को ऐसे बांध दिया है। एवरीवन सुपर डुपर क्लियर है? जब भी हमारे पास लूप होगा, ये तो लूप का वन डी डायग्राम है, मैं लूप का आपको टू डी डायग्राम बनाता हूं। तो लूप अगर यहां इस तरह से है, देखना, ये तो टू डी डायग्राम है, मैं आपको इसका थ्री डी डायग्राम बनाता हूं। यहां पर लूप है, ये बाहर वाला और dot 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 वाला अंदर वाला, ठीक है। अब यहां पर लूप में करंट ऐसे बह रहा है, तो आप बताओ, आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड कैसे होगी? इसकी मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से होगी, ऐसे, ठीक है। ऐसे समझो मैग्नेटिक फील्ड निकल के भाग रही है मस्त, ये ये ये। क्या आपको बिल्कुल इमेजिन हो रहा है कैसे आ रही है मैग्नेटिक फील्ड? तो वहां पर प्याज था, यहां पर धनिया है। हर एक प्राणी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया, पूरा पूरा सलाद की व्यवस्था है, ये एकदम मस्त तरह से हमें पता चल गया। अब इसका चीकू डायरेक्शन कैसे निकालेंगे मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। इसमें हमें मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकालना है। पहले हमने स्ट्रेट वायर में मैग्नेटिक फील्ड किधर पैदा करेगा डायरेक्शन निकाल दिया, अब अपन यहां पर डायरेक्शन निकालेंगे। थोड़ा सा ध्यान देते हैं, हमने चैप्टर में क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है चैप्टर में, ये चैप्टर क्या है, moving charges and magnetism है। हमें पता चला दो तरह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है। पहले तरह से मैग्नेटिक फील्ड कहां पैदा होती है, मैग्नेट्स जो होती है उसमें, वो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। दूसरे पार्ट में हमने पढ़ा कि current carrying wire magnetic field पैदा करते हैं। तो लोगों ने पूछा अच्छा पैदा करते हैं तो कितनी पैदा करते हैं, तो बायोट सेवर्ट अंकल ने आकर के बताया छोटा सा एलिमेंट ऐसे पैदा करता है। फिर लोगों ने इंटीग्रेट कर करके अलग अलग चीजों के लिए निकाल लिया, ठीक है। तो स्ट्रेट वायर के लिए निकाल लिया, इसके लिए निकाल लिया। अभी हम डायरेक्शंस कैसे निकलती है वो पढ़ रहे हैं। तो स्ट्रेट वायर की डायरेक्शन अलग तरह से निकलती है, सर्कुलर की डायरेक्शन अलग तरह से निकलती है। तो स्ट्रेट वायर की डायरेक्शन के लिए ऐसे ऐसे करना पड़ता है। तो सर्कुलर की डायरेक्शन के लिए सिंपल कि जिधर करंट है, ध्यान से देखो, स्टेप वन आप क्या करेंगे, स्टेप वन आप लिखेंगे, स्टेप वन यहां पर देखेंगे बेटा, फर्स्ट स्टेप क्या होगी, स्टेप में स्टेप में फर्स्ट स्टेप क्या होगी, curl your hand, curl your hand, okay, curl your, कौन सा हैंड भाई, right, right is only right, curl your right hand, okay, curl your hand in the direction of current, in the in the direction of current. तो जहां भी कर्व होगा in the direction of current, तो जहां भी कर्व होगा, पिछली बार क्या कर रहे थे, करंट की डायरेक्शन में थंब रख दिया था, ऐसे ऐसे कर रहे थे। इस बार करंट जिधर है उधर कर्ल करेंगे, जिस तरफ करंट बह रहा है उस तरफ कर्ल करेंगे, जिस तरफ करंट बह रहा है उस तरफ कर्ल करेंगे। ऊ ऊ तो भैया अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड किधर होगी, जरा देखो, जिस तरफ कर्ल करेंगे, ऐसे कर्ल करा तो अंदर मैग्नेटिक फील्ड किधर होगी, अंदर की तरफ। Thumb will point the direction of magnetic field. तो आपका जो थंब होगा, okay, thumb will point the direction of magnetic field, thumb will point the direction of magnetic field. Okay guys, magnetic field. हर एक प्राणी, हर एक प्राणी, हर एक प्राणी, हर एक प्राणी सॉर्टेड है। ये दोनों चीजें आपको क्लियर है। यहीं पर सबसे ज्यादा परेशानी होती है, बात के जो फॉर्मूला है सारे मैं याद करा दूंगा, कोई दिक्कत परेशानी समस्या यहां तक नहीं है। इसके अंदर इसको घुमा दिया तो ऊपर। अब देखें यहां पर फील्ड किधर है, अंदर की तरफ है। इस तरफ फील्ड किधर है चीकू भैया, अंदर की तरफ है। चीकू भैया फील्ड किधर है, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ। तो यहां फील्ड क्या है, अंदर की तरफ। तो यहां भी देख लो ऐसे जा रही है ना। अब इस लूप को मैं ऐसे कर दूंगा, ध्यान से देखो, इसी लूप को मैंने, यही लूप को मैंने पलटा दिया, ठीक, इधर करंट ऐसे बह रहा है, यही लूप को मैंने ऐसे पलटा दिया तो ये वाला लूप बन जाएगा। इस लूप को ऐसे पलटा दूंगा तो ये वाला लूप बन जाएगा, फील्ड अंदर की तरफ जा रही है। ओके, अब ये फील्ड के साथ होगा क्या, फील्ड घूम के वापस आती है, ये फील्ड घूम के वापस आती है क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या करती है, क्लोज लूप बनाती है। तो ये फील्ड क्या होगी, घूम के वापस आएगी। ये बात तो पता है हर प्राणी को, ये बात पता है कि magnetic field line creates closed loops, magnetic field line create close loop. तो ये वाला कैसा बन रहा है, क्लोज लूप, ये वाला भी कैसा बन रहा है, क्लोज लूप। हर एक प्राणी को बात बहुत अच्छे से समझ आई, क्लोज लूप बन रहा है, क्लोज लूप बन रहा है। ओके, यहां पर दोनों तरफ क्या बन रहा है, क्लोज लूप। ये पूरा घूम गया, ये पूरा घूम गया, दोनों तरफ हमारे पास मस्त तरह से क्या बन गए हैं, क्लोज लूप बन गए। इधर से मैग्नेटिक फील्ड बाहर जा रही है, इधर से वापस अंदर आ रही है। तो यहां पर से क्या होगा, अंदर गई है तो बाहर से घूम के आएगी ना, तो यहां पर बाहर क्या बनेंगे, डॉट्स। Are you understanding? बाहर क्या बनेंगे, डॉट्स। बाहर क्या बनेंगे, डॉट्स। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन अगर ऐसे है तो अंदर इधर आ गए क्रॉस, तो बाहर क्या आ जाएंगे, डॉट, क्योंकि घूम के वापस आ रही है। इधर से बाहर जा रही है तो इधर अंदर जा रही होगी ना, फिर ऐसे घूम के। Are you guys understanding it? तो यहां पर से ऐसे अंदर गई है और फिर घूम के वापस, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर गई और घूम के वापस आ गई। Please tell me every single one of you, are you guys getting it? Yup, हर प्राणी समझ गया है। यहां से फील्ड अंदर जा रही है, फिर घूम के इधर से बाहर निकल रही है, फिर इधर से फील्ड अंदर जा रही है, इधर से घूम के बाहर निकल रही है। हर प्राणी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया। तीसरी चीज होती है बायोट सेवर्ट लॉ, ये मैं आपको बता देता हूं। सिंपल सा क्रॉस प्रोडक्ट है। अगर यहां पर छोटा सा करंट कैरिंग वायर है आई, इस छोटे से वायर की जो लेंथ है वो डी एल है, और यहां पर ध्यान से देखना, छोटे से वायर है उसकी लेंथ डी एल है, और यहां पर जब हमें बोला गया इधर से इधर जाओ, हमें बोला गया इधर से इधर जाओ, तो इस तरफ आर डिस्टेंस पर, थीटा एंगल पर आर डिस्टेंस पर अगर एक पॉइंट पी है, वहां पर फील्ड क्या होगी, उसका डायरेक्शन किधर होगा, तो डायरेक्शन देखना, डीएल इधर है, आर इधर है, तो जो फील्ड का डायरेक्शन था, ध्यान से देख लीजिए, फील्ड का डायरेक्शन था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इसका डीबी का डायरेक्शन है, तो मुझे क्या निकालना है, ये आएगा डीएल क्रॉस are. बेटा समझ गए? तो हमें डीबी का जो डायरेक्शन निकालना है, हमें जो डीबी का डायरेक्शन निकालना है वो डीबी का डायरेक्शन किसके बराबर आ जाएगा, डीएल क्रॉस are. तो डीएल इधर, क्रॉस are इस तरफ, अंदर की तरफ। हर प्राणी समझ पा रहा है तो क्रॉस प्रोडक्ट है यार, हर प्राणी समझ पा रहा है भाई ये तो क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट है। वायर लपटा गया था इसलिए गोल घुमाऊं, तुम्हें लग रहा है बीच में क्यों गोल घूम गया पढ़ाते पढ़ाते। डीएल क्रॉस are, यहां देखिए ध्यान से, D L cross R, D L cross R, तो उस पॉइंट पर फील्ड किधर आएगी, अंदर की तरफ। तो direction D B will be equals to, D B is going to be equals to कैसे आएगा भैया, D B is equals to क्या आ जाएगा, इनसाइड। क्या प्राणी समझ चुका है एवरीवन? हर प्राणी तीन तरह की जो डायरेक्शन है समझ चुका है। क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? ओके है, क्लियर है? चलो अब मुझे बता दो, अब मुझे बता दो, अगर यहां पर एक लूप रखा हुआ है, ध्यान से देखना, यहां एक लूप रखा हुआ है ऐसे dot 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 dot, current इधर है, एक लूप रखा हुआ है ये, तो ये बाहर वाला साइड होता है, dot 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 dot, मतलब अंदर वाला साइड होता है, ठीक है। अब यहां पर क्या दिया हुआ चीकू भैया, यहां पर ये इसका एक्सिस है और आपसे पूछा गया है, आपसे पूछ लिया गया है कि इसके एक्सिस पर यहां कोई पॉइंट है, ये पी पॉइंट, इस पर डायरेक्शन कैसे होगी, इसका करंट ऐसे बह रहा है, ठीक। अब आप कैसे पता करोगे चीकू भैया? तो अब देखो बेटा, ये लूप है या स्ट्रेट वायर है, तुम खुद बताओ, ये लूप है या स्ट्रेट वायर है? लूप है। स्ट्रेट वायर में ऐसे ऐसे करते हैं, लूप में ऐसे हाथ घुमाते हैं। स्ट्रेट वायर है तो हाथ को स्ट्रेट रख के ऐसे ऐसे करते हैं, लूप में लूप करते हैं हाथ को। स्ट्रेट वायर में स्ट्रेट रखते हैं, लूप में लूप करते हैं। ओके गाइस, तो यहां लूप है तो लूप करना पड़ेगा। हम करंट की दिशा में, ध्यान से देखो, हम करंट की दिशा में हाथ को घुमाएंगे, हम करंट की दिशा में हाथ को घुमाएंगे, हम करंट की दिशा में हाथ को घुमाएंगे, डायरेक्शन इधर होगा। हर प्राणी समझ गया, हम करंट की दिशा में हाथ को घुमाएंगे, यहां पर डायरेक्शन इधर होगा। तो इस पॉइंट पर डायरेक्शन इस तरह से आएगा, बोलेंगे मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पे इस तरह से। अच्छा चीकू भैया, अगर यहां कोई पॉइंट होता फिर कैसे बताते? तो हमने देखा बेटा, हाथ को इस तरफ करा, हाथ को इस तरफ करा तो हमें पता चला मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है। हमने हाथ को इस तरफ करा तो हमें पता चला मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है। तो इस पे इस तरफ है तो ये भाई पे भी इस तरफ होगी। ओके बेटा, हर प्राणी समझ गया है, हर प्राणी समझ गया। चीकू भैया उस पे इस तरफ क्यों है? क्योंकि मैं आपको बता देता हूं, देखो यहां पर से अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे निकली होगी तो घूम के ऐसे आ रही होगी। क्या आपको समझ में आया? तो इधर से मैग्नेटिक फील्ड लाइन अगर ऐसे गई है तो घूम के उधर से ऐसे आ रही होगी ना, तो उधर भी इस तरफ होगी और इधर भी इस तरफ होगी। Every single one of you, are you guys getting it?
आपने ऐसे हाथ को कर्ल करा, मैग्नेटिक फील्ड इधर है तो वहां पर भी इधर है और यहां पर भी इधर। ये बहुत बड़ा डाउट होता है, काफी सारे लोगों को ये चीज का डाउट होता है, मेरे से कंटिन्यूअसली लोग ये चीज पूछते हैं। हमने लेक्चर के अंदर इस चीज को डाला है ताकि आप दिक्कत ना करें, छोटी सी परेशानी आपको ना हो। Okay, every single one of you. चलें आगे से देखते हैं बेटा, हमारे पास यहां पर एक करंट कैरिंग वायर है, आपको बताना है इस तरफ ये यहां पर डायरेक्शन, इस पॉइंट पी पर डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा। आप बताएंगे अप या फिर आप दिखाएंगे आउट या इन, आउट होगा या इन। ओके, तो आप बताएंगे आउट, सेकंड होगा इन। जल्दी से बताएं आउट होगा या इन होगा, आउट होगा या इन होगा, जल्दी से बताइए जनता, डायरेक्शन आउट होगा या इन होगा। Come on guys, come on guys, come on guys, उस पॉइंट की बात कर रहा हूं, बाहर वाले की, बाहर वाले पॉइंट की बात कर रहा हूं। ओके, चलो चीकू भैया हमें तो नहीं समझ में आया, देखते हैं। हमने कर्ल करा तो इधर तो आउट, मतलब अंदर जो पॉइंट्स हैं, अंदर जो पॉइंट्स हैं उनके लिए तो डायरेक्शन कैसी है, आउट है, आउट है, आउट है, dot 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 dot, अंदर वाले के लिए तो आउट है। बाहर वाले पॉइंट्स के लिए क्या होगा, बाहर वाले के लिए क्या होगा, बाहर वाले के लिए क्या होगा, बाहर वाले के लिए क्या होगा, तो ये बाहर जो आया है बाहर से अंदर चला जाएगा ना, क्लोज लूप बनेगा ना। Are you guys understanding it? तो यहां पर से फील्ड बाहर निकली और इधर से वापस अंदर जाएगी, समझ गए, समझ गए। तो यहां से फील्ड बाहर निकली और फिर यहां से वापस अंदर जाएगी क्योंकि क्लोज लूप बनाती है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे यही कॉइल है, यही कॉइल में अगर मैं डायरेक्शन दिखाने की कोशिश करूं फील्ड का, तो इसी कॉइल को मैंने ऐसे शिफ्ट कर दिया। ध्यान से देखो, एक कॉइल को उठाया और ऐसे शिफ्ट कर दिया, इसको उठाया ऐसे शिफ्ट कर दिया, तो यहां से करंट ऐसे आ रहा था, इस कॉइल को उठाया ऐसे रख दिया, तो इधर से करंट ऐसे आ रहा था और इधर से अंदर जा रहा था, यही तो हो रहा था। तो ऐसे अपन ने देखा इधर से बाहर निकलेगी, तो इधर से देखो बाहर निकल रही है और इधर से अंदर जाएगी ना फिर फील्ड, समझे? तो इधर से बाहर निकल रही है, तो आप करके देखो इधर से बाहर निकल रही है और इधर से अंदर जा रही है ऐसे, तो इधर से बाहर निकल के ऐसे अंदर जा रही है। हर प्राणी सॉर्टेड है, हर प्राणी को फील आ गई है, कोई भी प्राणी डायरेक्शंस को लेकर के तो परेशान अभी नहीं है। बेटा ये सबसे बड़ा मुद्दा रहता है, तुम हद से ज्यादा इसी चीज में फड़फड़ाते हो, इसलिए मैंने तुम्हें सिखा दिया है। ओके, सबको क्लियर है? चलें अब करंट कैरिंग वायर है, ये वाला है, इस पे इस पॉइंट पर डायरेक्शन बतानी है। बताएं बेटा डायरेक्शन कैसे होगी, आप बताएं जल्दी से। Direction, direction of B, magnetic field का डायरेक्शन किधर होगा बेटा? किसका? करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी, हाँ होगी। इस पॉइंट पे होगी, हाँ होगी। किधर होगी? तो बेटा अप, ध्यान से देखना, अप, डाउन, आउट और इन।
आउटवर्ड्स और इनवर्ड। जल्दी बताएं, सभी प्राणी बताएं, अप डाउन आउटवर्ड इनवर्ड, किधर होगी magnetic field? Up down outward inward, up down outward inward, come on come on come on come on come on, up down outward inward, up down outward inward, जल्दी जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, अप डाउन आउटवर्ड इनवर्ड। तो देखेंगे बेटा ये ऊपर, ये नीचे, आउट और इन, अप डाउन आउट और इन। तो आप क्या करेंगे, कंफ्यूजन है, देखिए हम क्या करेंगे, थंब को करंट के डायरेक्शन में रखेंगे, थंब को करंट के डायरेक्शन में रखेंगे और पी की तरफ पॉइंट करेंगे, ठीक है। अब नब्बे डिग्री पे कर्ल करेंगे। आ गया तुम्हें समझ में? आ गया समझ में? अब यहां देखिए बेटा, ध्यान से, ध्यान से देखिए, खचाक किधर आ रहा है, आउटवर्ड्स। हर प्राणी, हर प्राणी सॉर्टेड है, हर प्राणी सॉर्टेड है। <laughs> ओके, हर एक प्राणी को क्लियर है। चलो देखो बेटा, यहां पर एक करंट कैरिंग वायर है, ध्यान से देखना, एक करंट कैरिंग वायर है, ऐसे रखा हुआ है, इधर जा रहा है। ओके, मैंने पूछ लिया ये जो पॉइंट है P, इस पे डायरेक्शन किधर होगी? अप डाउन आउटवर्ड इनवर्ड, जल्दी बताओ P पे किधर होगी डायरेक्शन? कुछ लोग अभी ये ये कर रहे होंगे, ठीक, सिंपल सी बात है, तुम्हें यू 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 नहीं करना है, पहले से बना के मत जाओ। करंट के डायरेक्शन में थंब रखो, इसकी तरफ पॉइंट करो और कर्ल करो। जल्दी बताएं, up down outward inward. Okay, हर एक प्राणी देखेगा कि हमने करंट की डायरेक्शन में थंब रख लिया। बेटा सीधा हाथ रखना है, right is the only right. Okay, यहां पर देखें, इधर हमने सीधा सीधा हाथ इसके ऊपर रख लिया, पी पे पॉइंट करा और खचाक अंदर की तरफ क्या आ गया है, इसके ऊपर अंदर की तरफ आ गया है, तो हमें पता चला इनवर्ड्स। ये किधर आएगा? इनवर्ड्स। हर प्राणी समझ गया इनवर्ड्स। अच्छा, इस इस वाले पॉइंट की बात करूं तो, यहां वाला पॉइंट, इस वाले पॉइंट की बात करूं तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, थंब को ऐसे प्लेस कर देंगे। आप क्या करेंगे, करंट कैरिंग वायर को इस तरह से प्लेस कर देंगे ऐसे इस पॉइंट पे, और किधर आ जाएगा, इस वाले पॉइंट पे किधर आ जाएगा, इस वाले पॉइंट पे आ जाएगा आउटवर्ड। इधर इन आया है तो उधर आउट आना ही होगा, ऐसा नहीं होगा क्योंकि इधर से फील्ड अंदर गई, घूम के उधर से बाहर निकलेगी। सुई धागा टाइप है बेटा, अंदर डाला तो उधर से बाहर निकालेंगे। इसमें सुई धागा टाइप था, सेम सेम सुई धागा टाइप। बेटा आपने देखा है सुई इधर से अंदर जाती है, इधर से बाहर आती है। Stitches. Are you guys understanding it? Please tell me guys. तो हम यहां पर क्या कर रहे हैं, हम यहां पर समझ रहे हैं कि बेटा यहां पर से अगर फील्ड अंदर जा रही इधर, तो इधर से अपन ने सुई को अंदर डाला, जैसे यहां पर से इधर अंदर डाल दिया सुई को ऐसे, ओके, तो इधर से फिर बाहर निकालेंगे, ओके, इधर से घुमा करके बाहर निकालेंगे यहां पर। Everyone super duper sorted. तो इधर से हमने फील्ड को कहां डाला अंदर, तो इधर से फील्ड कहां निकल रही है, बाहर निकल रही है। हर प्राणी ये बात समझ के चले, दिमाग में ऐसी अंडरस्टैंडिंग बिठा ले कि भैया कोई दिक्कत ही नहीं है। जब भी तुम्हारे पास बेटा मैग्नेटिक फील्ड लाइन होती है तो वो क्या करती है, वो इस इस चीज को अपने मैग्नेटिक फील्ड से लपेट लेती है। सुई है, इधर से देखो बाहर निकलेगी, इधर से अंदर चली जाएगी, फिर इधर से ऐसे ऐसे इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड बनती है इनके अगल बगल। Are you guys understanding it? तो मैग्नेटिक फील्ड इसके अगल बगल इसको लपेट लेती है। Got it everyone? हर प्राणी सॉर्टेड है, बहुत ही बढ़िया। चलो बेटा, हमें ना अब मैग्नेटिक फील्ड में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, हमें सबकी मैग्नेटिक फील्ड वगैरह निकालते आती है। चलिए अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पर एम्पियर्स लॉ। जैसे ही कहीं पर लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड वगैरह डिस्कस करना शुरू करा, वैसे ही लोगों ने उसके ऊपर लॉ बनाना शुरू कर दिया। बेटा आपको याद है सबसे पहले मैंने बताया था कि जब भी कोई नई चीज डिस्कवर होती है तो उसके बारे में फोर्स बनाने का एक ट्रेंड शुरू करा था। सबसे पहली रील न्यूटन ने बनाई थी, न्यूटन ने रील बना दी थी दो मासेस अट्रैक्ट करते हैं, कुलम ने रील बना दी थी दो चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं, बायोट सेवर्ट ने बता दिया कि चलो मैं भी कुछ मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताऊंगा। ऐसी ही एक रील बनाई थी गॉस अंकल ने। कौन से अंकल थे? Gauss uncle. Gauss uncle ने एक रील बनाई थी, अगर आपने मेरा सेशन देखा हो तो गॉस अंकल ने गॉस अंकल ने जाकर के एक बहुत ही मस्त बहुत ही मस्त रील बनाई थी। उन्होंने जाकर के ना क्लोज्ड बॉडीज की, अगर आपने मेरा सेशन देखा तो उसमें इस तरह की बात है, क्लोज्ड बॉडीज की कन्वर्सेशन सुन ली थी इलेक्ट्रोस्टैटिक के भगवान के साथ कि भैया हमारे अंदर से फ्लक्स पास नहीं होता। तो गॉस अंकल को भैया गॉस अंकल को वहां से जो बात है वो सुन करके आए थे और गॉस अंकल ने गॉस लॉ दिया था। गॉस अंकल ने गॉस लॉ दिया था, उन्होंने बोल दिया था, गॉस अंकल ने गॉस लॉ दिया था कि भैया हमारे पास जब भी जब भी हमारे पास इस तरह से होगा तो हम हमने ई डॉट डी ए, मतलब एक क्लोज्ड बॉडी, एक क्लोज्ड बॉडी क्लोज्ड एरिया के अंदर से कोई भी जो फ्लक्स पास होगा वो बराबर होगा Q enclosed upon epsilon naught. ये गॉस अंकल ने एक रील बनाई थी मस्त, वो बहुत ट्रेंड हो गई, मिलियंस व्यू आ गए, लोगों ने खूब शेयर भी करी, ठीक है, आज भी लोगों के सिलेबस में पढ़ाई जाती है। अब ये वाली रील के बाद इनकी रील कॉपी करने की कोशिश करी किसी और साइंटिस्ट ने। उन्होंने बोला कि मैं गॉस लॉ मैग्नेटिज्म के लिए बनाऊं, मैं ऐसा कि ऐसा लॉ मैग्नेटिज्म के लिए बनाऊंगा। तो उसने ई की जगह बी रख दिया, बी डॉट डी ए कर दिया, B dot D A for closed integral, मतलब क्लोज्ड बॉडी से कितना मैग्नेटिक फ्लक्स पास होगा। तो इसका आंसर आ गया जीरो, क्योंकि क्लोज्ड बॉडी से कोई भी मैग्नेटिक फ्लक्स पास नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बेटा मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो क्लोज लूप बनाएंगी ना, जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन बाहर जाएंगी उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइन घूम के अंदर आ जाएंगी। तो क्या क्लोज बॉडी से कभी भी कोई मैग्नेटिक फ्लक्स पास कर सकता है? ये अगले चैप्टर में अपन और अच्छे से पढ़ेंगे, अभी फड़फड़ाना नहीं है। कभी भी फ्लक्स पास नहीं कर सकता, क्योंकि जितनी लाइन आपने क्लोज बॉडी से बाहर निकाली तो अल्टीमेटली तो वो घूम के वापस ही अंदर आ जाएंगी। समझ गए? क्योंकि magnetic field line close loop बनाती है। यहां ऐसा थोड़ी होता कि पॉजिटिव चार्ज ने पैदा कर दिया, नेगेटिव चार्ज ने खत्म कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होता। यहां नेगेटिव नॉर्थ पोल से बाहर निकलती है, साउथ पोल से अंदर आ जाती है। जैसे मैंने यहां पर ऐसे रख दिया एन और एस, तो मैंने एन को अंदर रख दिया, तो एन से लाइन निकली, घूम के अंदर आ गई, साउथ में से ऐसे घुस के वापस लाइन अंदर आ गई, तो नेट फ्लक्स जीरो। तो यहां पर लोगों ने बोला, कि यार नहीं नहीं ये वाला लॉ नहीं बन सकता। तो एम्पियर ने पहले ये लॉ बनाने की कोशिश करी, ये लॉ उनका बन नहीं पाया। अब एम्पियर ने सोचा मुझे तो कुछ ना कुछ लॉ देना है, मुझे भी मैग्नेटिज्म में कुछ तो लॉ देना है, ठीक है। तो इन्होंने एक तीसरा लॉ बनाया, ठीक है, ये तीसरा लॉ बनाया। तीसरा लॉ जो इन्होंने बनाया, इन्होंने भैया कुछ ना कुछ तो करके करा। तो इन्होंने बोला कि चलो मैग्नेटिक, मैं मैग्नेटिक फील्ड के साथ एरिया नहीं लगा पा रहा, मैं मैग्नेटिक फील्ड के साथ लेंथ लगा देता हूं। तो इन्होंने क्या लिख दिया, इन्होंने लिख दिया बी डॉट डी एल। ध्यान से समझ रहे हो, इन्होंने एरिया तो लगा नहीं पाए, तो इन्होंने क्या लगा दिया, लेंथ लगा दिया। इन्होंने लिख दिया B dot D L closed integral, मतलब ये क्या था, एक पूरे एरिया का, पूरा पूरे सरफेस का क्लोज्ड इंटीग्रल था। तो यहां बी डॉट डी एल क्या आ गया, एक लूप का क्लोज्ड इंटीग्रल। ध्यान से समझ गए बेटा। तो इन्होंने क्या बोला, बी डॉट डी एल एक क्लोज्ड लूप, यहां पर क्या था क्लोज्ड एरिया, यहां था क्लोज्ड लूप, यहां था क्लोज्ड सरफेस, यहां था क्लोज्ड लूप। तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया इसमें ये वाली चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है। क्या आप बहुत अच्छे से समझ रहे हैं ये वाली चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है? It is it is it is B dot D L for a closed loop. बहुत अच्छे से समझ में आया, फॉर अ क्लोज्ड लूप। ये क्लोज्ड सरफेस था, ये क्लोज्ड लूप है। तो क्लोज्ड लूप के से कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास हो रही हैं, या उस तरह से कुछ कुछ इन्होंने ऐसा करने की कोशिश करी, वो किसके बराबर आ गया, वो इन्होंने लिख दिया म्यू नॉट। जैसे यहां पर क्यू not था तो इन्होंने यहां क्या कर दिया, क्यू not की जगह म्यू क्यू not की जगह इन्होंने लिख दिया यहाँ पे आई इनक्लोज्ड, यहाँ पर क्यू इनक्लोज था इन्होंने आई इनक्लोज लिख दिया, और वन अपॉन एप्सिलॉन not की जगह इन्होंने क्या लिख दिया, one upon mu naught, one upon epsilon naught को म्यू नॉट से रिप्लेस कर दिया। ये बन गया आपका एम्पियर्स लॉ। क्या हर प्राणी को एम्पियर्स लॉ क्लियर है? क्या हर प्राणी को एम्पियर्स लॉ क्लियर है? क्या ये क्लोज्ड बॉडीज के लिए है या फिर क्लोज्ड लूप के लिए है? जल्दी बताएं, एम्पियर्स लॉ क्लोज्ड बॉडीज के लिए है या क्लोज्ड लूप के लिए है? जल्दी बताइए, एम्पियर्स लॉ क्लोज्ड बॉडीज के लिए है या फिर क्लोज्ड लूप के लिए? कम ऑन गाइस प्लीज। ये क्लोज्ड लूप के लिए। हर प्राणी सॉर्टेड है एम्पियर लॉ के बारे में। चलो देखते हैं यहां पर। तो देखो बेटा, एम्पियर अंकल ने बोला कि जब भी एक जब भी एक कोई करंट कैरिंग वायर्स या फिर मल्टीपल करंट कैरिंग वायर्स इस तरह से रखे हुए हैं, जब भी कोई करंट कैरिंग वायर इस तरह से रखे हुए हैं, और जैसे यहां पर मल्टीपल वायर रखे हैं, जैसे one, I two, I three, यहां रखा है आई फोर, तो हमें अगर कभी इनके मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर कमेंट करना है तो हम बोलेंगे कि इसके अंदर आप क्या करो, एक अगल बगल एक एम्पीरियन लूप मान लो। जिन वायर्स की मैग्नेटिक फील्ड पे, जैसे एक दो तीन, तीन वायर की मैग्नेटिक फील्ड में मुझे कमेंट करना है, तो मैं इन तीनों वायर की मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या कर लूंगा, इनके अगल बगल एक एम्पीरियन लूप मान लूंगा। वहां पे गॉसियन सरफेस माना करते थे, यहां पर हम एम्पीरियन लूप मानेंगे। चार्ज के अगल बगल एक सरफेस मान लो, वो गॉसियन सरफेस होती थी, यहां पर वायर के अगल बगल एक लूप मान लो, एम्पीरियन लूप होगा। हर एक प्राणी सॉर्टेड है। अब बोला गया अब बोला गया इस लूप के एरिया से जितने भी वायर पास हो रहे हैं, इस लूप का जो एरिया है, ये लूप का एरिया होगा यहाँ पे, क्या आप समझ पा रहे हो? इस लूप का एरिया होगा। इस लूप के एरिया से ध्यान से समझना, ये चीज वापस आएगी। ई एम वेव्स नाम का एक चैप्टर है, उसमें चीज वापस आएगी, फिर से समझाऊंगा। ये एम्पियर की कहानी, इनके दुख खत्म नहीं हो रहे। इन्होंने पहले गॉस का लॉ यहां छापने की कोशिश करी, अनसक्सेसफुल हो गए, फिर इन्होंने अपना लॉ एक कुछ ना कुछ छाप करके कुछ ना कुछ करके बना दिया, लेकिन ये वाला लॉ भी इनका सक्सेसफुल नहीं होगा। मैक्सवेल आकर के वहां इन्हें पकड़ लेंगे। तो कुछ बच्चे नहीं होते जो एकदम, एक बच्चा तो होता है एकदम मस्त पूरी चीटिंग कर लेता है, एक बच्चा बेचारा चीटिंग करने की कोशिश करता है पकड़ा जाता है, दूसरी जगह फिर कोशिश करता है फिर पकड़ा जाता है, तीसरी जगह कोशिश करता है फिर पकड़ा जाता है। ऐसे करके ये बेचारे एम्पियर सर की कहानी है। यहां पर देखिए I one I two I three के अगल बगल इन्होंने बोला एक लूप मान लो, इस लूप के एरिया से जितना करंट पास हो रहा है, जो जो भी लोग लिखना चाहते हैं लिख लें, जो मैं बातें मैं बोल रहा हूं आप लिख सकते हैं। I one I two I three के अगल बगल आपने पहले स्टेप में एक एम्पीरियन लूप माना, इस एम्पीरियन लूप के एरिया से जितना भी करंट पास हो रहा है उसे हम करंट इनक्लोज बोलेंगे। इसके लिए हम लिखेंगे म्यू, इसके लिए हम लिखेंगे बी डॉट डी एल का closed integral is equals to mu naught into I enclosed. हर प्राणी सॉर्टेड है। अब ध्यान से देखना बेटा, इसके अंदर से हर प्राणी सॉर्टेड है, ध्यान से देखिएगा, इसके अंदर से डी एल हमने इधर मान लिया, ठीक है, हमने डी एल इधर मान लिया, मतलब हमने डी एल इधर माना है। ध्यान से समझ रहे हो, डी एल ऐसे माना है, डी एल का जो डायरेक्शन है वो हमने ऐसे माना है, ऐसे, ओके, ऐसे माना है तो ऊपर वाला पॉजिटिव होगा, नीचे वाला नेगेटिव होगा। ध्यान से देखना, डी एल का डायरेक्शन आपने ऐसे मान लिया, तो अब जो भी करंट ऊपर जा रहा है वो पॉजिटिव है और जो भी करंट नीचे जा रहा है वो नेगेटिव है। जो ऊपर जा रहा है वो पॉजिटिव है, जो नीचे जा रहा है वो नेगेटिव है। तो अब आपने डी एल का डायरेक्शन मान लिया, ओके ओके ओके, जो करंट ऊपर जा रहा है वो पॉजिटिव। हर एक प्राणी ये बात को समझे, आपने डी एल का डायरेक्शन माना, जो करंट ऊपर जा रहा है वो पॉजिटिव, जो करंट नीचे आ रहा है वो नेगेटिव। ये चीज को आप लिख लें, समझ लें, इसका और कोई यूज नहीं, सिर्फ डायरेक्शन निकाल लें। पहला स्टेप क्लियर। दूसरे स्टेप में अपन देखेंगे आई इनक्लोज्ड क्या है। तो बेटा आई इनक्लोज को देखो जरा ध्यान से, आई इनक्लोज को देखेंगे जरा ध्यान से। यहां पर यहां पर आई इनक्लोज कौन कौन सा होगा, I one, I two, I three. I one और I three ऊपर जा रहे हैं तो हम लिखेंगे I one को पॉजिटिव प्लस I three को पॉजिटिव, फिर आई टू जो है वो नीचे जा रहा है, तो डी एल का डायरेक्शन ऐसे माना है, तो I one और आई टू जो ऊपर जा रहे हैं वो पॉजिटिव है, जो नीचे आ रहा है वो नेगेटिव है, तो हम लिख देंगे माइनस आई टू। हर प्राणी sorted, please tell me every single one of you super duper sorted. तो दो ऊपर जा रहे थे वो पॉजिटिव है, एक नीचे जा रहा है वो नेगेटिव है, क्योंकि हमने डायरेक्शन ऐसे मान लिया, कोई परेशानी नहीं। अब अगली चीज, क्या आई फोर को नहीं लेंगे? जल्दी बताओ, आई फोर को नहीं लेंगे? नहीं लेंगे। तो यहां पे current enclose I one, I three और आई टू की वजह से होगा, लेकिन जो मैग्नेटिक फील्ड है, magnetic field will be due to इस पॉइंट पर, इस जगह पर अपन मैग्नेटिक फील्ड भी मानेंगे। तो हमने माना मैग्नेटिक फील्ड कुछ इस तरह से ऐसे आएगी, हमने मान लिया यहाँ पे कुछ मैग्नेटिक फील्ड आएगी, और सपोज वो मैग्नेटिक फील्ड कुछ आ रही है यहाँ पर बी, क्योंकि यही तो बी लिए, बी डॉट डी एल में डी एल मान लिया और बी ले लिया वहां पे। तो ये जो बी आ रहा है यहाँ पर, इस डी एल के आसपास जो बी आ रहा है, ये बी किसकी वजह से आएगा? तो B will be due to, जरा ध्यान से, B will be due to, सारी चीजें लिखते जाना बेटा, नोट्स आप लोगों के बहुत अच्छे बनने चाहिए। B will be due to, B will be due to I one, I two, I three and I four. तो बी आपका सबकी वजह से होगा, ये जो बी आपका है। तो बेटा जब भी आप बी डॉट डी एल लिखोगे तो आपने सबसे पहले यहां डी एल लिया, माना, बहुत बढ़िया, आपने डी एल मान लिया। फिर आपने यहां पर बी माना, तो बी आपने मान लिया, सपोज इस तरफ आ रहा है, let suppose B इस तरफ आ रहा है, बी आ रहा है, तो बी डॉट डी एल आपने लिखा। ओके, क्लोज्ड इंटीग्रल पे आपने mu naught into I enclose लिखा, तो आई इनक्लोज में आप कौन कौन लेंगे, जो इस लूप के अंदर है, जो इस लूप के एरिया से पास कर रहा है। ओके, तो I enclose only those, only current that pass that that passes from loops area. हर प्राणी समझ गया, only current that passes from loops area, तो एरिया से जो पास कर रहा है उसे हमने आई इनक्लोज में लिखा। B will be due to, तो पर यहां मैग्नेटिक फील्ड है, वो कैसे लोगे? तो मैग्नेटिक फील्ड तो बेटा सबकी वजह से आएगी, आप इसकी मैग्नेटिक इसको हटा थोड़ी सकते, अगर ये प्रेजेंट है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड यहां से हटा नहीं सकते, मैग्नेटिक फील्ड सबकी वजह से आएगी। हर प्राणी ये एम्पियर एम्पियर लॉ के ऊपर सॉर्टेड है। चीकू भैया आप इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा? बेटा इसके ऊपर ये लॉ की बातों पे ही क्वेश्चन आएगा। आपसे बोलेंगे आई इनक्लोज बता दो, आपसे स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन पूछ लेंगे बी किस किस की वजह से आएगी, तो आप बोलोगे बी चारों की वजह से आएगी। आप बोलोगे आई इनक्लोज में कौन कौन लेंगे, तो आप बोलोगे ये तीन लेंगे, वो चौथे वाले को नहीं लेंगे। आपसे पूछ लेंगे बेटा ये लूप है, आपसे पूछ लेंगे बेटा यहां पर अगर ये लूप है, ये लूप है, तो ये लूप लूप या स्फीयर है, सरफेस है, एरिया है, क्या है, तो आपको पता होना चाहिए यहां पर लूप है। Everyone super duper sorted. सिर्फ ये बेसिक बेसिक चीजें जो एम्पियर लॉ की है इसका आपको पता होना चाहिए। इसका यूज क्या है चीकू भैया? इसका यूज ये है कि इसका यूज करके, एम्पीरियल लॉ का यूज करके हम पढ़ते हैं एप्लीकेशन ऑफ, हम पढ़ते हैं एप्लीकेशन ऑफ एम्पीरियल्स एम्पियर ये Ampere's law, application of Ampere's law. अब एम्पियर्स लॉ के एप्लीकेशन क्या होते हैं, इससे हम निकालते हैं मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्मूले। मतलब ये भी क्या यूज आता है, जैसे गॉस लॉ से अपन मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्मूले निकाला करते, इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्मूले निकाला करते थे, वैसे ही एम्पियर लॉ से हम क्या करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन वायर का फॉर्मूला निकाल लेते हैं। इसी को यूज करके हम सर्कुलर का फॉर्मूला निकालने की कोशिश करते हैं, इसी को यूज करके हम सोलेनॉइड का फॉर्मूला निकालने की कोशिश करते हैं, इसी से अपन मैग्नेटिक फील्ड निकालने की कोशिश करते हैं, किसकी, एक टोरॉइड की। ओके, तो वो डेरिवेशंस मैं आप लोगों को नहीं करा रहा हूं, उतने ज्यादा आपके लिए खास नहीं है, लेकिन मैं आपको इन सभी के फॉर्मूले याद करवा दूंगा। ओके गाइस, ये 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 आपको इन सभी के फॉर्मूले याद होने चाहिए। हर प्राणी सॉर्टेड। चले आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के हम कुछ चीजों पे ध्यान देने की कोशिश करेंगे। अब मैं आपको यहां पर से बताऊंगा कि कैसे, अब आपको क्या करना है, ध्यान से सुन लो।
अभी अब पूरा जो भी माहौल चलेगा, इन सभी माहौल में मैं आपको बताऊंगा ऑल एलिमेंट्स, हर एलिमेंट का फॉर्मूला, हर जो भी करंट कैरिंग एलिमेंट है, all current carrying element, all current carrying element, हर करंट कैरिंग एलिमेंट का मैं तुम्हें क्या बताऊंगा, फॉर्मूला बताऊंगा। ठीक है, तो यहां पर कौन कौन से होंगे? सबसे पहले सर्कुलर करंट कैरिंग एलिमेंट होंगे पहले, तो सर्कल के अलग अलग वेरिएशन वो वाले। दूसरा वाला आपके पास, दूसरे नंबर पे आपके पास कौन होगा करंट कैरिंग एलिमेंट में? तो दूसरा जो करंट कैरिंग एलिमेंट आपके पास होगा वो करंट कैरिंग एलिमेंट दूसरा वाला कौन सा होगा? दूसरा होगा आपके पास सिंपल सी चीज स्ट्रेट लाइन। ठीक है, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट वायर। तीसरा करंट कैरिंग एलिमेंट आपके पास कौन सा होगा? तीसरा आपके पास होगा सिलेंडर। इस तरह से थिक वायर आ गया आपके पास। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, thick wire is very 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 important. एक ही तरह का क्वेश्चन आता है, चार बार कम से कम neet में पूछ रखा है पिछले पांच साल में, चार बार neet में पूछ रखा है पिछले पांच से छह साल, मान लो पांच से छह साल में चार बार ये पूछ रखा है सेम चीज। इसी सवाल को घुमा घुमा के मैंने पीवाईक्यू में डाल के लाया, झूठ नहीं बोल रहा हूं। इसके बाद देखो फोर्थ वाला, इसके बाद देखो ये चीज हो गई। इसके बाद फोर्थ वाला कौन सा होगा? सोलेनॉइड। सोलेनॉइड को भी अपन याद कर लेंगे, सोलेनॉइड में किस तरह से होता है फॉर्मूला भी मैं याद करा दूंगा एक ही बार में। इसके बाद फिफ्थ वाला अपन पढ़ेंगे टोरॉइड। ठीक है, टोरॉइड में किस तरह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, यही सारी चीजें याद करने वाले हैं। हर एक चीज का शिद्दत से हमें आंसर याद हो जाना चाहिए। ओके, डायरेक्शन मैंने आपको सिलेंडर के सर्कुलर के निकालना सिखा दी, स्ट्रेट वायर की भी मैंने आपको डायरेक्शन निकालना सिखा दी है। सिलेंडर क्या है, थिक वायर है, तो इसकी डायरेक्शन आपको वायर के जैसे ही निकल जाएगी। सोलेनॉइड और टोरॉइड की डायरेक्शन मैं आपको साथ ही साथ बता दूंगा। ठीक, हर एक प्राणी सॉर्टेड। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास क्या है, सर्कुलर वायर। सर्कुलर वायर चीकू भाई ये क्या बना दिया आपने? बेटा ये मैंने वायर का बंडल बनाया। आपने कभी वायर का बंडल देखा है जीवन में? वो घर पे वायर का बंडल आते हैं या फिर जियो वाले आते हैं, कोई भी वायर वाले आते हैं, तो ऐसे वायर का बंडल ऐसे खरीद के, ऐसे खरीद के नहीं, ऐसे टांग के ऐसे घूमते हैं वायर का बंडल। ये वो वायर का बंडल है। ओके, तो वायर का बंडल में एक वायर होता है तो सिंपल ऐसे दिखता है, लेकिन बार बार बहुत सारे वायर यहां पर लगे हुए हैं तो हम इसे बोलते हैं लूप। ठीक है, इसके अंदर क्या है, बहुत सारे लूप्स हैं, मतलब हम इसे बोल देंगे कितने लूप्स हैं, तो एन लूप्स हैं। किसी ने बोला इसके अंदर हजार लूप हैं, किसी ने बोला इसके अंदर दस हजार लूप है, तो जितने भी बार वो रिपीट हो गया है उसे बोला जाता है लूप। क्या आपको लूप का फीलिंग, भाव समझ में आ गया? आपने जीवन में लूप देख रखे हैं? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। आपने अगर कभी वायर को काट के देखा हो, जैसे मैं अगर इस वायर को काट दूं, मैं आपके आंखों के सामने अगर इस वायर को काट दूं, तो इस वायर के अंदर से एक वायर निकलता है, बहुत छोटे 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 मल्टीपल वायर निकलते हैं। जैसे अगर आपने वायर को ऐसे छील दिया तो आप बताइए उस वायर के अंदर भी एक वायर होता है, मल्टीपल बहुत सारे छोटे छोटे वायर होते हैं। बताओ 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 बताओ। एक वायर को छील देते हैं तो उसके अंदर से मल्टीपल छोटे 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 ऐसे कॉपर के वायर निकल रहे होते हैं। हर एक प्राणी को पता है कि नहीं पता बेटा? अच्छा मैं तुम्हें वायर लाके दिखा दूं क्या? नहीं पता है तो पता होगा यार, तुम बोलो, नहीं तो मैं वायर लाके दिखा दूंगा, पड़ा है मेरे पास बाहर।
ठीक है, पता है, चलो पता है पता है, वायर लाने की जरूरत नहीं है, वायर लेके आ जाओ यार, टाइम वेस्ट मत करो। चलो यहाँ पे देखो बेटा, यहां पर देखें बेटा, यहां पर देखो तो इसके अंदर लूप है, मल्टीपल लूप। तो अगर मैंने एक वायर भी वो लगा दिया तो इसके अंदर एक कॉपर वायर घूम रहा है, बहुत सारे कॉपर वायर घूम रहे हैं। एक सिंपल सा एक वायर को, जैसे मेरे पास एक वायर है, इसका मैंने एक लूप बना दिया, तो आप बताओ इसके अंदर एक ही वायर है या बहुत सारे कॉपर वायर इसके अंदर जुड़े हुए हैं वो आपस में घूम रहे हैं? बहुत सारे कॉपर वायर, बहुत सारे कॉपर वायर घूम रहे हैं साथ, एक कॉपर वायर नहीं, बहुत सारे कॉपर वायर इसके अंदर ऐसे घूम रहे होते हैं, मल्टीपल वायर घूम रहे होते हैं। हर एक प्राणी सॉर्टेड भैया। चले आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास यहां पर बोला गया कि एक लूप की वजह से, एक लूप की वजह से इस पॉइंट पर ध्यान से देख लो, एक लूप है, इसका रेडियस कितना है, इस रेडियस इसका आर है, इससे एक्स डिस्टेंस पर, इससे एक्स डिस्टेंस पर, इससे एक्स डिस्टेंस पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पी पर कितनी मैग्नेटिक फील्ड होगी। ठीक, आपको याद क्या रखना है, आपको सबसे पहले तो याद रखना है mu naught upon four pi. ये चीज आपको हमेशा याद रखते हुए चलना है। क्या याद रखोगे? Mu naught upon four pi. इस वायर के अंदर करंट बह रहा है, ओके। अच्छा एक बात बताओ, करंट ऐसे बह रहा है तो यहां पर फील्ड इधर होगी, इधर होगी, किधर होगी? फील्ड का डायरेक्शन बताओ, फील्ड का डायरेक्शन बताएं। ए, बी और सी और क्रॉस डी, जल्दी बताएं किधर होगी फील्ड। हर प्राणी, ये इसके अंदर करंट ऐसे बह रहा है, ये ये इधर बाहर करंट ऐसे आ रहा है, फिर अंदर जा रहा है, फिर बाहर करंट आ रहा है, ये आई। जल्दी बताएं किधर होगी? A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D. Chiku भैया इसके अंदर फील्ड का डायरेक्शन होगा ये, यहां पर फील्ड होगी इस तरह से बी। हर प्राणी सॉर्टेड है, क्योंकि चीकू भैया ऐसे है तो इधर होगी फील्ड। ओके, लूप है तो लूप करना पड़ेगा, स्ट्रेट तो स्ट्रेट रखना पड़ेगा। हमें सब कुछ याद है, mu naught upon four pi. अब लिखेंगे, देखा जाए आई अपॉन, ध्यान से देखना आई, यहां तक हमारे पास कोई दिक्कत नहीं, आई तक हमने बहुत अच्छे से लिख लिया। अब आई के बाद हमारे पास थोड़ी सी दिक्कत है, तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, ध्यान से देखिएगा, आई के अपॉन में हम लिखेंगे हाइपोटेनस का क्यूब। Are आना था पर आर नहीं आ रहा, यहां पर क्या आ रहा है, हाइपोटेनस का क्यूब, या फिर मैं ऐसे आर लिख देता हूं, चलो यहां पर लिख दिया हाइपोटेनस और इधर लिख दिया हाइपोटेनस का स्क्वायर। आई बाय are की जगह पर ने लिख दिया हाइपोटेनस, इधर लिख दिया हाइपोटेनस का स्क्वायर। अब इसके ऊपर क्या आएगा, क्योंकि यहाँ स्क्वायर है तो यहाँ भी स्क्वायर आना चाहिए, यहाँ पर डिस्टेंस का स्क्वायर है, mu naught upon four pi I by h आ गया, ओके, मतलब एक लेंथ का आ गया, आर की जगह एच आ गया, हाइपोटेनस आ गया। हाइपोटेनस क्या होगी, ये वाली साइड होगी, ये आर है ये एक्स है, तो हाइपोटेनस कितनी होगी, under root under root x square plus r square, ये किसके बराबर होगी, एच के बराबर। हर प्राणी सॉर्टेड है। Hypotenuse x square plus h, x square plus h square, ये हाइपोटेनस कितनी हो जाएगी, एच हाइपोटेनस के बराबर होगी। हाइपोटेनस का स्क्वायर यहाँ गया हाइपोटेनस। अब एच के स्क्वायर ऊपर कुछ आना चाहिए, तो ऊपर क्या आता है, ऊपर ध्यान से देखो बेटा, ऊपर क्या आता है, इसका एरिया आता है। यहां ऊपर क्या आता है, ऊपर आता है इसका एरिया कितना, Double area, double pi r square का double double area, two times of area आता है ऊपर। फॉर्मूला गंदा है पर याद ऐसे ही रखना पड़ेगा आपको। यहां पर देखिए बेटा mu naught upon four pi, ऊपर क्या आ गया, एक लूप की वजह से बता रहा हूं, ऊपर यहां पर क्या आ गया आपके पास, पाई आर स्क्वायर, इसका डबल एरिया, इस पूरे लूप का डबल एरिया, आगे का भी पीछे का भी, दोनों तरफ का इसका डबल एरिया ले लिया आपने, two times the area of loop. Sorted, नीचे आ गया हाइपोटेनस का स्क्वायर। हर प्राणी सॉर्टेड है। चलें यहां पर देखते हैं बेटा, मैं आपको चीजें समझाने की कोशिश करता हूं। फिर से अपन इस लूप का फॉर्मूले को एक बार देखते हैं, फॉर्मूला क्या आया है। फॉर्मूला देखिए, फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है बहुत ही सिंपल सा, B is equal to not, बहुत ही सिंपल सा, झूठ मत बोलो, mu naught upon four pi, यहां पर आई बाय are की जगह क्या है, आई बाय एच, कोई दिक्कत नहीं, ये पहली बात हमारे पास हर क्वेश्चन में कॉमन है। इसको किसी चीज से मल्टीप्लाई करते हैं हर बार, mu naught upon four pi I by H को किसी चीज से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहां किस चीज से मल्टीप्लाई करेंगे चीकू भैया, यहां मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान से देखना, यहां मल्टीप्लाई करेंगे इसके टू टाइम्स एरिया से, two times pi r square इसका एरिया, इससे मल्टीप्लाई करेंगे। और किससे मल्टीप्लाई करेंगे चीकू भैया, अपॉन ऊपर एरिया है मतलब आर का स्क्वायर है, तो नीचे भी कुछ स्क्वायर में आना चाहिए, तो वो क्या होगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर। हर प्राणी सॉर्टेड है बेटा। अभी बताओ, थोड़ा थोड़ा फॉर्मूले को याद करने में, रिमेंबर करने में अभी आसान हो गया, ओके है ठीक है भैया। अब इसको थोड़ा सा अपन सॉर्ट करके लिख देंगे, थोड़ा सा अपन इसको सही तरह से लिख देंगे, तो ये चीज कितनी हो जाएगी, ध्यान से देखना, ये चीज कितनी हो जाएगी, ये चीज हो जाएगी mu naught upon four pi I upon I into two pi r square, two pi r square upon hypotenuse का क्यूब। अब हाइपोटेनस ये है, इसका क्यूब कर देंगे, हाइपोटेनस ये है, इसका क्यूब कर देंगे, तो आप देखें जरा ध्यान से, आ जाएगा mu naught upon four pi I into two pi r square multiplied with hypotenuse का क्यूब। हाइपोटेनस कितनी हो जाएगी भैया, r square plus x square की पावर थ्री बाई टू, क्योंकि हाइपोटेनस कितनी थी, जल्दी बताओ, हाइपोटेनस कितनी थी, under root r square plus x square थी, मतलब r square plus x square की पावर वन बाई टू। आपने इसका क्यूब कर दिया तो यहाँ थ्री बाई टू आ गया, आपने इसका क्यूब कर दिया तो यहां पर क्या आ गया, थ्री बाई टू आ गया। हर प्राणी समझ ले, mu naught upon four pi I into two pi r square r square plus x square की power three by two, every single one of you. Okay, तो ये बेटा हाइपोटेनस का जो क्यूब आया उसको ऐसे लिखा है, हाइपोटेनस का जो क्यूब आया उसको ऐसे लिखा है। यप, ये धीरे धीरे जब मैं आपको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कराऊंगा तो फॉर्मूला आपका याद हो जाएगा। ठीक, अब बताओ बेटा, अगर हमसे पूछ लिया अगर हमसे पूछ लिया कि यहां पर एक करंट कैरिंग वायर है और इसका आर्क है, तो ध्यान से देखो हमारे पास ऐसे करंट कैरिंग वायर है, इसमें इस तरह से करंट है, इसकी रेडियस जो है इस तरह से आर है, इसका एंगल थीटा है, तो अब इसके यहां यहां सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड किधर होगी, डायरेक्शन बताओ पहले तो आप इस पॉइंट पर डायरेक्शन बताओ किधर होगी, अंदर होगी बाहर होगी। हर एक प्राणी डायरेक्शन बताएगा, अंदर होगी बाहर होगी, ये सारे क्वेश्चंस ही हैं। ओके, जरा ध्यान से देखना किधर है, अंदर है बाहर है, डायरेक्शन किधर है, अंदर की तरफ। यहां फील्ड किधर आएगी चीकू भैया, अंदर की तरफ। फील्ड का फॉर्मूला क्या होगा, फील्ड का जब भी चीकू भैया फॉर्मूला निकालते हैं तो हमेशा हम mu naught upon four pi आई अपॉन इसका रेडियस are है तो आर, ये चीज तो लिखते ही है, ये चीज तो हम लिखते ही हैं। इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे इस केस में? Mu naught upon four pi I by R को किससे मल्टीप्लाई करेंगे चीकू भैया? थीटा से। ओ हो हो, यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करा? थीटा से, क्योंकि यहाँ पे इसका एंगल कितना है? थीटा। तो mu naught upon four pi I by R को किससे मल्टीप्लाई कर दिया? थीटा से। चलो इस वाले का बताओ, यहां पर एक सेमी सर्कुलर वायर है, एक सेमी सर्कुलर वायर है, सेमी सर्कुलर वायर के अंदर करंट बह रहा है, इसकी जो रेडियस है, रेडियस कितनी है? आर है। आपसे पूछ लिया सेंटर ओ पर यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ, तो इसमें पूछा गया यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ। आप बताओ बेटा कितना सेमी सर्कुलर वायर है, सेंटर पर है, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ। तो आप बताओ डायरेक्शन बताओ सबसे पहले, इसकी डायरेक्शन किधर होगी? अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, तेजी से बताओ बेटा, डायरेक्शन अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर होगी चीकू भैया डायरेक्शन। इसकी डायरेक्शन चीकू भैया किधर होगी? अंदर की तरफ। डायरेक्शन चीकू भैया किधर होगी? अंदर की तरफ। तो ओ पॉइंट पर जो डायरेक्शन है वो किधर आ रही है? इनसाइड आ रही है। और मैग्नेटिक फील्ड कितनी आएगी? तो चीकू भैया मैग्नेटिक फील्ड के लिए तो सबसे पहले mu naught upon four pi I by R लिख ही देते हैं, हाँ या ना? अब mu naught upon four pi I by R मैंने लिख दिया, आई बाय are मैंने लिख दिया, तो इसे किससे मल्टीप्लाई करूंगा यहाँ की डायरेक्शन के लिए, इसे किससे मल्टीप्लाई करूंगा यहाँ की डायरेक्शन के लिए? तो आप इसका एंगल कितना है? पाई, तो इसका थीटा बेटा थीटा से मल्टीप्लाई कर रहे थे, यहां पर इसका थीटा कितना है? एक सौ अस्सी डिग्री, मतलब पाई, तो हम इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे? पाई से। समझ गया बेटा? तो पाई से ये वाला पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइनल आपका आंसर आएगा mu naught upon four I by R. लेकिन आपको क्या याद रखना है, mu naught upon four pi I by R को आपने पाई से मल्टीप्लाई करा। यहां पर क्या है बेटा, यहां पर हमारे पास थ्री फोर्थ वायर है। ध्यान से देखिए हमारे पास कैसा वायर है, थ्री फोर्थ वायर है। इस वायर की रेडियस कितनी है? आर है। हर प्राणी सॉर्टेड है। यहां पर इस तरह से करंट बह रहा है। चलो डायरेक्शन बताओ, डायरेक्शन आउटवर्ड है या इनवर्ड है? डायरेक्शन आउटवर्ड है या इनवर्ड है? ध्यान से देखें, डायरेक्शन किधर आ गई? आउटवर्ड। तो ये वाला जो पॉइंट ओ है, इस पॉइंट ओ की डायरेक्शन किधर आ गई है? जल्दी से बताएं, इस पॉइंट ओ की डायरेक्शन कैसी आ गई है? आउटवर्ड आ गई है। पॉइंट ओ पर डायरेक्शन कैसी आई है जनता? पॉइंट ओ पर डायरेक्शन कैसी आई है जनता? पॉइंट ओ पर डायरेक्शन कैसी आई है जनता? आउटवर्ड आ गई। आउटवर्ड के लिए अब आप, आप, आप फॉर्मूला कैसे याद रखेंगे? क्योंकि फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, mu naught upon four pi होता है, आई बाय are तो होता ही है चीकू भैया, बहुत कोई दिक्कत वाले परेशानी वाली बात नहीं है, लेकिन इसे किसी से मल्टीप्लाई करना होगा तो इसका एंगल कितना है? तो इसका एंगल देखेंगे बेटा थ्री पाई बाय टू है, ninety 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 two seventy है ना ये, तो इसका एंगल कितना होगा? थ्री पाई बाय टू। बेटा समझ रहे हो, डेढ़ है ना, डेढ़, ये डेढ़ सर कितना है बेटा, पाई का डेढ़ टाइम्स है, वन पॉइंट फाइव टाइम्स है, तो ये कितना हो गया बेटा नाइनटी नाइनटी नाइनटी, तीन पिज्जा, तीन स्लाइस है नाइनटी नाइनटी डिग्री के, तो ये कितना हो गया टू सेवेंटी, टू सेवेंटी को बोलेंगे pi by two into three, ninety into three, pi by two into three, तो हम बोलेंगे बेटा ये कितना है थ्री पाई बाय टू। तो mu naught upon four pi I by R three pi by two. हर एक एक, एक प्राणी को बात समझ में आनी चाहिए, पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आंसर आएगा mu naught upon eight into three I by R. ये आ गई magnetic field. Please tell me everyone, are you guys getting it? Yes और नो? Yes I suppose. चले आगे बढ़ते हैं। हर एक प्राणी को सॉर्टेड, हर एक प्राणी को यहां तक सब कुछ सॉर्टेड। चलो यहां पर हमने क्या देखा, हमने देखा कि भैया तीन तरह के आर्क होते हैं। अगर सिंपल सा आर्क है, अगर नब्बे डिग्री का आर्क है, एक सौ अस्सी का आर्क है, और थ्री फोर्थ का आर्क। अच्छा, अगर एक कंप्लीट आर्क है तो ये पूरा ऐसा थ्री फोर्थ का आर्क, और अगर एक कंप्लीट आर्क है तो ठीक, यहां पर देखिए कंप्लीट आर्क है, अगर यहां पर एक सिक्सटी डिग्री वाला आर्क है तो तो आपको देखना है बेटा, ये वाला अगर एक थीटा डिग्री का है, ध्यान से देखिए ये कितना है, थीटा डिग्री का है। ये वाला कितने का है, नाइंटी डिग्री का, मतलब पाई बाय टू का है। ये वाला कितने का है, ये वन एटी डिग्री का है, मतलब ये पाई का। ये वाला कितने का है, ये वाला थ्री टू सेवेंटी डिग्री का, मतलब थ्री पाई बाय टू का है। ये वाला जो पूरा घूम गया है ये पूरा कितने का है, टू पाई का है। ये जो सिक्सटी घुमा है कितना है, पाई बाय सिक्स का है। तो आपको सिंपल सी चीज याद रखनी है, आपकी मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकलेगी, आपको याद रखना है mu naught upon four pi I by R. R क्या है, सबकी रेडियस है। आई क्या है, सबका करंट है। डायरेक्शन आपको निकालते आती है बेटा। आई क्या है, सबके अंदर का करंट है, हर एक प्राणी के अंदर का करंट क्या है, आई है। ओके, are क्या है, सबकी रेडियस are है। तो mu naught upon four pi I by R. अब देखें आपको इस चीज को मल्टीप्लाई करना है, तो इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, multiplied with theta, multiplied with pi by two. अगर आपने इसको पाई बाय टू से मल्टीप्लाई करा तो इसका आ जाएगा, मल्टीप्लाइड विद पाई तो इसका आ जाएगा, मल्टीप्लाइड विद बेटा थ्री पाई बाय टू तो इसका आ जाएगा, multiplied with six pi by six तो इसका आ जाएगा, और मल्टीप्लाइड विद टू पाई। क्या प्राणियों समझ आ रहा है? क्या प्राणियों समझ आ रहा है? क्या प्राणियों फील आ रही है? क्या प्राणियों ऐसा लग रहा है कि सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे चीकू भैया? ओके है, झूठ नहीं बोल रहा था ना मैं लेक्चर के शुरू में। एक और चीज याद दिलाता हूं, देखो mu naught upon four pi I by R, अगर इस पूरी चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, ध्यान से देखना, इस पूरी चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया I D L, ध्यान से देखना, इस पूरी की पूरी चीज को मैंने मल्टीप्लाई करा, इसे मल्टीप्लाई करा मैंने, इसे मल्टीप्लाई करा मैंने डी एल क्रॉस are, मतलब length into length upon length के स्क्वायर से, मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा बायोट सेवर्ट लॉ। इस चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया D L cross R upon R square से, मतलब length into length upon length के स्क्वायर से, तो मुझे मिल जाएगा बायोट सेवर्ट लॉ। अगर यही सेम चीज को यही सेम चीज को आर की जगह एच डाल दिया, मैंने आर की जगह एच डाल दिया, तो मैं क्या करूंगा, इस सेम चीज को आर की जगह एच डाल दूंगा, आर को रिप्लेस करूंगा एच से, और मैं यहां पर इसे मल्टीप्लाई कर दूंगा two times of area upon hypotenuse के स्क्वायर से, तो मुझे क्या मिल जाएगा, रिंग मिल जाएगी। रिंग का फॉर्मूला क्या था, mu naught upon four pi I by R की जगह मैंने डाल दिया एच, इसे मल्टीप्लाई करेंगे two times the area of ring, area of ring कितना था, pi R square upon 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 hypotenuse का स्क्वायर।
Please tell me guys, please tell me, please tell me, every single one of you. सब लोगों ने लिख लिया भैया? ओके है, ठीक है, ठीक है। चले अब यहां मुझे एक बात बताओ, अगर एक करंट कैरिंग लूप है जो अपन ने पिछले यहां पे पढ़ा था, ये वाला ये वाला जो पूरा तीन सौ साठ डिग्री है, इसके सेंटर पे कितना होगा? इसके सेंटर पे कितना होगा? करंट कैरिंग लूप है, पूरा तीन सौ साठ डिग्री है, यहां पर करंट बह रहा है, इसके सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? जल्दी से बताओ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। आप लिखेंगे mu naught upon four pi Chiku भैया, हम लिखेंगे आई बाय are लिख देंगे, और क्योंकि ये तीन सौ साठ डिग्री है तो टू पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू पाई से फोर पाई कट जाएगा टू, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा जल्दी बताओ। तो हमारा आंसर आ जाएगा magnetic field at point O will be equals to mu naught upon two I by. प्राणी, हर प्राणी सॉर्टेड है। ये जीरो चिल्ला रहे, कुछ पापी जीरो चिल्ला, अरे यार कैसे पापी हो तुम, यहां निकालना सिखाया मैंने, इसकी डायरेक्शन भी आएगी, देखो अंदर की तरफ आएगी, कैसे लोग हो यार। बेटा मेरा सादर नमन है आप सभी लोगों को। सुनो बेटा, अगर इसमें किसी में भी बोला गया कि इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एन है, कुछ लोग फड़फड़ा रहे हैं, तो बेटा देखो इसमें किसी में भी बोल दिया कि इसके नंबर ऑफ टर्न्स एन है, तो आपका जो भी आंसर आ रहा है उसको एन से मल्टीप्लाई। इसमें बोल दिया इसके नंबर ऑफ टर्न्स है, जो भी आंसर आ रहा है उसको एन से मल्टीप्लाई कर दो। आपसे बोल दिया इसके नंबर ऑफ टर्न्स एन है, तो जो भी आंसर आ रहा है उसको एन से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, यहां पर एक कितने हैं, ये मैंने एक लूप का लिखा है। अगर बोला यहां पर एन टर्न्स है तो आप किससे मल्टीप्लाई कर दो, एन से मल्टीप्लाई कर दो। अगर इसमें बोला होता एन लूप्स हैं, एन लूप्स हैं, तो मैं क्या लिख दूंगा, B will be equals to B naught into N, तो आ जाएगा N into mu naught by two into I by R, इस तरह से। अगर बोला गया एन टर्न्स है तो आप क्या कर दोगे, एन से मल्टीप्लाई कर दोगे। किसी को इस चीज में तो आंसू नहीं आ रहे, चीकू भाई एन से मल्टीप्लाई क्यों कर दिया, मेरे को तो बड़ा दर्द हो रहा है जीवन में, नहीं आने चाहिए। चलो एक बार बहुत तेजी से, बहुत तेजी से सभी प्राणी बहुत तेजी से एक बार जोश दिखा दे। कुछ ही फॉर्मूले और हैं, बस वो कुछ ही फॉर्मूले मैं आपको और याद कराने वाला हूं, खत्म हो गया है बस। जल्दी तेजी से जोश दिखा दे चीकू भैया, सब कुछ सॉर्टेड है अभी तक का, पूरा की पूरा चैप्टर, पूरा की पूरा चैप्टर सॉर्टेड हो चुका है। तानिया बच्चे क्या हुआ है, जरा आग वाग लगा दी जाए। बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन, बहुत ही मस्त। चलो शुरू करते बेटा आगे। यहां पर देखो ये वाले का हम देखेंगे, इसमें देखिए अंदर एक लूप है, बाहर एक लूप, ठीक है, हर प्राणी को दिख रहा है, अंदर एक लूप है, बाहर एक लूप है, तो यहाँ दो लूप है, एक अंदर वाला एक बाहर वाला। ध्यान से देखिएगा, एक अंदर वाला लूप है ये वाला और एक बाहर वाला लूप। ओके, तो अंदर वाला जो लूप है इसका रेडियस है आर वन, बाहर वाला जो लूप है इसका रेडियस है are to, कोई दिक्कत नहीं। अब अंदर वाला जो लूप का करंट है वो इस दिशा में बह रहा है और बाहर वाले लूप का करंट इस दिशा में बह रहा है। ओके, सबको समझ में आया अंदर वाले लूप का करंट किस दिशा में है?
इस दिशा में। हर प्राणी सॉर्टेड, अंदर वाले का इस दिशा में है, बाहर वाले का इस दिशा में। सबको समझ में आया? इसका ऐसे बह रहा है, अंदर वाले का इधर बह रहा है। अब आपको बताना है, अब आपको बताना है क्या दोनों की मैग्नेटिक फील्ड अलग अलग होगी? चलो बताओ, क्या दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे? आपको बताना है यस और नो। क्या दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे, यस और नो? आपका बेसिक क्लियर कर रहा हूं मैं यहां पर। क्या दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे? यस और नो, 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 यस और no. Come on everyone, every single one of you should be responding on this. क्या दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे चीकू भैया? हाँ, दोनों के दोनों, ये भी बाहर वाला भी और अंदर वाला भी, क्या दोनों के दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे? हाँ चीकू भैया, हाँ, दोनों के दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाने वाले हैं चीकू भैया, दोनों के दोनों सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाने वाले हैं, यस। अच्छा, किसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, अंदर वाले की या बड़े वाले की? किसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी? अगर सपोज दोनों में करंट सेम है, अगर दोनों में करंट सेम है तो किसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, बाहर वाले की या अंदर वाले की? किसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, बाहर वाले की, टू वाले की या वन वाले की? बाहर वाला टू है, अंदर वाला वन है। किसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, टू वाले की या वन वाले की? टू वाले की या वन वाले की, या दोनों की सेम होगी? तो आप बताइए मैग्नेटिक फील्ड किसकी ज्यादा होगी? If I one is equals to I two, ध्यान से देखना, मैं क्वेश्चन फ्रेम कर देता हूं यहां पर, सिंपल सा सवाल है, क्वेश्चन है, ए टी एम सवाल है। If I one is equals to I two, ठीक, इसमें I one है, इसमें आई टू है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आर वन है, ये are to. आपको बताना है बाहर वाला टू है, तो which one will have, which one will have more more magnetic field at center, more magnetic field, more B at center. जल्दी बताएं कौन, फर्स्ट वाला, सेकंड वाला? कम ऑन एवरीवन, फर्स्ट वाला, सेकंड वाला, किसकी वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी? और थर्ड थर्ड आंसर है सेम। जल्दी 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 जल्दी, फर्स्ट वाले की वजह से ज्यादा होगी, सेकंड वाले की वजह से ज्यादा होगी, थर्ड वाला आंसर है सेम। इतना टाइम दे दिया जी, आप तो हमने सब सोच लिया है, इतना टाइम आपने दिया तो सब सोच लिया है। देखो बेटा ध्यान से, हम मैग्नेटिक फील्ड लिखेंगे, B will be equals to mu naught upon four pi I by R। ये मैग्नेटिक फील्ड में होता है, पर क्योंकि ये क्लोज्ड लूप है, ध्यान से देख लो, क्योंकि क्लोज्ड लूप है, अच्छा फोर्थ ऑप्शन इसमें ये भी है जीरो, क्योंकि ये क्लोज्ड लूप है, क्योंकि ये क्लोज्ड लूप है, दोनों के दोनों लूप कैसे हैं, क्लोज्ड है, तो इनकी मैग्नेटिक फील्ड क्या जीरो होगी? नहीं होगी। सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं होती, एक क्लोज लूप के सेंटर पर magnetic field, electric field zero होती है जब पूरी तरफ चार्ज होता है, मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं होती।
Are you guys understanding it? तो यहां पर क्या है, mu naught upon four pi into I by R, multiply इसे किससे कर देंगे, इसे मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा टू पाई से। क्यों? क्योंकि ये क्लोज लूप है, इसका पूरा है थ्री सिक्सटी, तो टू पाई से मल्टीप्लाई करा, इससे गया टू बार, मैग्नेटिक फील्ड आ गई mu naught upon two I by R, every single one of you super duper sorted. यहां पर अपने पास आंसर आ गया बी, मैग्नेटिक फील्ड कहां पर है, सेंटर पर है। अब अगर आई सेम है तो हम क्या B is inversely proportional to R लिख सकते हैं, क्योंकि आई सेम है तो B will be inversely proportional to R. Every single one of you, B will be inversely proportional to R, मतलब जिसका आर ज्यादा उसकी मैग्नेटिक फील्ड कम। तो which one will have more magnetic field at centre, तो आंसर आएगा फर्स्ट, क्योंकि इसका आर छोटा है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी। तो आर छोटा तो मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा और आर बड़ा तो मैग्नेटिक फील्ड कम, क्योंकि बेटा आर अपॉन में आ रहा है। Yup everyone, yup. चलें यहां पर देखते हैं बेटा, हम हमारे क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। चलो हम हमारे क्वेश्चन की तरफ आ जाएंगे। हमने देखा बेटा यहाँ पर क्या है, दो लूप है, एक छोटा वाला लूप है, एक बड़ा वाला लूप है। छोटे वाले लूप में करंट इस तरफ है, बड़े वाले लूप में करंट इस तरफ है। अब यहां पर ये वन है, ये टू है, तो बेटा छोटे वाले लूप की वजह से ज्यादा आएगी, बड़े वाले लूप की वजह से कम आएगी। जो भी आप मानो, आप यहां पर लिखेंगे B will be equals to, ध्यान से देखिएगा आप क्या लिखेंगे, B will be equals to, किसी भी एक लूप की पॉजिटिव मान लो, आपने अंदर वाले लूप की पॉजिटिव मान ली, आपने बोल दिया B outward है, अंदर वाले लूप की वजह से आउटवर्ड है, आपने आउटवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लिया। आप ये बात समझ रहे हैं बेटा, अंदर वाला जो लूप है, ये लूप जिसकी वजह से अंदर जा रहा है, ये वाला लूप है, इसको, इसकी डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव माना, आपने आउटवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव माना, ठीक है। तो आप लिखेंगे इसकी वजह से plus mu naught upon everyone, अंदर वाले लूप की वजह से लिखेंगे mu naught upon four pi I one by R one multiplied with two pi, sorted. ये इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड हो गई। माइनस, क्यों? क्योंकि वो वाला अंदर बना रहा है, वो वाला अंदर बना रहा है, तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड माइनस डालेंगे। कितने डालेंगे, mu naught upon four pi. ध्यान से देखें बेटा, mu naught upon four pi I one by I two by R two, दूसरे वाले का आई टू है तो I two by R two multiplied with two pi. क्या हर प्राणी ये बात समझ पाया? प्लीज टेल मी भाई, हर प्राणी ये बात समझ में आया, समझ पाया? तो यहाँ पे बी कितना जाएगा, mu naught upon four pi, two pi, सब कुछ को हम बाहर निकाल लेंगे। हमने यहाँ पर mu naught upon four pi multiplied with two pi, ये आ जाएगा I one by R one minus I two by R two. और ये किस तरफ मानी है हमने, आउटवर्ड डायरेक्शन में मानी। सॉर्टेड है, हर प्राणी सॉर्टेड हो चुका है क्या? प्लीज टेल मी एवरीवन, हर प्राणी सॉर्टेड है? अच्छा, अगर यही दोनों चीज सेम डायरेक्शन में होती, अगर यहीं पर ये दोनों चीजें सेम डायरेक्शन में होती, ठीक, दोनों की दोनों फील्ड का करंट का डायरेक्शन सेम होता, तो आप क्या करते? यहां तो अपोजिट डायरेक्शन था तो तुमने माइनस कर दिया, अगर सेम डायरेक्शन होता तो क्या करते, दोनों को ऐड कर देते। सेम डायरेक्शन होता तो आप क्या करते, दोनों को ऐड कर देते। यस एवरीवन, आपने देखा एक बाहर है दूसरी अंदर है, आपने देखा एक बाहर है दूसरी अंदर है, तो अगर दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है तो आपने क्या करा, एक को दूसरे से माइनस करा, पर दोनों का डायरेक्शन सेम होता, ये भी बाहर दूसरी भी बाहर, दोनों का डायरेक्शन सेम होता, तो फिर आप मैग्नेटिक फील्ड क्या करते, जल्दी से बताइए बेटा, फिर आप मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या करते? तो फिर आप मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या करते अगर दोनों का डायरेक्शन सेम होता तो फिर आप उस केस में मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या करते, आप बताइए। उस केस में आप मैग्नेटिक फील्ड के लिए यही फॉर्मूला निकल के आता, पर यहां पर mu naught upon two pi two आता इस तरह से, टू टू पाई से फोर पाई कट जाता, यह आ जाता I one by R one plus I two by R two, और क्योंकि दोनों बाहर हैं तो डायरेक्शन भी बाहर की आती। यप एवरीवन, दोनों चीजें समझ में आ गई हैं। चलें आगे बढ़ते हैं अगली तरफ। अगली चीज यहां पर देखिए, इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड आ जाती है एक लूप की वजह से। एक लूप की वजह से सेंटर पर कितनी मैग्नेटिक फील्ड होती है जल्दी बताएं। एक लूप की वजह से सेंटर पे कितनी मैग्नेटिक फील्ड होती है, क्या जीरो होती है? मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं ताकि याद हो जाए। क्या एक लूप की वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होती है? नहीं होती। क्या एक लूप की वजह से मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पर जीरो होती है? नहीं होती है। क्या एक लूप की वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होती है? नहीं होती। किधर होती है चीकू भैया? इसके ऊपर सेंटर पे अगर मैं बात करूंगा तो फील्ड जो होगी वो आउटवर्ड होगी, बाहर की तरफ होगी। ये फील्ड कितनी होगी? ये फील्ड होगी B is equals to mu naught upon four pi I by R, या फिर आप लिख सकते हैं I by R multiplied with two pi. Are you guys understanding it? तो mu naught upon four pi I by R तो चीकू भैया आता ही है, टू पाई से क्यों मल्टीप्लाई करा? क्योंकि लूप है, इसका एंगल कितना है थ्री सिक्सटी डिग्री है। टू पाई से ये फोर पाई कट जाएगा तो इसकी फील्ड आ जाएगी mu naught upon two I by R. Every single one of you super duper sorted. ठीक, अच्छा यहां पर इसकी फील्ड को मैं बोल दूंगा बी। अब देखो यहां पर हमारे पास दो लूप है, दोनों लूप एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखे हुए हैं। This type of question is very common, very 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 common, you should not miss on such questions. कोई भी प्राणी इस तरह के क्वेश्चन को मिस नहीं करेगा। These type of questions are very common, very important, like mandatory to do. तो यहां देखें बेटा, ये पूरा की पूरा एक लूप है, इसकी वजह से, इस पूरे लूप की वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ होगी, हाँ या ना? इधर आ गई। ओके, तो देखो बेटा ये एक लूप है, इसकी वजह से आप देखेंगे ये एक लूप है, इसकी वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ आ गई। दूसरा लूप आपने देखा, यहां एक लूप है, इसकी वजह से सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ आ गई? इस तरफ आ गई। यस और नो बेटा? तो इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड इधर है, इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड इधर है, दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड एक इस तरफ आएगी जो आएगी बी वन, एक इस तरफ आएगी जो आएगी B two. Please tell me everyone, are you guys getting it? एक आएगी बी वन, एक आएगी बी टू। ओके, दोनों की रेडियस सेम है, तभी तो एकदम फिक्स हुए हैं, दोनों की रेडियस सेम है। अच्छा, तो रिजल्टेंट नेट मैग्नेटिक फील्ड कितनी आ जाएगी जल्दी बताएं? नेट मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी अंदर under root B one square plus B two का square, B one square plus B two का square. Please tell me everyone, क्या हम ऐसे लिख सकते हैं? हर एक प्राणी को ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई, हर एक प्राणी को बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई क्या?
सॉर्टेड। चलें आगे बढ़ते हैं। बी वन की वैल्यू डालो चीकू भैया, बी वन की वैल्यू डालो, बी वन की वैल्यू डालेंगे तो बी वन की वैल्यू कितनी आएगी जल्दी बताना। बी वन की वैल्यू वहां से मैं डाल दूंगा म्यू नॉट अपॉन टू, ध्यान से देखना, mu naught upon two, I की जगह I one डालेंगे और यहां पर डाल दूंगा आर। ठीक है भैया, आर क्यों डाला, क्योंकि दोनों की रेडियस सेम है तो आर डाल दिया। अब यहां पर देखें दूसरे वाले में भी म्यू नॉट अपॉन, सिर्फ करंट अलग है तो डाल दूंगा I two upon two R, इधर आ गया स्क्वायर, इधर भी आ गया स्क्वायर। अब क्या करोगे चीकू भैया, अब देखो म्यू नॉट टू और आर तो सेम है, म्यू नॉट टू और आर तो सेम है, तो सिर्फ I one और आई टू बचेगा। तो हम म्यू नॉट टू और आर को सेम निकाल बाहर निकाल लेंगे, तो mu naught by two into mu naught by two R, यहाँ ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, इधर लिखेंगे I one का स्क्वायर प्लस I to का। हर प्राणी सॉर्टेड है क्या, ये आ गया हमारा बी नेट। क्या प्राणी समझ गया, क्या प्राणी समझ गया, जल्दी बताओ बेटा, हर प्राणी समझ गया क्या? चलें आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखो इस तरह से आपको याद रखना है ये चीज, आपको इस चीज को ना मैं आपको सिंपल सी चीज बता देता हूं, आपको याद रखना है कि जब भी ऐसा कुछ हो रहा है, ठीक, कोई करंट आया, इधर से करंट आया और यहां दो वायर में डिवाइड हो गया ये, और इधर जाए, ठीक है, तो एक करंट आया और ये दो जगह डिवाइड हुआ और इधर जा रहा है, तो यहाँ सेंटर पे हमेशा इधर I one जा रहा है, इधर आई टू जा रहा है, किसी भी रिश्ते में डिवाइड हो रहा है, हमें उससे मतलब नहीं है। यहां पर जो सेंटर है, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, शून्य होगी। सेंटर पर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं आएगी, सेंटर की मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, शून्य होगी। ये चीज याद रखना है। दूसरी चीज यहां पर देखो, आप बताओ सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी। आई आया है और डिवाइड हुआ है और घूम के इधर जा रहा है। अब आपको बताना है सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, जल्दी बताएं सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी। इस केस में सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, जल्दी बताओ, हर प्राणी बताएगा भैया। सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी। आई आया है, दो तरफ डिवाइड हुआ है, घूम के इधर चला गया है, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड होगी शून्य, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड होगी शून्य। तुम सोच रहे हो बेटा मैंने कितने सारे क्वेश्चन तुम लोगों को करा दिए, एक बार जरा इमेजिन करते हुए चलना। यहां पर देखो बेटा मैंने सारे तो फॉर्मूले आपको यहां पर रिवाइज करा दिए, इतने सारे क्वेश्चन, ये अपने आप में क्वेश्चन हैं, ठीक। यहां पर ये वाला दो क्वेश्चन मैंने आपको कराए, दोनों को आपको अच्छे से नोट करना है, समझना है। इसके बाद आप देखिए यहां पर मैंने एक क्वेश्चन कराया है, इसके बाद फिर से ये वाला एक क्वेश्चन है, ये वाला एक क्वेश्चन है, और ये भी एक फिर से क्वेश्चन ही है अपने आप में, लेकिन ये आपको नोट्स में याद होने चाहिए ताकि आप मिस ना करें। आया करंट, ठीक है, सिमिलर वायर है, ये वाला और ये वाला वायर दोनों सिमिलर है, ऐसा नहीं कि वायर को चेंज करा, दोनों सिमिलर वायर है बेटा, समझ रहे हो। ये ये और ये वायर सेम है, ऐसा नहीं कि यहाँ का वायर अलग है और यहाँ के वायर को मोटा वायर अलग लगा दिया, सब वायर सेम है, ये और ये सेम नेचर के वायर हैं, एकदम सेम वायर है। तो these both are wire of same material, ठीक है, wire of same material same thickness, same material same thickness.
ठीक है, इसकी सिर्फ क्या चेंज है, लेंथ चेंज है। इनका एरिया वेरिया सब सेम है, सिर्फ इनका क्या चेंज हो रहा है, लेंथ चेंज हो रही है, इधर और इधर, सिर्फ वायर की लेंथ चेंज, सेम वायर है, लेंथ चेंज है, तब जाके कंडीशन वैलिड है। हर प्राणी सॉर्टेड है। चलो अब बात करते हैं स्ट्रेट वायर के बारे में। ओके, पहला वाला पॉइंट खत्म हो गया, सबसे बड़ा सर्कुलर वाला था, सर्कुलर वाला खत्म हो गया है। इसमें डायरेक्शन बताओ कैसे निकालते हैं, करंट ऊपर जा रहा है, बस थोड़ी पंद्रह बीस मिनट की बात और है, सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट की बात और है। जल्दी से बताइए सर्कुलर वायर का किस तरफ जा रहा है। Come on guys, come on, every single one of you. The current is going in this direction. It is a straight wire. You will use this method, curl वाला मेथड या फिर थंब रख के वाला मेथड, कर्ल वाला मेथड या थंब रख के वाला मेथड, कर्ल वाला मेथड या थंब रख के वाला मेथड। तो you will put the thumb on it. भैया हम क्या करेंगे, थंब करेंगे पी पॉइंट पे, उस तरफ कहां आएगा फील्ड, अंदर की तरफ आएगा। ये एंगल कितना है, फाइव टू है। ये एंगल कितना है, फाइव वन। चलो शुरू करते हैं। तो हमारे पास बेटा जब भी मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है, जब भी मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है, ये वाली डिस्टेंस are है, हर प्राणी समझ चुका है। सबसे पहली यहां पर एक चीज फिक्स आती है, वो चीज कौन सी है? जब भी मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है एक चीज यहां पर फिक्स आती है, वो फिक्स चीज कौन सी है, mu naught upon four pi प्राणियों आई बाय are. ये चीज तो फिक्स आ गई। इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसे सिंपल एक चीज से मल्टीप्लाई करेंगे जो होगा sine phi one plus sine phi two, that's it. बस यही है। डायरेक्शन किधर आई है, अंदर की तरफ। प्राणियों याद हो गया, mu naught upon four pi I by R को मल्टीप्लाई करना है, किससे मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे फाइव वन और फाइव टू दो एंगल है, इनके एंगल से मल्टीप्लाई करना। Are you understanding it? तो फाइव वन और फाइव टू दो एंगल है, इनके एंगल से हमें मल्टीप्लाई करना है। चीकू भैया एंगल कौन सा होगा, तो देखो जरा समझा देता हूं एंगल कैसे लेना है। जैसे हमारे पास ये वायर है, ये डायग्राम थोड़ा सा मिस कंफ्यूजिंग वाला टाइप है। आप देखिए इसके अपर एंड को आपको देखना है, है ना। ये ये डायग्राम को थोड़ा सा कुछ मेरे से मिस्टेक हो गई, इतना इतना ही है यहाँ तक, ठीक है, इतने को ही लेंगे सिर्फ। तो यहां पर देखिए आप, ये वाला एंगल फाइव वन है और ये वाला एंगल क्या है, फाइव टू है। तो फाइव टू और फाइव वन किसको बोल रहे हैं, तो हम यहां पर से बैठ के देख रहे हैं, अच्छा वायर कहां रखा हुआ है। हम बोलेंगे अच्छा वायर कहां तक है, हम यहां पर बैठेंगे इधर और इधर से देखेंगे वायर कहां तक है, ओ अच्छा वहां तक है। तो ये कितना एंगल बना अपना, theta one. Are you guys understanding? हम यहां पर से बैठ के देखेंगे अच्छा वायर नीचे कहां तक है, अच्छा तो ये हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रहा है, अच्छा थीटा टू। तो वायर के ऊपर वाले एंड को देखना है और वायर के नीचे वाले एंड को देखना है। जो ऊपर एंड तक का एंगल है उसको थीटा वन बोल रहे हैं, ये फाइव वन बोल रहे हैं, और जो नीचे वाले एंड तक का एंगल है उसे हम फाइव टू बोल रहे हैं। Are you guys getting it? हर प्राणी सॉर्टेड। तो फाइव वन क्या है, फाइव टू क्या है, वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर अपने mu naught one four pi I by R into phi one plus phi two. अब चीकू भैया स्ट्रेट वायर है, करंट कैरिंग है। अच्छा अगर ये वायर चीकू भैया इनफाइनाइट हो गया तो क्या करोगे? चीकू भैया ये वायर इनफाइनाइट हो गया तो क्या करोगे? इधर भी इंफिनिटी, और इधर नीचे जा रहा है, इधर भी इंफिनिटी। अब आप बताओ ये आर डिस्टेंस पर अगर एक पॉइंट है तो इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट ओ है, इस पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी? हमने क्या बोला था, हम देखेंगे यहां पर बैठ के कि ये ऊपर वाला वायर है, इसको फाई कहां तक जा रहा है। ध्यान से देखना, ऊपर वाला फाई है, इसका फाई कहां तक जा रहा है? हम बोले इनफाइनाइट। अच्छा, अरे इनफाइनाइट है, वो तो ऊपर निकल गया। तो देखो जरा ध्यान से, इसका फाई कितना हो गया बताओ तो। अरे वो तो वो जा रहा है, इंफिनिटी तक जा रहा है। बट आप बताओ इसका फाई कितना हो गया? हम इसके ऊपर वाले एंड को देखेंगे ना, आप बताओ इसका फाई कितना हो गया? अरे वो जा रहा है, तो फाई वन कितना हो गया जल्दी से बताएं। Phi one will be equals to, everyone please tell me the value of phi one. Phi one is going to be equals to ninety degree, right? हर प्राणी को दिख रहा है भाई। फाई वन किसके बराबर है? ओ वो जा नाइंटी डिग्री। एवरीवन चलो फाई टू बताओ जल्दी से, प्राणी बताएगा फाई टू, जल्दी से प्राणी बताएगा फाई टू। वो जा रहा है, अरे वो तो जाता ही जा रहा है, नीचे जा रहा है। अगेन आप क्या बोलेंगे भैया, फाई टू भी कितना आ जाएगा जल्दी से बताएं, नाइंटी। हर प्राणी फाई टू भी कितना आ गया, नाइंटी। चलो अब क्या लिखेंगे, इसका हमें मैग्नेटिक फील्ड पता करना है पॉइंट ओ पे। हम पहले तो डायरेक्शन बता दो, डायरेक्शन किधर, डायरेक्शन बताएं, डायरेक्शन किधर, डायरेक्शन बताएं, डायरेक्शन किधर, अंदर। ठीक है भैया समझ में आ गया, डायरेक्शन तो हमें निकालते आ गई है, कोई डायरेक्शन में हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लिखेंगे सबसे पहले चीकू भैया वही same mu naught upon four pi. ध्यान से देखिए, हम लिखेंगे mu naught upon four pi, फिर हम लिखेंगे आई बाय are, फिर हम लिखेंगे यहां पर साइन थीटा वन और साइन थीटा टू। ध्यान से देखिएगा, sine ninety plus sine ninety, तो ये पूरी चीज क्या आ जाएगी, जब भी इनफाइनाइट वायर हमारे पास होगा, हमारे पास करंट कैरिंग वायर कैसा है, इनफाइनाइट है, तो हम लिखेंगे mu naught upon four pi I by R multiplied with बेटा sine ninety one, sine ninety one हमने किससे मल्टीप्लाई करा, टू से। हर प्राणी सॉर्टेड है, हर प्राणी सॉर्टेड है। जब भी इनफाइनाइट वायर होगा तो टू पाई से mu naught upon four pi I by R को किससे मल्टीप्लाई करना है, टू से। Mu naught upon four pi क्या जाएगा, mu naught upon I two pi R, two ने फोर को कैंसिल कर दिया, ये आ गया। आपको क्या याद रखना है, mu naught upon four pi I by R को टू से मल्टीप्लाई करते हैं। चलो इसके बाद अगर चीकू भैया current carrying wire semi infinite आ गया। चीकू सेमी इनफाइनाइट क्या होता है? सेमी इनफाइनाइट ये कि इधर तो इन्फिनिटी है, है ना, इधर तो इन्फिनिटी तक गया है वायर, वायर यहां तो इन्फिनिटी तक गया है, यहां पर वायर कहीं नहीं गया, यहीं बैठा हुआ। इधर से वायर इन्फिनिटी तक गया, इधर कहीं नहीं गया, यहीं बैठा हुआ। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब अपन यहां पर लिखेंगे theta one, phi one and phi two, तो फाई वन और फाई टू लिखेंगे। हमने देखा अच्छा यहां पर से पी पॉइंट से ये आर डिस्टेंस पर है, इसके अंदर करंट I बह रहा है। हमने देखा कहां गया, हमने देखा ओ वो जा रहा है इन्फिनिटी तक, वाह क्या जा रहा है, इन्फिनिटी तक जा रहा है, मजा आ गया देख के। यहाँ देखो मजे ही मजे, यहां पर आ रहा है बेटे इन्फिनिटी से नाइंटी डिग्री तक जा रहा है, हर एक पॉइंट सॉर्टेड। यहां पर से जैसे हमने देखा कहां, ये तो यहीं है, तो, तो नीचे जा भी नहीं रहा, तो यहीं है, जा रहा होता तो थर्टी डिग्री ट्वेंटी डिग्री जो भी जा रहा होता अपन वो वैल्यू लिखते, पर यहाँ तो नहीं जा रहा, तो हमने देखा यहाँ तो कहीं जा ही नहीं रहा, ये तो कितना है, ओहो हो, इसका तो फाइव टू का वैल्यू आ गया शून्य। किसी की आंखों में कोई आंसू नहीं, किसी की आंखों में कोई नमी नहीं। इसके बाद हमने देखा बेटा, हमने लिखा mu naught upon four pi I by R हमने लोगों ने लिख दिया, हमने हमें पता करना है magnetic field at point B। इसे मल्टीप्लाई करेंगे बेटा साइन नाइंटी तो आ जाएगा वन, प्लस साइन जीरो आ जाएगा जीरो, ये आ जाएगा mu naught upon four pi I by R. Yup, तो ये mu naught upon four pi किससे मल्टीप्लाई हुआ, वन से, तो इनफाइनाइट होगा तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे mu naught upon four pi I by R को। अगर इनफाइनाइट नहीं हुआ तो इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप, इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप, इसे मल्टीप्लाई करेंगे आप भैया किससे मल्टीप्लाई करेंगे, अरे इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग, इसे मल्टीप्लाई करेंगे आप mu naught upon four pi I by R को मल्टीप्लाई करेंगे वन से। सॉर्टेड है, हर एक प्राणी सॉर्टेड है, इसे मल्टीप्लाई किया जाएगा वन से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चीकू भैया अगर करंट कैरिंग वायर छोटा सा ही है, ध्यान से देखिएगा छोटा सा ही है, मतलब कितना है, यहां पर एंगल सिर्फ साठ डिग्री और साठ डिग्री सबटेंड कर रहा है। ध्यान से देखें नाइंटी से छोटा है, साठ डिग्री साठ डिग्री सबटेंड कर रहा है। सब लोग ध्यान से देखेंगे साठ डिग्री और साठ डिग्री सबटेंड कर रहा है। What we gonna write, we will write, ध्यान से देखना प्राणियों, हर प्राणी ध्यान से देखेगा। यहां पर हम लिखेंगे म्यू नॉट अपॉन, ध्यान से देखेंगे हम लिखेंगे mu naught upon four pi I by R. अब साइन सिक्सटी और साइन सिक्सटी, ओके, तो हमने यहां लिखा भैया sine sixty plus sine sixty, तो भैया ये आ गया root three by two root three by two. यहां पर बेटा इस चीज को लिख देंगे mu naught upon four pi I by R root three by two upon root three by two, ये आ जाएगा mu naught upon four pi I by R multiplied with root three by two root three by two, इसे कितना लिखेंगे, ये आ जाएगा root three. Every single one of you, are you guys understanding it कि यहां पर अगर ये आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट P है तो इस पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो mu naught upon four pi I by R। इसे किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पहले अपन ने मल्टीप्लाई करा टू से, फिर पहले किससे मल्टीप्लाई करा टू से, फिर किससे करा वन से, अब किससे कर रहे हैं रूट थ्री से। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर यहीं पर एक वायर है और ये वायर, अगर ये वायर पैंतालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री पर रखा हुआ है, ध्यान से देखना पैंतालीस पैंतालीस डिग्री पर रखा हुआ है, पैंतालीस पैंतालीस डिग्री पर रखा हुआ है, यहां पर से जा रहा है इधर, ये आर डिस्टेंस है, तो इसके लिए जो फॉर्मूला आएगा बी का, वो फॉर्मूला आ जाएगा mu naught upon four pi I by R multiplied with sine forty five sine forty five, तो one by root two plus one by root two. Are you guys understanding it? इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो फॉर्मूला आएगा mu naught upon four pi I by R multiplied with root two. Everyone please tell me, अगला सवाल यहां पर अगर यही सेम चीज थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री पर रखी हुई है, यहां पर क्या है थर्टी डिग्री, यहां पर भी क्या है थर्टी डिग्री, इस इस पूरे का फॉर्मूला मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला चीकू हमें बहुत अच्छे से पता है, हमें पता है फॉर्मूला में mu naught upon four pi तो फिक्स आएगा ही, आई बाय are भी फिक्स आएगा ही। अब यहां पर इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, thirty degree, sine thirty degree कितना होता है वन बाय टू, दूसरा साइन थर्टी डिग्री भी कितना होता है वन बाय टू। आपको पता चलेगा भैया ये तो सेमी इनफाइनाइट वायर के बराबर आ गया, mu naught upon four pi I by R multiplied with one, ये आ गया magnetic field at point P. किधर आएगा बेटा डायरेक्शन इसका, इनसाइड। हर प्राणी सॉर्टेड है क्या?
बड़ा हर प्राणी बता दे क्या चीकू भैया फील आ गई है, कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, मजे ही मजे हैं, मजे ही मजे। ओके, अब देखो यहां पे क्या होता है, मैं आपको बताता हूं इसमें क्वेश्चन आपको परेशान कहां करेगा। मैं आपको बताता हूं क्वेश्चन आपको परेशान कहां करेगा। आप अच्छा अच्छा एक बात आप बताओ, एक बात आप बताओ, सिंपल सी बात है ना, एकदम सिंपल सी बात कि क्या आपको पता है, क्या आपको पता है करंट कैरिंग वायर अगर पैंतालीस डिग्री पर, अगर एक करंट कैरिंग वायर पैंतालीस डिग्री पर हो, एक करंट कैरिंग वायर पैंतालीस डिग्री वाला हो, तो इस इसे इसके लिए यहां भी पैंतालीस है, यहां भी पैंतालीस है। आप बताइए कि इसके यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी उसमें किससे मल्टीप्लाई किया जाएगा? Mu naught upon four pi I by R तो तुम्हें क्लियर है, पैंतालीस डिग्री है तो किससे मल्टीप्लाई करते थे? साठ डिग्री में रूट थ्री से मल्टीप्लाई होता था, साठ डिग्री में रूट थ्री से मल्टीप्लाई होता था बेटा, साठ डिग्री में रूट थ्री से मल्टीप्लाई होता था। ओके प्राणियों प्राणियों सबको सॉर्टेड है, किससे मल्टीप्लाई करते हैं? रूट टू से। ओके, तो एक की वजह से अपन लिख देंगे mu naught upon four pi. Chiku भैया कोई दिक्कत नहीं है, I by R multiplied with root two. हर प्राणी को समझ में आया चीकू भैया, four by mu naught upon four pi I by R multiplied with root two, every single one of is getting it. चलो अगर मैंने यहां पर ये चार वायर लगा दिए, मैंने चार वायर लगा दिए, मैंने तुमसे पूछा सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड बताओ, ये सवाल में तुम्हारी जान निकल जाती थी पहले, ठीक है। तुमसे पूछ लिया यहां पर ए साइड दे रखी है, एक स्क्वायर बना हुआ है, इसके अंदर कुछ आई not current बह रहा है, इसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड बताओ। अब तुम क्या देखोगे, तुम देखोगे यहां पर कि यहां तो चार वायर लगे हुए हैं। अच्छा पहली बात, इसमें मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा? आधे लोग बोल देंगे चीकू भैया जीरो होगा। क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? जल्दी बताओ, क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? नो बेटा, मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं होगी। ये क्या है? लूप है, लूप है। इस पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन आप कैसे निकालेंगे? क्या मैग्नेटिक फील्ड जीरो है? जल्दी बताओ, यहां मैग्नेटिक फील्ड जीरो है? नहीं। इसमें मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? डायरेक्शन कैसे निकालेंगे जल्दी बताओ। क्या इसका मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकाल सकते हो? कैसे निकालोगे? तेजी से बताओ, हर प्राणी बताए मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकालेगा वो प्राणी, कैसे निकालेगा मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकालेगा? लूप वाली मेथड से, क्योंकि आपको पता है ये लूप है, आपको दिख रहा है ये लूप है, आपको दिख रहा है ये क्या है, लूप है। बेटा समझ गए? तो डायरेक्शन किधर आ गया? आपने लूप वाले तरह से दिखा लिया कि बेटा जरूर थोड़ी सर्कुलर ही हो लूप, लूप गोल घूमने को लूप बोलते हैं, तो यहां पे लूप आ गया, लूप है और डायरेक्शन किधर आ गया इसका? इनसाइड। हर प्राणी को समझ में आ गया डायरेक्शन चीकू भैया इसका इनसाइड है।
सभी प्राणी, हर प्राणी बिना फड़फड़ाए आप बता पा रहे हैं कि इसका चीकू भैया डायरेक्शन कहाँ है, इनसाइड है। मैं बहुत अच्छे से सॉर्टेड हूं। चलो डायरेक्शन के बाद इसका मैग्नेटिक फील्ड होगा कितना, तो B will be equal to mu naught upon four pi I by R. यहां तक तो क्लियर है। अच्छा ये एक एक ध्यान से देखना, एक ये पैंतालीस पे होता है और ये दूसरा वाला भी पैंतालीस पे होता है, देख लिए ध्यान से, ये एक भी पैंतालीस पे, दूसरा वाला भी पैंतालीस पे, तो ये भी पैंतालीस, ये भी पैंतालीस, तो एक वायर की वजह से कितना होगा, mu naught upon four pi I by R into root two. एक वायर की वजह से, सिर्फ एक वायर की वजह से, सिर्फ एक वायर पैंतालीस पैंतालीस होता है। स्क्वायर में बेटा, स्क्वायर में ये एंगल कितना होता है, नाइंटी होता है, तो ये आधा एंगल पैंतालीस पैंतालीस होगा, तो वो एक साइड तो इसके जैसी है। कोई आंसू दिक्कत परेशानी हमें नहीं है, एक की वजह से इतना आ रहा है। पर जी भैया ऐसे ही तो चार वायर हैं, तो इस पूरे ही पूरे को मल्टीप्लाइड बाय फोर कर दो। हो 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 आ गया बेटा आंसर निकालते हैं, मजाक में सॉल्व हो गया ना। अब ये सवाल तुम्हारे सामने आएगा, तुम बोलोगे चीकू भैया ने सिखाया mu naught upon four pi I by R, इससे एक वायर के लिए रूट टू से मल्टीप्लाई करते हैं, चार वायर हैं तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, हवा में सॉल्व हो रहा है सवाल। Please tell me, please tell me, please tell me, आप मजाक उड़ा रहे हैं इन क्वेश्चंस का। अब एक चीज की आप जो गलती कर सकते हैं वो गलती मैं बता देता हूं कि जो आर है उस आर की वैल्यू आपको डालनी पड़ेगी, क्योंकि इसका साइड ये है, तो आर की वैल्यू किसके बराबर होगी, R will be equals to A by two. तो आर की वैल्यू डालना ना भूलें, हाँ या ना। आर की वैल्यू आप क्या डालेंगे, ए बाय टू, तो आप लिखेंगे mu naught upon four pi, okay, multiplied with I multiplied with root two upon R की वैल्यू आपने डाली A by two multiplied with four, four से इस फोर को काटा, टू का ए ऊपर गया तो आ गया two root two mu naught I, two root two two, ये टू ऊपर चला गया, two root two mu naught I upon pi into A. हर प्राणी सॉर्टेड है। अच्छा चले और बता देता हूं चीकू भाई, एक और एक और कुछ ऐसा क्रेजी बता दूं। चलो अगर आपको याद है सिक्सटी डिग्री वाले पे क्या होता था, अगर यहां सिक्सटी डिग्री होता था और यहां सिक्सटी डिग्री होता था तो किससे मल्टीप्लाई करते थे, सिक्सटी सिक्सटी होता था किससे मल्टीप्लाई, जल्दी बता दो यार, सिक्सटी सिक्सटी होता था तो किससे मल्टीप्लाई किया जाता था चीकू भैया, सिक्सटी सिक्सटी होता था तो किससे मल्टीप्लाई किया जाता था चीकू भैया, जरा याद दिला दो। यहाँ पर आई है, यहाँ पर आर है, हमें तो कुछ भी याद ही नहीं आ रहा, हम तो डोरा हो गए हैं। यहाँ पर देखिए हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड पूछा गया है इस पी पॉइंट पे, तो हम पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए क्या करेंगे, हम mu naught upon four pi को आई बाय are के साथ तो लिखेंगे ही, मल्टीप्लाई किससे करेंगे चीकू भैया, मल्टीप्लाई करेंगे रूट थ्री से। याद आ गया क्या तुम्हें? हर एक प्राणी सॉर्टेड है।
<laughs> हर एक प्राणी सॉर्टेड है, इस तरीके से मल्टीप्लाई कर दिया रूट थ्री से। ओके, अब क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। यहां पर आप लोगों के पास दे दिया जाता है आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल। यहां देखें, हर प्राणी समझ में आ गया बेटा, इक्विलेटरल ट्रायंगल दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ। आपसे पूछ लिया जाता है कहां मैग्नेटिक फील्ड बताओ, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ। आपसे पूछ लिया जाता है सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बताओ। ठीक, अब मैं आपको डायरेक्ट अब मैं आपको चीजें समझा भी देता हूं। ये जो लेंथ है, हमें ये लेंथ लेनी होती है। ठीक, तो इसमें जब भी इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसमें दो लेंथ काम की होती है। ध्यान से मेरी बात सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ज्ञान की बातें हैं, नोट करके करे बिना हमें नहीं जाना है। आपके पास दो तरह की यहां पर लेंथ पूछी जाएंगी। ठीक, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा, ऐसे बड़ा सा इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने बना दिया, इसमें दो तरह की लेंथ होती है, कॉर्नर से सेंटर तक की लेंथ और साइड के सेंटर से ये वाली लेंथ। तो ध्यान से देखना बेटा, दो तरह की लेंथ पूछी जाती है, एक ये वाली लेंथ जो मैंने आपको यहां पर दिखाई है और एक ये वाली लेंथ जो साइड से सेंटर तक होती है। ये वाली लेंथ आपको पता है कितनी होती है, एल बाय रूट थ्री, ये आपको शायद मैंने पहले कहीं चैप्टर्स में बताई होगी। और ये वाली जो लेंथ होती है, ये वाली लेंथ कितनी होती है, एल अपॉन रूट थ्री, मतलब यहां पर one L upon one into root three, यहां पर L upon two into root three, that's it, sorted है। ये वाली लेंथ आपको पता चल गई अभी कितनी होती है। यहां पर हमें इस लेंथ को यूज करना होगा। ठीक, तो यहां पर देखिए इस लेंथ को यूज करेंगे, कितने वायर है, एक दो तीन, लूप है। आप बताइए क्या सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो है? Magnetic field at O will be equals to zero, ये पॉइंट ओ है सेंटर पर, क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? जल्दी से प्राणी बताएं, क्या सेंटर पे जो पॉइंट ओ है उस पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? जल्दी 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 बताएं, क्या सेंटर पे जो पॉइंट ओ है उस पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? क्या सेंटर पे जो पॉइंट ओ है उस पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? क्या सेंटर पे जो पॉइंट ओ है उस पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी? नहीं होगी। क्या यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताएं जल्दी से, हर प्राणी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताए, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताएगा हर प्राणी, जल्दी से मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताएगा। चीकू भैया लूप के जैसा लेंगे, क्योंकि ये तो लूप है, तो लूप के जैसा लेंगे। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे चीकू भैया? लूप की तरह। चीकू भैया कैसे सॉल्व करेंगे? लूप की तरह। और करंट बह रहा है तो हमें पता चल गया डायरेक्शन किधर आ गया है, इनसाइड। ओहो हो, इतना हमारे जीवन में बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। अब चीकू भैया मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालेंगे? चीकू भैया मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालेंगे? मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए चीकू भैया हमें एक वायर का तो पता है, <laughs> हमारे पास एक वायर का तो पता है, तीन से मल्टीप्लाई करना है। एक वायर का कितना लिखेंगे? लिखेंगे mu naught upon four pi, ध्यान से देखना, mu naught upon four pi I by R. Chiku भैया कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीप्लाइड बाय रूट थ्री। चीकू भैया कोई भी दिक्कत जीवन में परेशानी ही नहीं है, सीधा एक वायर का टापा, तीन वायर है, मल्टीप्लाइड बाय थ्री कर दिया, मजे ही मजे। यहां पर इसको घुमा करके देखा, अंदर आ गई मैग्नेटिक फील्ड, मजे ही मजे। हर एक प्राणी को समझ में आ गया भाई, मजे ही मजे।
प्राणियों, हर प्राणी सॉर्टेड है, mu naught upon four pi I by R multiplied by root three multiplied by three inside की तरफ आ गया है, कोई भी दिक्कत हमें नहीं है, हमने ऐसे हवा में सॉल्व कर दिया सवाल। पर दिक्कत क्या है, एक छोटी सी, कि आर जो है, आर की वैल्यू रखनी पड़ेगी। तो बेटा आर की कौन सी वैल्यू लेंगे, ये वाली वैल्यू। और चीकू भैया ने वो भी बताया है कि आर की ये वाली जो वैल्यू लेनी होती है ये कितनी होती है, जो भी इसकी साइड है, अगर एल है तो L upon two root three, corner से डिस्टेंस लेते हैं तो एल बाय रूट थ्री आती है, और इसकी आधी आती है ये वाली, इसकी आधी आती है ये वाली, मतलब L upon two root three आती है। तो हमें यहां पर क्या डालना है, आर की जगह, हमें आर की जगह क्या डालना है, हमें डालना है mu naught upon four pi multiplied with I multiplied with L upon two root three, तो ऊपर आ जाएगा two root three multiplied with root three multiplied with three. बेटा समझ गए? तो ये तो सब अंदर का मामला था, ये पूरा अंदर का मामला था, तीन से मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि तीन साइड थी। ओके ओके, कोई दिक्कत परेशानी समस्या हमें यहां तक नहीं है। रूट थ्री और रूट थ्री ने मिलके थ्री बनाया, थ्री और थ्री ने मिलके नाइन बनाया, नाइन यहां पे चला गया, टू ने फोर को मार दिया, तो आ गया भैया nine mu naught I upon four का, टू ने फोर को मारा तो टू पाई एल। सभी प्राणी सॉर्टेड हैं क्या? सभी प्राणी सॉर्टेड हैं क्या? बहुत ही इजी सर, यहां करंट को डिवाइड तो हो रहा है, तो बेटा डिवाइड नहीं हो रहा है, देखो जरा ध्यान से, ये करंट आ रहा है, इधर घूम रहा है और इधर घूम के वापस चला जा रहा है। ये एक वायर में आ रहा है और इस एक वायर में जा रहा है, डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल भी ये करंट डिवाइड नहीं हो रहा है। ओके, डिवाइड होता तो कुछ ऐसे दिखता, देखो ये आया और ये एक ट्रायंगल बना दिया हमने ऐसे, और ऐसे करंट निकल गया ये। तो यहां जो सेंटर होता है इस पर मैग्नेटिक फील्ड हमारी क्या आ जाती है, जीरो आ जाती है। क्या आप समझ गए? तो डिवाइड नहीं हो रहा है, उसमें ये आया करंट ऐसे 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 और फिर यहां से दूसरे तरफ से निकल गया, डिवाइड नहीं हुआ, ये एक ही वायर है, ठीक है, सॉर्टेड है। चले आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और बचा हुआ है, थोड़ा सा और। अगला हमारा जो पॉइंट है वो है सिलेंडर, लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है, ठीक है, लास्ट पॉइंट है, पूरा इसकी थ्योरी फिर खत्म हो जाएगी, अपना पार्ट वन खत्म हो जाएगा। इसके बाद है बेटा सिलेंडर। ध्यान से देखें हम क्या चीज के बारे में बात करेंगे। यहां पर है सिलेंडर। अब सिलेंडर दो तरह के होते हैं, एक तो होता है सॉलिड सिलेंडर, एक सॉलिड सिलेंडर, ये पूरा सॉलिड सिलेंडर। दूसरा तरीका होता है होलो सिलेंडर, मतलब आपका जो वायर है वो होलो है, ठीक, तो अब इस बार क्या है, आपके पास ना पूरा वायर है, यहां तक ऐसा मस्त वायर बना हुआ है। एक बार आपने कैसा लिया है, सॉलिड वायर लिया है, और एक बार आपने कैसा लिया, होलो वायर, मतलब ये तो पाइप है, आप समझ रहे हो बेटा, होलो वायर है मतलब पाइप है। जैसे आपका वो निडल होता है ना, आपने देखा है निडल आता है कैसा, इंजेक्शन वाला निडल आता है, वो निडल है, उसमें करंट फ्लो होगा तो कैसे फ्लो होगा, निडल के अंदर, निडल के अंदर ऐसे निडल को आपने लगा दिया, निडल के अंदर करंट कैसे फ्लो होगा, तो वो फ्लो है निडल के अंदर कैसे हो रहा है। और एक सॉलिड पाइप है जो अपना रेगुलर वायर होता है, पतला सा वायर आपने ले लिया, वो पतला सा वायर ऐसा सिलेंड्रिकल होता है, इसके अंदर करंट कैसे फ्लो होगा, इन दोनों की बात करें, ठीक है। अब देखें देखें दोनों चीज आपको याद रखनी, बेहद सिंपल, कोई परेशानी नहीं है। अगर ये इनफाइ अच्छा ये क्या इनफाइनाइट वायर जैसे हैं, जल्दी बताइए, क्या ये दोनों इनफाइनाइट वायर जैसे हैं, जल्दी बताएं, क्या ये इनफाइनाइट वायर जैसे हैं, आप बताइए क्या ये इनफाइनाइट वायर जैसे हैं, प्लीज टेल मी, क्या ये इनफाइनाइट वायर जैसे हैं, पूरे ऊपर से लेके इनफाइनाइट मान रहे हैं, यस, इनफाइनाइट वायर जैसा इन्हें मान रहे हैं, ठीक है। एक बार अपन पता करेंगे कि यहाँ इनसाइड मैग्नेटिक फील्ड क्या है, यहाँ पर कोई पॉइंट है तो इस पॉइंट पर इसके इनसाइड, यहाँ इनसाइड एक पॉइंट है, इस पर मैग्नेटिक फील्ड क्या है, और होलो में इनसाइड मैग्नेटिक फील्ड क्या है। फिर अपन वहां पता करने की कोशिश करेंगे इसके सेंटर से आर डिस्टेंस पर बाहर एक पॉइंट है, वहां मैग्नेटिक फील्ड क्या है, इसके सेंटर से आर डिस्टेंस पर बाहर एक पॉइंट है, वहां मैग्नेटिक फील्ड क्या है, ठीक। आप बताइए अंदर सॉलिड है तो इस पूरे में करंट ऐसे बहेगा, पूरे सॉलिड के अंदर सब जगह पे करंट ऐसे बहेगा, सॉलिड में सब जगह करंट ऐसे बहता है। होलो में सिर्फ सरफेस पे करंट बहेगा, अंदर तो करंट रहेगा नहीं, अंदर तो कुछ है ही नहीं करंट के बहने के लिए। तो होलो में सिर्फ करंट कहां पर रहेगा, सरफेस पर रहेगा। तो सॉलिड में पूरे अंदर एरिया में करंट बह रहा है, होलो में सिर्फ सरफेस पे करंट बह रहा है। चलिए आगे शुरू करते हैं, अपन बात करते हैं आउटसाइड। तो आउटसाइड सिलेंडर है, सॉलिड है, होलो है, सेमी होलो है, कैसा भी है, किसी के भी आउटसाइड वाले पॉइंट पे पता कर रहे हो तुम, किसी के भी आउटसाइड वाले पॉइंट पे अगर तुम पता कर रहे हो तो मैग्नेटिक फील्ड का एक ही फॉर्मूला आएगा। मतलब एक वायर है, बहुत बड़ा वायर है, इसके आउटसाइड are distance पे अगर तुम पता कर रहे हो तो इस मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला है, सॉलिड है, होलो है, थिन है, कैसा भी सॉलिड है, हमें फर्क नहीं पड़ता, हमें बस ये पता चल रहा है इसमें ऊपर की तरफ I current जा रहा है, तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड किधर आएगी, देखो इसको वायर की जैसे ही ट्रीट करेंगे, इनफाइनाइट वायर की जैसे। मैग्नेटिक फील्ड किधर आएगी, अंदर की तरफ आएगी। हम यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला लिखेंगे, mu naught upon four pi लिखेंगे चीकू भैया, आखिरी में लिखेंगे आई बाय are चीकू भैया, और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे किस चीज से चीकू भैया, इसे मल्टीप्लाई कर देंगे टू से। इनफाइनाइट वायर होता है तो टू, सेमी इनफाइनाइट होता है तो वन, सिक्सटी सिक्सटी डिग्री वाला होता है root three, forty five forty five degree होता है तो root two, thirty thirty degree होता है तो वन, ठीक। तो इनफाइनाइट वायर तो टू। ओके एवरीवन, चलो यहां पर देखते हैं, यहाँ पर mu naught upon four pi I by R, two से ही कट गया, हमारे पास वैल्यू आ गई mu naught upon two pi I by R, ये हमारा वैल्यू आया इन तीनों के लिए। कोई भी तरह का वायर हो बाहर तो ऐसा ही बिहेव करे, कोई भी तरह का वायर हो बाहर ऐसे बिहेव करेगा। चलो अब बात करते हैं, कोई भी तरह का वायर हो बाहर ऐसे बिहेव करेगा। चलो अब बात करते हैं अपन किसकी, होलो वायर की। होलो वायर, तो होलो वायर अगर है इनसाइड, अपन किस चीज की बात कर रहे हैं, अब इनसाइड चले गए। पहले अपन ने आउटसाइड की बात करी थी, अब अपन कहां की बात कर रहे हैं, इनसाइड की बात कर रहे हैं। तो होलो है, तो जहां भी होलो है वहां मैग्नेटिक फील्ड जीरो। लास्ट में अपन ने होलो स्फीयर पढ़ा था, होलो स्फीयर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती थी। सेम टू सेम अगर अगर यहां पर होलो पाइप है तो उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी। तो अगर यहां पर देखो यहां बाहर है तो यहां सॉलिड वाले रीजन में मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं है, लेकिन अंदर वाला जो रीजन है ये होलो वाला, यहां मैग्नेटिक फील्ड क्या है, जीरो है। सॉलिड वाले रीजन में मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं है क्योंकि वहां से तो करंट बह रहा होगा ना, वहां मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं है। यहां अंदर जहां होलो जगह है वहां मैग्नेटिक फील्ड क्या है, शून्य है। तो आपको समझ में आ गया, थिन सॉलिड मतलब एकदम पतला, थिन होलो मतलब एकदम पतला होलो, थोड़ा सा थिक होलो है मतलब थोड़ा सा इसके अंदर यहां मैग्नेटिक फील्ड होगी, लेकिन अंदर जहां होलो है वहां तो मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी। क्या हर प्राणी दिमाग में चीजें बैठाता चल रहा है? आखिरी में मैं रिवाइज तो कराऊंगा ही, आप चिंता मत करें। इसके बाद देखिए आपके पास अल्टीमेटली आ गया, अल्टीमेटली आ गया आपके पास ये सॉलिड वायर, पूरा सॉलिड वायर। तो पूरे सॉलिड में अंदर से आर डिस्टेंस पर अगर एक पॉइंट है, मतलब पूरा एक सॉलिड वायर है, ओके, पूरा सॉलिड वायर है, मस्त सॉलिड है, ठीक है, पूरा मस्त सॉलिड वायर है, मस्त सॉलिड वायर है। इसके अंदर अगर कोई ने बोला कि चीकू भैया आर डिस्टेंस पे आप बताओ, इसके अंदर यहां से आर डिस्टेंस इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड कैसे होगी, तो बेटा इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड, इस जगह पर भी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, और वो कैसे बनेगी, ऐसे सर्कुलर लूप में ही बनेगी। इसी तरह से सर्कुलर लूप में मैग्नेटिक फील्ड बनेगी यहां अंदर भी, समझ रहे हैं बेटा, अंदर भी जो इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो सर्कुलर लूप में बनेगी, पर ये होगी कितनी इस पॉइंट पर, तो बेटा इस पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी आप देख सकते हैं इधर अंदर की तरफ होगी ऐसे। इस पॉइंट की अगर मैं बात कर रहा हूं तो आप देखेंगे सर्कुलर लूप में ही मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, तो आप ऐसे करके देखेंगे उस पॉइंट पर किधर है, अंदर की तरफ। तो जो सर्कल बाहर बन रहा था वही सर्कल अभी अंदर बनेगा, पर आप देखेंगे किधर होगी, अंदर की तरफ होगी, इस तरफ होगी। ऐसे आप क्रॉस लगा सकते हैं। आप क्या लिखेंगे formula, mu naught upon four pi, बहुत ही simple, multiplied with I by R, I by R, पर इस बार आर क्या है, कैपिटल, इसकी रेडियस, इसकी जो रेडियस है कैपिटल आर, और इसे मल्टीप्लाई किससे करेंगे, तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे small r by capital R. बड़ा समझ गए, इसे हम किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, small r by capital R से। तो यहां पर जो फॉर्मूला बना वो बी बना, B is equal to mu naught upon, ध्यान से देखना बेटा, इस पूरी की पूरी चीज को देखेंगे, mu naught upon four pi, तो इसे लिखेंगे mu naught upon four pi I by R square multiplied with small r. हर प्राणी सॉर्टेड है बेटा, यहां तक हर प्राणी सॉर्टेड है। Please tell me every single one of you, are you guys super duper sorted? Everyone, are you guys super duper sorted?
यप, सभी को याद हो गया। अब देखो तीन तरह के हमारे पास पाइप हैं, एक पूरा होलो पाइप है, तो होलो पाइप में इनसाइड बताओ बेटा, होलो पाइप में इनसाइड बताएं जल्दी, होलो पाइप में इनसाइड बताएं कितना होगा, जीरो। इनसाइड मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, जीरो। ओके, सॉलिड पाइप है, सॉलिड पाइप पूरा कैसा पाइप है, सॉलिड पाइप है, इसमें मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, not equals to zero, magnetic field will be proportional to R. अभी हमने देखा इसका magnetic field is proportional to R. Okay guys, magnetic field is proportional to R, inside zero है, इसमें magnetic field is proportional to R है, कहां पर, इनसाइड में। ये कहां की बात कर रहा हूं मैं, इनसाइड की बात कर रहा हूं, दोनों में कहां की बात करी है मैंने, इनसाइड की बात करी है, ठीक है। अगर यहां पर एक सेमी होलो है, मतलब दोनों का मिला करके बता दिया, तो यहां इनसाइड तो क्या होगा, जीरो होगा यहां पर, लेकिन यहां पर क्या होगा, magnetic field will be proportional to, यहां पर इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, प्रोपोर्शनल टू are. तो मतलब दोनों का मिक्स कर दिया, तो जहां होलो है वहां होलो है, जहां है वहां प्रोपोर्शनल टू are, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कहां की, आउटसाइड की, इसके अभी इनसाइड का मैंने बता दिया, अब तीनों का आउटसाइड, आउटसाइड तीनों का क्या होगा, तीनों का आउटसाइड होगा, तो तीनों का आउटसाइड होगा B will be equals to mu naught upon four pi I by R multiplied by two, infinite wire के जैसा होगा, तो लिखेंगे two pi I by R. तो B will be inversely proportional to R. Are you guys understanding it? तो B will be inversely proportional to R. तो देखो तीनों का ग्राफ बनाता हूं मैं, है ना, मेरे पास तीन ग्राफ हैं, तीनों का मैं इन तीनों का ग्राफ बनाने की कोशिश करता हूं, ध्यान से देखिएगा, तीनों का ग्राफ बनाता हूं, ठीक है, मेनली मैं इन दोनों का ग्राफ बनाता हूं। इस वाले का ग्राफ कैसे बनेगा, ठीक है, इस वाले का ग्राफ बनाते हैं, इस वाले का ग्राफ बनाते हैं, देखिए ध्यान से, बी और आर, तो अंदर तो जीरो ही है, है ना, अंदर तो क्या है भाई, अंदर तो इसका जीरो ही है, ये जीरो चल रहा है, और बाहर आने के बाद इस तरह से हो गया, बाहर आने के बाद इसका ग्राफ इस तरह से हो गया, हर प्राणी सॉर्टेड है। दूसरे वाले का मैं बनाता हूं, इसका देखना, इस वाले का बनाता हूं देखना, इस वाले का मैं बनाता हूं देखिएगा आप, इस वाले का ग्राफ मैंने बनाया, आप देखिएगा, यहाँ पे आया बी, यहाँ पे आया आर, और इसके अंदर क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू are है, इनसाइड क्या है, directly proportional to R, outside क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू are. तो ये इसका ग्राफ। तो सॉलिड वाले का ग्राफ ये आया सॉलिड वायर का, और होलो वायर का ग्राफ ये आया है। ये बिल्कुल वहां पर होलो स्फीयर था उसके जैसा ग्राफ है, और ये बिल्कुल वहां पे जो सॉलिड स्फीयर था उसके जैसा ग्राफ। हर प्राणी सॉर्टेड है, हर प्राणी सॉर्टेड है। इस वाले का ग्राफ भी कुछ इस तरह से आएगा बेटा, ये तीसरे वाले का यहां से शुरू होगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, इस वाले का जो ग्राफ होगा वो कुछ इस तरह से आएगा, यहाँ बी आएगा, यहाँ आएगा, ग्राफ इधर से शुरू होगा, ठीक है, पहले तो जीरो चलेगा, इधर से शुरू होगा, फिर ऐसे आधा। समझ गया क्या हर प्राणी? हर प्राणी समझ चुका है।
That's it बेटा, यहीं तक था जो था। इसके बाद सोलोनॉइड और टोरोइड बचा आपके पास, तो ठीक है। सोलोनॉइड जो होता है मैं आपको बता देता हूं किस तरह से होती है सोलोनॉइड। ये अपना फोर्थ वाला है, एक सोलोनॉइड का ग्राफ फॉर्मूला बताना है, एक टोरोइड का फॉर्मूला बताना है। यहाँ देखिए सोलोनॉइड है, वायर के बहुत सारे लूप को हमने एक साथ रख दिया, तो ये है हमारी सोलोनॉइड। अब देखिए सोलोनॉइड में ऐसे फील्ड जाती है इस तरह, अंदर की तरफ फील्ड इस तरह से जाती है, जैसे मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं, इस तरह से फील्ड अंदर की तरफ जाती है। क्या आपको दिख रहा है फील्ड इस तरफ से जाती है, ऐसे आई। हर प्राणी सॉर्टेड, अच्छा सॉरी आई नहीं बी, यहां पर फील्ड इस तरफ से जाती है। तो सोलोनॉइड ऐसे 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 घूमती जा रही है, हर प्राणी सॉर्टेड है। एक मिनट रुकिएगा बेटा, सॉरी जनता, ठीक है जनता, सभी प्राणी सॉर्टेड है भैया। सर दो सेकंड के ब्रेक में मैगी बन गई। <laughs> ठीक है, अब मैगी बनाने गए हैं, तुम्हें तो बस ऐसे मौका चाहिए होता। देखो यहाँ पर क्या आ गया हमारे पास, क्या आ गई इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आ गई। सभी प्राणी यहाँ पर देखें हमारे पास क्या है, यहाँ पर इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर बन रही है। तो सोलोनॉइड क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। देखो ये वायर है, ये करंट कैरिंग वायर है, ठीक है। मैं तुम्हारे तुम्हें सोलोनॉइड बनाना सिखाता हूँ, ठीक है। ध्यान से देखो, यहां पर मैंने क्या करा, इस करंट कैरिंग वायर को इस तरह से अपने हाथों पे ऐसे गोल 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 लपेट लिया, ओके। अब आप बताओ, अब आप बताओ मेरा हाथ तैयार है इस तरह से पूरा, मेरे हाथ पर वायर के साथ क्या बन चुकी है आप बताइए। मैंने यहाँ वायर इस तरह से लपेट लिया और इस वायर के अंदर अगर करंट मैं बहाता हूं, मैंने स्विच ऑन कर दिया, इस वायर के अंदर करंट बह रहा है, तो मेरे हाथ में से क्या हो रहा है, ऐसे सीधे मैग्नेटिक फील्ड निकल रही है। Are you understanding? मैं अपने हाथ से सीधे इस तरफ से मैग्नेटिक फील्ड फेंक रहा हूं, क्योंकि सोलोनॉइड में जब करंट बहता है तो सोलोनॉइड में जब ऐसे करंट बह रहा है, are you guys getting it? तो सोलोनॉइड में देखो जरा इस तरह से करंट बह रही है, गेटिंग it? तो यहां पर क्या हो रहा है, सोलोनॉइड में ऐसे करंट बह रहा है, Are you guys getting? Solenoid में ऐसे करंट बह रहा है ये, तो जैसे ही करंट बह रहा है यहां पर से ना इस इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है। Getting it guys? तो यहां पर क्या हो रहा है, सोलेनॉइड बन गई और सोलेनॉइड से मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है। तो क्या मैं ऐसा कोई वेपन बना सकता हूं जो इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा करे? ऐसे बहुत सारा मैंने लूप बना दिया और वो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे पैदा करे, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करे, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करे। Are you guys getting it? तो मैंने बहुत सारी ऐसे लूप लगा दिया और जैसे करंट बहाऊंगा मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी, जैसे ही करंट बहाऊंगा मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी। यस, बिल्कुल ऐसे ही बन सकता है। इसी तरह के एक इंस्ट्रूमेंट को एम आर आई बोलते हैं। ठीक है, यहां पर देख लो अब मैग्नेटिक फील्ड कितनी पैदा होती है, बहुत सिंपल। यहां पर हमें ना बहुत अच्छा, यहां पर बहुत सारे नंबर ऑफ टर्न्स हैं, यहां पर बहुत सारे नंबर ऑफ टर्न्स हैं। तो नंबर ऑफ टर्न्स को अपन लिखेंगे स्मॉल एन, जो हमें बताएगा नंबर ऑफ टर्न्स। ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बच्चे यहां गलती करते हैं। Number of turns per unit length, number of turns per unit length. यहां पर अपन क्या लिखेंगे, number of turns per unit length. Okay, number of turns per unit length. और एम आर आई इसका जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड है सोलेनॉइड पर, यहां पर ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, पहली बात ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म है। ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म है। सेकंड मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, ये वाली मैग्नेटिक फील्ड कैसी है भैया, यूनिफॉर्म है। ओके, ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म है। एवरीवन, ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म है। यस। दूसरी चीज, मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला कैसा है, तो फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है। फॉर्मूले का नाम है मुन्नी। फॉर्मूले का नाम क्या है, Munni. Mu naught N I, mu N I, Munni. Everyone super duper sorted, formula याद हो गया। सोलेनॉइड का फॉर्मूला है मुन्नी। मुन्नी में एन आई तो क्या है, करंट है, म्यू नॉट तो क्या है, मीडियम है, और एन क्या है बेटा, जल्दी से बताओ एन क्या है। N is equals to number of turns per unit length. तो ये नंबर ऑफ टर्न्स नहीं है, per unit length number of turns कितने हैं। हर एक प्राणी को फॉर्मूला याद हो गया। तो formula B is equals to Munni, that is Munni, और बी या फिर B is equals to Munni, sorted. हर एक प्राणी को फॉर्मूला याद हो गया, म्यू एन आई मुन्नी। मुन्नी बदनाम हुई मैग्नेटिज्म के लिए। हर एक प्राणी सॉर्टेड है। चले आगे बढ़ जाते हैं भैया, आगे चलो। हमें यार भैया बहुत अच्छे से क्लियर फॉर्मूला, फाइनल फॉर्मूला। आज हमारे हमने जितने भी फॉर्मूले पढ़े सबका final formula that is toroid. Toroid का फॉर्मूला क्या है, टॉराइड क्या होती है पहले मैं आपको बता देता हूं। देखो बेटा, आपने मेंदू वड़ा खाया है, है ना, मेंदू वड़ा, ठीक है, थोड़ा सा बजट बढ़ा दो, बजट बढ़ा देता हूँ, डोनट बना देता हूँ। आपने क्या डोनट खाया है, ठीक है, तो डोनट अगर आप लोगों ने खाया हुआ हो, है ना, आप आप लोगों ने अगर डोनट खाया हुआ हो, ध्यान से देखिएगा, आप लोगों ने अगर डोनट वोनट खा रखा, आप लोगों ने अगर डोनट वोनट खा रखा तो डोनट के अगल बगल मैंने करंट का ऐसे तार लपेट दिया, ओके। इसी तरह से मैंने करंट का क्या कर दिया, यहां पर तार को लपेट दिया, इस तरह से तार ऐसे जा रहा है, अंदर जा रहा है, ऐसे बाहर।
और फिर ये तार अल्टीमेटली इधर से निकल के चला जाएगा। तो बेटा एक मटेरियल है, उसके ऊपर इस तरह से तार लपेट दिया गया है। अब देखो इसमें पूछा जाएगा मैग्नेटिक फील्ड, तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, जीरो होगी इस जगह पे, और यहां इधर भी मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, जीरो, तो इधर भी जीरो इधर भी जीरो। मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ कहां होगी, तो मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ इत, इतनी जगह पे होगी। यहाँ ये जो अंदर आपको जगह दिख रही है यहाँ, इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड के सर्कुलर लूप, मस्त सर्कुलर सर्कुलर लूप यहां पर बन रहे होंगे। ओके, तो यहां अंदर इस वाली जगह पर मैग्नेटिक फील्ड नॉन जीरो होगी। अच्छा, नॉन जीरो होगी तो होगी कितनी, मैं आपको बताता हूं। अगर ये टोरॉइड की रेडियस are है तो आप जो मैग्नेटिक फील्ड लिखोगे, आप लिखोगे भैया म्यू नॉट अपॉन, ध्यान से देखिएगा मैं आपको बता देता हूं, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड होगी mu naught upon four pi, okay sorry simple सा म्यू नॉट एन आई मुन्नी, यहां पर बड़ी मुन्नी है, ठीक है, mu naught capital N I है, ठीक है, अपॉन <laughs> छोटी मुन्नी बड़ी मुन्नी, sorted, mu naught N I upon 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 इसका पूरा रेडियस लिख देंगे two pi r. Okay guys, sorted, बस समाप्त, इतना ही था। इसके बाद ये सारे क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस मैंने आप लोगों की स्लाइड में ऐड कर दिए। क्वेश्चन अभी कर लें या स्पेशल क्लास में करने हैं? क्वेश्चन अभी ही कर लें या स्पेशल क्लास में करने हैं? सारे लोग पहले तो फॉर्मूला लिख दो, फॉर्मूले पे मतलब सॉरी वीडियो पे लाइक कर दो, स्पेशल क्लास में करने हैं। अच्छा ठीक है, चलो मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, मैं चाहता हूं कि सारे फॉर्मूले रिवाइज करवाऊं, तो क्या अभी रिवाइज करवा दूं कि वो भी स्पेशल क्लास में करवाना है? मैं चाहता हूं सारे फॉर्मूले एक शॉट में रिवाइज करवा दूं, जितने भी करें, अभी करवा दूं एक बार। स्पेशल क्लास का टाइम आपके टेलीग्राम ग्रुप पे अपडेट किया जाएगा, परेशान ना हो। अभी करवा रहा हूं फॉर्मूले रिवाइज, फिर ध्यान से देखना, सारे के सारे फॉर्मूले रिवाइज करवा रहा हूं। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा बेटा, हमने सबसे पहले पढ़ा, सबसे पहला फॉर्मूला हमने पढ़ा था, हर एक प्राणी देखे सारे फॉर्मूले रिवाइज करवा रहा हूं। सबसे पहले हम, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, जो फॉर्मूला था बायोट सेवर्ट लॉ का, ठीक। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले लिखेंगे I mu naught upon four pi I by R, ठीक। हमने ये फॉर्मूला लिख लिया। इस फॉर्मूले को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं, इस फॉर्मूले को, इस चीज को मैं मल्टीप्लाई करता हूं किससे, इस चीज को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं किससे, D L ठीक है, इस चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया D L cross R upon R square से, ठीक है, तो मेरे पास क्या बनेगा, बायोट सेवर्ट लॉ का फॉर्मूला बनेगा। तो क्या बनेगा, बायोट सेवर्ट लॉ। अगर इसी चीज को मैंने सेम चीज को मल्टीप्लाई कर दिया mu naught upon four pi I by R, same to same चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया थीटा से, तो मेरे पास किसका फॉर्मूला बन जाएगा, एक आर का फॉर्मूला बन जाएगा जो थीटा, ठीक है। इसी सेम चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, समझते जा रहे हो बेटा, इसी सेम चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया पाई बाय टू से, तो ये मेरे पास नाइंटी डिग्री वाले आर का फॉर्मूला बन जाएगा। इसी सेम चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया सॉरी पाई से, तो ये वन एट्टी वाला फॉर्मूला बन जाएगा। इसी सेम चीज को मैंने टू पाई से मल्टीप्लाई कर दिया तो एक सर्कुलर डिस्क के सेंटर पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होता है इस चीज का फॉर्मूला बन जाएगा। इसी सेम चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, मैं तो बेटा कितने भी एंगल का लिख सकता हूं, लेकिन मैं आपको सिंपल पाई नाइंटी और थीटा का बता रहा हूं, तीन का, वैसे तो बहुत सारे बता सकता हूं। अगर इसी सेम चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया टू से, तो मेरे पास एक इनफाइनाइट वायर का फॉर्मूला बन जाएगा। इसी सेम चीज को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया वन से, बेटा वन से, तो मेरे पास एक सेमी इनफाइनाइट वायर का फॉर्मूला बन जाएगा। ओके, इसी सेम चीज को अगर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, यहां तक क्लियर है बेटा, टू और वन वाला आपको क्लियर है, थोड़ा और अच्छे से मैं लिख देता हूं। यहां पर अगर इस पूरे फॉर्मूले को mu naught upon four pi को मैं यहां लिखता हूं, मल्टीप्लाई कर दिया मैंने सपोज रूट फोर से, रूट थ्री से, रूट टू से और रूट वन से, ठीक। तो मल्टीप्लाई अगर रूट फोर से, रूट थ्री से, रूट टू से, रूट वन से, रूट फोर मतलब टू है ना, इनसे अगर मल्टीप्लाई करो रूट वन मतलब वन, तो अगर इससे मल्टीप्लाई करा तो ये हो जाएगा mu naught upon four pi I by R multiplied by two, ये हो जाएगा कौन सा वाला wire, infinite wire, infinite wire. Three वाले में हो जाएगा सिक्सटी डिग्री वाला वायर, ठीक है, सिक्सटी डिग्री वाला वायर। टू वाले में ये क्या हो जाएगा गाइस, जल्दी बता दो, टू वाले में क्या हो जाएगा, टू वाले में ये आ जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री वाला वायर अंडर रूट टू में, और वन के लिए हो जाएगा कौन सा वाला वायर, थर्टी डिग्री वाला वायर। लेकिन वन के साथ एक कैच और है, अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम फॉर्मूला आता है जो सेमी इनफाइनाइट का आता है। तो सेमी इनफाइनाइट वायर की वजह से, सेमी इनफाइनाइट वायर की वजह से ओ पॉइंट पे जो फील्ड है, सेमी इनफाइनाइट वायर की वजह से ओ पॉइंट पे जो फील्ड आ रही है वो फील्ड आएगी mu naught upon four pi I by R. तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी बन सकता है, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी बन सकता है। इतने सारे फॉर्मूले बन सकते हैं mu naught upon four pi से मल्टीप्लाई करने से। तो ये आ गया ये, ये आ गया ये। इसके बाद यहीं पे मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से फॉर्मूले हमने देखा था। एक डिस्क का फॉर्मूला, रिंग का फॉर्मूला, रिंग के फॉर्मूले में भी फॉर्मूला सेम था, mu naught upon four pi I by h लिख रहे थे आर की जगह। मल्टीप्लाई किससे कर रहे थे, मल्टीप्लाई कर रहे थे टू टाइम्स उसका area that is pi r square upon two times उसका area that is pi r square upon h का स्क्वायर। सॉर्टेड है, pi r square upon h का स्क्वायर। ये formula finally mu naught upon four pi, two pi से टू पाई काट दो तो two into I multiplied with r square upon hypotenuse का क्यूब, तो that is r square plus x square की पावर थ्री बाई टू निकल रहा था। ये फॉर्मूला मैग्नेटिक फील्ड का, ये चीज हमने पढ़ी। इसके बाद हमने पढ़ा था सिलेंडर। सिलेंडर तीन तरह के पढ़े थे, होलो, सॉलिड और एक सेमी सॉलिड। तो मैं होलो और सॉलिड का बता देता हूँ। होलो के इनसाइड में फॉर्मूला था और आउटसाइड का था, इनसाइड का इसका जीरो था, इसका इनसाइड का फॉर्मूला था two mu naught upon four pi I by R multiplied with capital R upon capital R multiplied small r upon capital R. ये फॉर्मूला था mu naught upon four pi I by R capital R upon small r। फिर से लिख देता हूँ, mu naught upon four pi I by capital R multiply में क्या कर रहा था, capital R upon small r, small r upon capital R, ये मल्टीप्लाई करा तो आर स्क्वायर आ गया था, ऊपर आर आ गया था, ठीक है, that is direct proportional to r। और आउटसाइड दोनों का सेम फॉर्मूला था, जो ये फॉर्मूला हमने इनफाइनाइट वायर का लिखा है। इनफाइनाइट वायर का फॉर्मूला क्या था, mu naught upon two pi I by r, ठीक है, mu naught upon four pi I by r multiplied by two, ये फॉर्मूला यहां पर निकल के आया। इसके बाद हमारे पास दो और चीज बची, एक चीज बची टोराइड और एक चीज बची बची सोलोनॉइड। तो सोलोनॉइड इस तरह की होती थी, इसमें यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड आती थी। इसका जो फॉर्मूला आया था वो मुन्नी आया था, म्यू नॉट एन आई, कोई फॉर्मूला नहीं, एन है number of turns per unit length. और टोरॉइड जो थी, टोरॉइड के बेटा यहां जीरो था, बाहर जीरो था, सिर्फ टोरॉइड के अंदर जो यहां पर जितना एरिया, मेंदू बड़ा वाला जितना एरिया, डोनट वाला जितना एरिया, उसमें मैग्नेटिक फील्ड थी। वो मैग्नेटिक फील्ड भी इसमें से सर्कुलर लूप में बन रही थी। वो मैग्नेटिक फील्ड थी कितनी, वो थी बड़ी मुन्नी mu naught capital N I upon two pi. सारे के सारे फॉर्मूले आपके बोर्ड पर लिखे हुए हैं और मैं उम्मीद करता हूं आपको हर फॉर्मूला याद होगा। अगर आपको मजा आया है, अगर आपको आनंद की अनुभूति हुई है, तो आप बिल्कुल चीकू भैया को यह बात बता सकते हैं कि चीकू भैया हमें तो पसंद आ गया, हमें तो मजा आ गया, हमें तो सब समझ में भी आ गया। ओके गाइज, और अगर आप लोग प्रिपेयर कर रहे हैं neet के लिए तो आपके लिए बेटा ये फिर से फिर से ये वाला टेस्ट है। कौन सा है? अनअकैडमी स्कॉलरशिप टेस्ट। ये बहुत ही गंभीर और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग इस चीज को मिस नहीं कर सकते यार, है ना, अगर आप लोग सही में फायदा उठाना चाहते हैं, क्योंकि बेटा नाइंटी परसेंट तक की स्कॉलरशिप है। Favourite educator, you I you you know who I mean, है ना। <laughs> <laughs> ये मैं मजाक कर रहा हूँ, किसी भी फेवरेट एजुकेटर से आप बात कर सकते हैं, है ना, उनसे वन ऑन वन मेंटरशिप का आपको चांस मिल सकता है। और बाकी गिफ्ट तो है ही, स्पीकर मिलेगा, गाने सुनूंगा चीकू भैया इस पे, इसके बाद स्मार्ट वॉच मिलेगी चीकू भैया, इसमें चीटिंग करने जाऊंगा पर neet में तो अलाउड ही नहीं है, कोई नहीं टेस्ट में कर लूंगा, ठीक है, जो भी है। और लैपटॉप मिलेगा पढ़ने के लिए, आराम तरह की बहुत सारी चीजें मिल सकती है। बढ़िया से आप दीजिए। ग्यारह फरवरी इसकी डेट है, प्रॉमिस डे, प्रॉमिस डे होता है ना, वैलेंटाइन वीक में आपको देना है, इलेवन पी एम और five P M, eleven A M five P M, sorted है अगर आप दे रहे हैं तो। और दूसरी चीज तो आपको पता ही है बेटा, ऑल स्टार क्रैश कोर्स। अगर आपको टेस्ट देने की आदत ही पड़ गई है और हमारे साथ टेस्ट देना है तो ये वाला ले लीजिए। दोनों ही जगह पर आपको कोड यूज करना है ए एन यू पी, इधर वाले पे भी आपको कोड यूज करना होगा A N U P. Code बहुत सिंपल है, ठीक है। तो that's it from my side guys, I will tell you about the special class in your Telegram group. तब तक के लिए this is me Cheeku भैया signing off, bye bye, see you, tata.